आप सभी लोगों ने देखा होगा पिछली क्लास में हम लोगों ने आपके इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर देखे हुए थे, और जिस क्लास में आप देखेंगे कि प्राचीन भारत और आधुनिक भारत के अधिकतर क्वेश्चंस उसमें देखे गए होंगे आपने। और आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि उस क्लास में आपके वही क्वेश्चन शामिल किए गए हैं जो या तो आपकी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की पूरी संभावना होती है। समझ रहे हैं आप लोग? और इस तरह के क्वेश्चंस आप देखते हैं कि नॉर्मल आपकी सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो, जिसमें आपका MPPSC, UPPCS, Bihar PCS, Chhattisgarh, Rajasthan PSC, इन सब में इस तरह के क्वेश्चंस आते रहते हैं। वनडे एग्जाम में तो आप देखते हैं कि हमेशा इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? वनडे एग्जाम कहने का मतलब हो जाता है SSC, Railway, Bank, पुलिस, शिक्षक भर्ती, इस तरह के जो भी एग्जाम होते हैं जहां आपके इतिहास के क्वेश्चंस आते हैं। आप लोग देखते होंगे कि एक लाइन में आपका क्वेश्चंस दे देता है। मान लीजिए दे देगा क्वेश्चंस कि गांधी जी की हत्या कब हुई थी, और आप लोगों को नीचे चार ऑप्शन दे देगा। तो इसी तरह के क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं मैं। चलिए इसमें हम लोग देख लेते हैं इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, और इसमें अधिकतर आपको क्वेश्चंस आधुनिक भारत के ही देखने को मिलेंगे और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं ये, ठीक है। और अगर आप लोगों ने पिछली क्लास नहीं देखी है तो आप लोग देख सकते हैं special video for all exam, all exam के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची है उसी में डले हुए हैं और भी बहुत सारे डले हुए हैं। दीपावली घोषणा के तहत भारतीयों को डोमिनियन स्टेटस देने और गोलमेज सम्मेलन के आयोजन की बात कही गई थी, यह घोषणा किस गवर्नर जनरल ने की थी? तो आप सभी जानते होंगे कि लॉर्ड इरविन ने। और आप सभी जानते हैं कि तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले आपके भीमराव अंबेडकर साहब थे। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में आपने देखा होगा कि आपके गांधी जी ने कांग्रेस की तरफ से भाग लिया था। किस व्यक्ति ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह की तुलना नेपोलियन की एल्बा से पेरिस यात्रा से की थी? तो याद रखिए सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने। किस उपलक्ष्य में अंग्रेज सरकार ने महात्मा गांधी को केसर ए हिंद सम्मान से अलंकृत किया था? तो आपने देखा होगा कि जब गांधी जी भारत लौटते हैं उसके बाद आप देखते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध होता है। इसमें गांधी जी क्या करते हैं कि ब्रिटिश सरकार की अभू अभूतपूर्व सहायता करने करते हैं, यानी कि उनकी मदद करते हैं इस युद्ध में। और इसी बदले में आप कह सकते हैं इनाम दिया था, केसर इन ए हिंद की उपाधि दी थी अंग्रेजों ने गांधी जी को। गांधी इरविन समझौते को भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। इस समझौते को अन्य किस नाम से जानते हैं आप लोग? दिल्ली समझौता के नाम से भी जानते हैं। किस विदेशी को विदेशी को कांग्रेस का दो बार अध्यक्ष बनने का गौरव प्राप्त है? विलियम वेडरबर्न को, ठीक है। और याद रखिए अंग्रेजी था, ये अंग्रेज था।
मोहम्मद अली जिन्ना के लिए सर्वप्रथम किसने कायदे आजम महान नेता की उपाधि दी थी? तो महात्मा गांधी ने। और आप जानते हैं ये मोहम्मद अली जिन्ना वही हैं जो आगे चल के पाकिस्तान का बंटवारा करवाते हैं। एटली मंत्रिमंडल ने 1946 में कैबिनेट मिशन की नियुक्ति, इस मिशन के अध्यक्ष कौन थे? सर जॉन पेंथिक लॉरेंस। ठीक है, किसने कहा था कि मैंने ब्रिटिश साम्राज्य का विघटन करने के लिए प्रधानमंत्री पद ग्रहण नहीं किया? विंस्टन चर्चिल ने। विंस्टन चर्चिल ने। भारत की स्वाधीनता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस में क्या थे? वह कांग्रेस के सदस्य नहीं थे। आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि बहुत पहले 1930 के बाद उन्होंने कांग्रेस पार्टी एक तरह से इसकी सदस्यता ही त्याग दी थी, लेकिन फिर भी आप देखते हैं कांग्रेस उनकी बातें मानती रहती थी। बहादुर शाह द्वितीय को किसने गिरफ्तार किया था? हडसन ने। असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया था? कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में। किस वर्ष भारत का विभाजन कर भारत पाकिस्तान का निर्माण हुआ था और ब्रिटिश सम्राट को भारत सम्राट घोषित किया था? उन्नीस सौ सैंतालीस की बात है। किन दो लगातार वर्षों में कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष अंग्रेज थे? तो जॉर्ज यूले इलाहाबाद अधिवेशन में ये प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष थे। ये क्वेश्चन कई बार बन चुका है कि कांग्रेस अधिवेशन के पहले अध्यक्ष अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूले। और अगर आपसे पूछे कि और इलाहाबाद में जो हुआ था इसका अधिवेशन, इसके जॉर्ज यूले और बंबई अधिवेशन की अध्यक्षता की थी सर विलियम वेडरबर्न ने। ठीक है, शिमला का सन्यासी नाम से कौन विख्यात थे? A O Hume. A O Hume. Bombay की त्रिमूर्ति नाम से विख्यात कौन थे? फिरोज शाह मेहता, के टी तेलंग, दादा भाई नौरोजी। बंबई की त्रिमूर्ति नाम से ये तीनों व्यक्ति प्रसिद्ध थे। रिक्रूटिंग सर्जेंट किसे कहा गया था? महात्मा गांधी को। क्योंकि आपने देखा होगा कि अंग्रेजों का एक तरह से नौकर या सर आप कह सकते हैं सर्जेंट कहा गया था, क्योंकि पहले विश्व युद्ध में लोगों को अंग्रेजों का साथ देने की बात की थी महात्मा गांधी ने। किस योजना ने सर्वप्रथम अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यकों की समस्या के हल को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के मार्ग में बड़ी रुकावट के रूप में लाकर खड़ा किया था? तो याद रखिए अगस्त प्रस्ताव ने। मुसलमानों के असहयोग आंदोलन में भाग लेने का प्रमुख कारण बताया गया था खिलाफत आंदोलन में मिला सहयोग। यानी कि आप कहिए कि असहयोग आंदोलन से काफी खिलाफत आंदोलन को आगे बढ़ने में कुछ मिल रहा था, इसीलिए कहा जाता है कि मुसलमानों ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था। भैया भारतीय रियासतें शेष भारत से अलग होकर नहीं रह सकती। रियासतों के भविष्य का निर्धारण करने का अधिकार जिस जनता को है वह जनता निश्चित ही उन रियासतों को की होगी। यह कथन किसका था?
पंडित जवाहरलाल नेहरू का। क्योंकि आप जानते हैं कि आज़ादी के समय बहुत सारी रियासतें हुआ करती थी, पाँच सौ चौंसठ पैंसठ के करीब, और सभी रियासतें चाहती थी कि हम अपना देश अलग स्वतंत्र देश बनाएं। और फिर आप लोग सोचिए कि अगर आप लोगों को दिल्ली से उत्तर प्रदेश जाना पड़ता या दिल्ली से आप लोग दक्षिण भारत जाते तो आप लोग कई देशों की यात्रा करके आते अगर सभी स्वतंत्र देश बन जाते। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 के विरोध में किस एक भारतीय ने गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद से त्यागपत्र दिया था? ये थे शंकरन नायर। किस राष्ट्रीय नेता ने पाकिस्तान के प्रश्न पर मुस्लिम लीग का समर्थन करते हुए 1942 में कांग्रेस से इस्तीफा दिया था? तो ये याद रखिए चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। और याद रखिए उस समय अधिकतर नेता चाह रहे थे कि पाकिस्तान अलग हो जाए, क्योंकि आप देख रहे थे किस तरह से खून खराबा हो रहा था। और आप सभी जानते हैं कि जब किसी घर में खून खराबा होने लगे तो बाप और और भी मेंबर जो समझदार होते हैं वो यही चाहते हैं कि अब अलग-अलग हो जाओ बेटा, ठीक है। तो यही हो रहा था। कामागाटा मारू की घटना किस वर्ष हुई थी? 1914 में। 1914 में मुस्लिम लीग ने अपने किस अधिवेशन में डिवाइडेड एंड क्विट का नारा दिया था? कराची अधिवेशन 1943 में। हालात की मजबूरी थी कि यह और यह महसूस किया गया कि जिस रास्ते पर हम चल रहे हैं उसके द्वारा गतिरोध को दूर नहीं किया जा सकता है, अतः हमको देश का विभाजन स्वीकार करना पड़ा। यह कथन किसका था? पंडित जवाहरलाल नेहरू का, पाकिस्तान को अलग करने के संबंध में। ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए एक कमीशन की नियुक्ति की थी। इस कमीशन का नाम क्या था? Hunter commission. वह कौन सी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? रॉलेट एक्ट कानून, काला कानून भी कहते थे। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशक्त विद्रोह किया था? नामधारी सिखों ने, ठीक है। Glimpse of the world history के रचयिता कौन थे? Jawaharlal Nehru. Glimpses of the world history. 20 फरवरी 1947 को किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने कॉमन्स सभा में भारत को स्वतंत्रता देने की घोषणा की थी? एटली ने। 1905 में बंगाल विभाजन किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिए लॉर्ड लॉर्ड कर्जन ने, ठीक है। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है, किसके समय बंगाल का विभाजन हुआ था? Lord Curzon. भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांति काल किस अवधि को कहते हैं? प्रथम विश्व युद्ध के काल को। 1916 का लखनऊ पैक्ट किन किन के बीच हुआ था? तो कांग्रेस और मुस्लिम लीग के 1916 का। हंटर समिति की नियुक्ति किस घटना की जांच के लिए की गई थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए। बाल गंगाधर तिलक की सार्वजनिक रूप से लोकमान्य की उपाधि से किस आंदोलन के समय सम्मानित किया गया था? होम रूल आंदोलन के समय उन्हें। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन गर्मपंथियों के प्रभाव में कब आया था? 1906 के बाद।
लंदन में जनरल ओ डायर को गोली किस क्रांतिकारी ने मारी थी? ऊधम सिंह ने। ये जनरल डायर वही था जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ा हुआ। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने के पश्चात महात्मा गांधी को नजरबंद करके कहाँ रखा गया था? आगा खां महल में, पुणे में। 1920 में महात्मा गांधी ने कांग्रेस अधिवेशन में संपूर्ण स्वराज को कांग्रेस का लक्ष्य बनाने का प्रस्ताव रखा था। यह अधिवेशन कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में। कहाँ? अहमदाबाद में। भारत विभाजन टालने का अंतिम अवसर किस घटना के पश्चात समाप्त हो गया था? कैबिनेट मिशन को अस्वीकार करने के पश्चात। अभी तक इस समय तक अंदाज लगाया जाता जा रहा था कि भारत का विभाजन रोका जा सकता है, लेकिन इसके बाद नहीं। गुरु राम सिंह किस आंदोलन के अग्रणी थे? कूका आंदोलन। अठारह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है कि जिस समय कोई अच्छी घटना हुई, मतलब चर्चित, उस समय गवर्नर जनरल कौन था भारत का? तो अठारह की जो आपने देखा होगा क्रांति हुई थी, तो इस समय लॉर्ड कैनिंग था। इलाहाबाद में आयोजित एक दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने क्राउन के घोषणा पत्र को पढ़कर सुनाया। इस घोषणा पत्र को कुछ इतिहासकारों ने किसकी संज्ञा दी थी? भारतीय स्वतंत्रता का Magna Carta. All India Trade Union Congress की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? इसका प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिए 1920 में हुई थी बंबई में, और लाला लाजपत राय ने इसकी अध्यक्षता की थी। भारत सरकार अधिनियम 1935 को अनेक बैंकों वाल, वाली परंतु इंजन रहित मशीन की संज्ञा किसने दी थी? हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो पहले प्रधानमंत्री थे। भारत के अंतिम वायसराय और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन, अंग्रेज, ठीक है। Grand old old man of India के नाम से प्रसिद्ध दादा भाई नौरोजी ने कितनी बार कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? तीन, छियासी, तिरानवे, उन्नीस सौ छह। और भी देख लीजिए एक आध छूटा हो। इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना किसने कहा और कब की थी? तो याद रखिए इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना श्यामा श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी लंदन में, और ये 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ था। किसको स्वामी विवेकानंद ने शेरनी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने लोकमाता और अरविंद घोष ने अग्नि शिक्षा शिखा कहा था? तो याद रखिए ये थी मार्गरेट नोबल, सिस्टर निवेदिता को। ये नाम याद रखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। सिस्टर निवेदिता तो जिनका दूसरा नाम मार्गरेट नोबल, और भी उपनाम हम कह सकते हैं शेरनी किसने दिया था? स्वामी स्वामी विवेकानंद, लोकमाता रविन्द्रनाथ टैगोर, अरविंदो घोष ने अग्नि शिखा।
विभाजन करो और जाओ का नारा किसने दिया था? मुस्लिम लीग ने 1943 के कराची अधिवेशन में। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आचार्य जे बी कृपलानी। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अल्पमत का प्रतिनिधित्व किसने कहा था? लॉर्ड डफरिन ने, तत्कालीन वायसराय था उस समय का। किस अंग्रेज को हर्मिट ऑफ शिमला जैसी आदर सूचक संज्ञा दी गई थी? कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम को। पहले ब्रिटिश सम्राट जो भारत यात्रा पर आए थे जॉर्ज पंचम। भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति के समय इंग्लैंड में क्लीमेंट एटली के नेतृत्व में किस राजनीतिक दल की सरकार सत्ता में थी? लेबर पार्टी की। ब्रिटिश शासन शान को समाप्त करने के लिए कूका आंदोलन कहाँ हुआ था? पंजाब में। पंजाब, समझ रहे हैं। 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कांग्रेस किस स्थान पर आयोजित की गई थी? दिल्ली में। मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति किस सत्याग्रह से संबंधित थी? बारदौली सत्याग्रह से। केसरी समाचार पत्र के संपादक कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। केशव चंद्र सेन ने किस संगठन की स्थापना की थी? ब्रह्मा समाज की। आजाद हिंद फौज किन किन नेताओं पर लाल किले में मुकदमा चलाया गया था? इसमें आप याद रखिए शहनवाज खां, गुरुदयाल गुरुदयाल सिंह ढिल्लो और प्रेम सहगल, ये तीनों नाम याद रखिए, कई बार पूछ लेता है। रॉयल इंडियन नेवी ने कब विद्रोह किया था? फरवरी 1946 में। शिमला सम्मेलन किस वायसराय के कार्यकाल में आयोजित हुआ था? लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में। भारत विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जे बी कृपलानी थे। किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक अलग राष्ट्र यानी कि पाकिस्तान का संकल्प स्वीकार किया? 1940 में। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। बंगाल विभाजन किसके शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड कर्जन के समय में। अभिनव भारत, अभिनव भारत क्या थी? अतिवादी संगठन। किस वायसराय के शासनकाल में इंडियन पेनल पीनल कोड और civil procedure code, criminal procedure code पारित हुआ था? तो याद रखिए लॉर्ड कर, कर्निंग के समय में। कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत को आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? 10 लाख के। वह अमेरिकी पत्रकार कौन सा था जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ था? लुई फिशर। चंपारण जनपद में तिनकठिया प्रथा का तात्पर्य क्या था? किसानों द्वारा तीन बीसवें भूभाग पर नील की खेती करना। और आप समझिए कि गांधी जी ने यहीं से शुरू की थी अपनी एक तरह से, एक तरह से आजादी में योगदान देना शुरू। कांग्रेस के नरमपंथी और गरमपंथी गुटों में विभाजन कब हुआ था? ये सूरत अधिवेशन में 1907 की बात है। नील दर्पण नामक नाटक किसने लिखा था? ये याद रखना चाहिए, दीनबंधु मिश्र ने।
बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित आनंद मठ का कथानक किस विद्रोह पर आधारित था? सन्यासी विद्रोह पर। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए कौन सा समाचार पत्र रातों रात बंगाली की जगह अंग्रेजी में छपने लगा था? अमृत बाजार पत्रिका। कौन सा गीत 1905 में स्वदेशी आंदोलन के दौरान सर्वाधिक लोकप्रिय हुआ था? आमार सोनार बांग्ला। ये आप जानते हैं बांग्लादेश का राष्ट्रगीत है, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में लिंडसे आयोग का गठन किस उद्देश्य से किया गया था? मिशनरी शिक्षा के विकास के लिए। गांधी जी द्वारा अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो 1916 में। किस मुस्लिम सुधारक ने हिंदुस्तान को दाउल हर्ब काफिरों का देश से दाउल इस्लाम बनाने का आह्वान किया था? शाह अब्दुल्ला अजीज ने। मैक्सवेल ब्रूमफील्ड जांच समिति का संबंध किस आंदोलन से था? बारदोली आंदोलन से। ईस्ट इंडिया कंपनी एसोसिएशन की स्थापना कहाँ की गई थी? लंदन में। साबरमती आश्रम का की स्थापना महात्मा गांधी ने कहाँ की थी? अहमदाबाद, गुजरात में। विनायक दामोदर सावरकर किस क्रांति संगठन से संबंधित थे? अभिनव भारत से। इसकी स्थापना इन्होंने ही की थी। शिमला सम्मेलन किस वायसराय के कार्यकाल में आयोजित किया गया था? लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में। भारत की स्वतंत्रता की घोषणा कब हुई थी? 20 फरवरी 1947 को। भारतीय स्वतंत्रता की घोषणा किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने की थी? क्लीमेंट इटली ने, एटली ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किस इतिहासकार ने कहा था? बी डी सावरकर ने। सन्यासी विद्रोह मूलतः क्या था? किसानों से जुड़ा हुआ। असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम का अनुमोदन राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में हुआ था? नागपुर अधिवेशन 1920 में। शिमला सम्मेलन किस वायसराय के समय कार्यकाल में हुआ था? लॉर्ड वेवेल के कार्यकाल में। ये रिपीट होते रहते हैं क्वेश्चंस, और रिपीट होने का मतलब है कि महत्वपूर्ण क्वेश्चंस भी रिपीट होते हैं। चलिए कोई बात नहीं, आपका रिवीजन हो जाता है। किस देसी रियासत में जनमत संग्रह कराया गया था? जूनागढ़ में। वसुदेव बलवंत फड़के ने किस किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? रामोसी या सामोसी किसान आंदोलन का। दयानंद सरस्वती के गुरु कौन थे? स्वामी विराजानंद। मुस्लिम समाज में सुधार लाने एवं उसमें व्याप्त कुरीतियों को दूर करने के लिए मुस्लिम आंदोलन द्वारा प्रयास किया गया था, अहमदिया आंदोलन द्वारा। गदर पार्टी का गठन कहाँ हुआ था? सैन फ्रांसिस्को। असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम का अनुमोदन कांग्रेस के किस अधिवेशन हुआ था? नागपुर अधिवेशन 1920। सूरसैन किस संगठन से संबंधित थे? इंडियन रिपब्लिकन आर्मी से। रोलेक्ट रोलेक्ट सत्याग्रह सभा की स्थापना कब हुई थी? 1919 में। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का मुख्य कार्य क्या था? द्वैध शासन प्रणाली लागू करना। कम्युनल अवार्ड किस समझौते से रद्द हुआ था? पूना पैक्ट से। ट्रावनकोर में वहां के दीवान बेली थम्बू ने किसके विरुद्ध एक सशक्त विद्रोह किया था? कंपनी की बढ़ती ज्यादतियों के विरुद्ध। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत किस विद्रोह से मानी जाती है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से।
भारत में क्राउन के शासन की घोषणा लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह में कहाँ के दरबार में की थी? इलाहाबाद के दरबार में। किस क्षेत्र के अधिग्रहण के मामले में कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स ने डलहौजी की राय को अस्वीकार किया था? करौली। मेरठ हत्याकांड में अंग्रेजी कमान का प्रधान कौन था? जनरल हेविट। किस मुस्लिम समाज सुधारक को अंग्रेजों ने नाइटहुड की उपाधि प्रदान की थी? तो याद रखिए सर, सर सैयद अहमद खां को। पूना होम रूल लीग की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई थी? बाल गंगाधर तिलक के नेतृत्व में। सूरसेन ने क्रांतिकारियों के किस योजना का नेतृत्व किया था? चटगांव आर्म्स डकैती। तो याद रखिए इनका इसका संबंध सूरसेन से था। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया में किसके नेतृत्व में समानांतर सरकार की स्थापना हुई थी? चित्तू पांडे के नेतृत्व में। अठारह के गदर काल में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. Maxwell Bromfield जांच समिति किस सत्याग्रह से संबंधित थी? बारदौली सत्याग्रह से। बाल गंगाधर तिलक किस समाचार पत्र के संपादक थे? केसरी। इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया में किसकी ने समानांतर सरकार बनाई थी? चित्तू पांडे ने। समानांतर सरकारों में सबसे ज्यादा दिन तक चलने वाली सरकार कहाँ की थी? सतारा की। संताल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सिद्धू और कान्हू दो लोगों ने। लोगों में राष्ट्र प्रेम की भावना जगाने के लिए शिवाजी और गणपति महोत्सव का आयोजन किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। खुदाई खिदमतगार के नाम से किसे जाना जाता था? आ, खान अब्दुल गफ्फार खान को फ्रंटियर गांधी भी कहते थे इन्हें। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए एक षड्यंत्र थी, ये किसने कहा था? पी रॉबर्ट्स ने। अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? बेगम हजरत महल ने। ये भी कई बार पूछ लेता है इस तरह के। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? Lord Palmerston. All India Trade Union Congress की स्थापना 1920 में हुई थी। All India Depressed Class Classes Federation की स्थापना कब और किसने की थी? 1920 में बी आर अंबेडकर साहब ने। 1907 में किस अधिवेशन में कांग्रेस के अंदर फूट पड़ गई थी और उग्रवादी उदारवादी दल में पृथक हुआ था? सूरत अधिवेशन में। किसने कांग्रेस को जनता के अत्यंत अल्पमत का प्रतिनिधित्व कहा था? लॉर्ड डफरिन ने। वह कौन सी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? रॉलेट एक्ट का लगना, काले कानून का। किस विभाजन के लिए राष्ट्रीय शोक मनाया गया था? बंगाल विभाजन लागू होने के। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह और भारतीय स्वतंत्रता का युद्ध के लेखक क्रमशः कौन है? अशोक मेहता और वीर सावरकर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अग्रदूत मंगल पांडे को फांसी कब दी गई थी? ये डेट भी याद रखिए, 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन।
लॉर्ड डलहौजी के काल में भारतीय राजाओं को उत्तराधिकारी गोद लेने की लेने के अधिकार से वंचित कर दिया गया था और यह अधिकार पुनः किस अधिनियम द्वारा प्राप्त हुआ था? महारानी की घोषणा पत्र अठारह सौ अंठावन। देश की प्रथम ट्रेड यूनियन मानी जाने वाली मद्रास लेबर यूनियन निर्माण कब और किसने के द्वारा हुआ था? तो 1918 में किया गया था बीपी बाड़िया द्वारा। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? एम एन रॉय। और इन्होंने आपने देखा होगा कम्युनिस्ट पार्टी का गठन भी किया था आगे चल के। ऑल इंडिया किसान सभा की स्थापना कब और इसका प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? 1936 की बात है, लखनऊ में हुआ था। महात्मा गांधी एवं सरदार पटेल के द्वारा खेड़ा आंदोलन प्रारंभ करने का प्रमुख कारण क्या था? इसका कारण था ब्रिटिश सरकार द्वारा मनमाना लगान निर्धारण, उसे माफ करने से इनकार करने का कारण। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद पंजाब में फैली अशांति की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू, यानी कि जवाहरलाल नेहरू के पिताजी। वह कौन सी घटना थी जिसके बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना प्रथम अखिल भारतीय आंदोलन प्रारंभ किया था? तो ये था रॉलेट एक्ट का लागू होना। हार्डिंग बम कांड के नेता कौन थे? रास बिहारी वाजपेयी, माफ करिए रास बिहारी बोस। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को किस देशभक्त सैनिक को विद्रोह के आरोप में बैरकपुर में फांसी दी गई थी? मंगल पांडे को। इन्हें उस दिन गिरफ्तार किया गया था, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को इन्हें फांसी दे दी गई थी। इकोनॉमिक history of india के लेखक कौन थे? आरसी दत्ता। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के पश्चात मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को कहां से किसने गिरफ्तार किया था? हुमायूं की कब्र के पास लेफ्टिनेंट हडसन ने, यानी कि अपने परदाताओं के यहाँ बैठ के बैठे हुए जो भी। वह कौन सा, कौन पहला भारतीय था जिसे कम्युनिस्ट इंटरनेशनल के नेतृत्व में के लिए चुना गया था? एम एन रॉय। भारत में थियोसेफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ था? उड़ियार। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ सत्तानवे में किस आरोप में मुकदमा चलाया गया था? राजद्रोह के आरोप में। 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन, जिसमें कांग्रेस का प्रथम विभाजन गर्म और नरम दलों में हुआ, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? डॉक्टर रासबिहारी घोष ने। आप लोग आज की सरकारों को उस समय की सरकारों में ज़्यादा फर्क नहीं देखेंगे। आज आप लोग सच के लिए लड़िए, आपको देशद्रोही घोषित कर दिया जाएगा। और आपने देखा होगा बाल, आप देखिए भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, उस समय इन्हें आतंकवादी कहते थे, आज इन्हें हम लोग पूजा करते हैं। तो ये सरकारें हैं, अपनी सरकारें बचाने के लिए कुछ भी करती रहती हैं। अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था?
बेगम हजरत महल ने। आधुनिक भारत के संदर्भ में किसे भारत का प्रथम देशभक्त राजकुमार कहा गया? नवाब सिराजुद्दौला को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के पश्चात बहादुर शाह द्वितीय का क्या किया गया था? रंगून भेज दिया गया था उन्हें। खेड़ा आंदोलन प्रारंभ करने का प्रमुख कारण क्या था? ब्रिटिश सरकार द्वारा मनमाने ढंग से लगान निर्धारण और उसे माफ करने से मना करने के विरुद्ध था। भारत सेवक समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी और इसके संस्थापक कौन थे? 1905 की बात है, गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। भारत में उग्र राष्ट्रीयता के जन्मदाता और निर्भरता से राष्ट्र की वेदना प्रकट करने वाले प्रथम भारतीय के रूप में जाने जाते हैं बाल गंगाधर तिलक। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए ब्रिटिश सरकार ने किस कमीशन की नियुक्ति की थी? हंटर कमीशन। रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? 1919 में। 1906 में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? विनायक दामोदर सावरकर ने। ठीक उस समय जब उत्साह अपनी पराकाष्ठा पर था, पीछे हटने का आदेश देना राष्ट्रीय विपत्ति से कुछ कम नहीं था, ये किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। वह ब्रिटिश जिसने अठारह सौ सत्तावन के भारतीय विद्रोह को ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी, डल डिजरेली। उन्नीस सौ उनतालीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष चुने गए थे, किंतु उन्होंने त्यागपत्र दे दिया था। इसके बाद कौन अध्यक्ष बने थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अठारह सौ अंठावन में महारानी के घोषणा पत्र पर पत्र में किस विषय पर नई नीति की घोषणा की गई थी? भारतीय देशी राज्यों से संबंध की। भारत में लोक सेवा आयोग की प्रथम बार स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, भारत की बात की जा रही है। महात्मा गांधी की आत्मकथा मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? अंग्रेजी भाषा में। किस ब्रिटिश शासक के समय सर्वाधिक देशी राज्य ब्रिटिश भारत में मिलाए गए थे? लॉर्ड डलहौजी। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान हजारीबाग जेल की दीवार फांदकर आंदोलन में भाग लेने वाले वरिष्ठ कांग्रेसी कांग्रेस समाजवादी नेता कौन थे? जयप्रकाश नारायण। आगे चल के आप देखते हैं कि इन्हीं के आंदोलन से लालू प्रसाद हों, नीतीश कुमार हों, ये सभी निकले हुए थे बिहार में। अंतरिम सरकार के काल में मुस्लिम लीग द्वारा पैदा की गई हुई परेशानियों से थककर एक वरिष्ठ कांग्रेस नेता ने कहा था, जिन्ना विभाजन चाहते हैं या नहीं, अब हम स्वयं विभाजन विभाजन है। यह नेता कौन थे? Sardar Vallabh Bhai Patel. Communal award और पूना पैक्ट के अंतर्गत शोषित वर्गों को कितने स्थान दिए गए थे? क्रमशः इकहत्तर और एक सौ सैंतालीस। बंगाल विभाजन किस वायसराय के शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड कर्जन के शासनकाल में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में झांसी में नियुक्त ब्रिटिश सेनापति कौन था? ह्यूरोज। किसने कहा था मेरे बालक नहीं, तुम एक भारतीय प्रथम हो और उसके बाद ही एक मुसलमान हो? मोहम्मद अली जिन्ना ने। कांग्रेस द्वारा संयुक्त भारत के अपने आदर्श को त्याग कर विभाजन की बात स्वीकार करने का प्रमुख कारण क्या था? कांग्रेसी नेताओं ने अनुभव किया कि गृह युद्ध की अपेक्षा विभाजन स्वीकार है। अपने लोगों को मारने की मरने मरते देखने की बजाय आप कहिए कि एक तरह से अलग हो जाइए, ठीक है। और मोहम्मद अली जिन्ना की अपनी राजनीतिक आकांक्षा थी, ठीक है।
स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरुद्ध। क्रिप्स मिशन के संबंध में यह कथन किसने कहा था कि यह डूबते हुए बैंक पर अग्रिम तिथि का चेक है? महात्मा गांधी ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कानपुर में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? नाना साहब पेशवा ने। लंदन में आयोजित गोलमेज सभा के तीनों अधिवेशनों में किस भारतीय नेता ने भाग लिया था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। किस देसी रियासत में जनमत संग्रह कराया गया था? जूनागढ़ में। वर्ष 1940 में किस वायसराय ने अगस्त प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? लॉर्ड लिनलिथगो ने। गांधी जी के विरोध के विरोध के बावजूद सुभाष चंद्र बोस का कांग्रेस का अध्यक्ष किस वर्ष चुना गया था? उन्नीस सौ उनतालीस में। इसके बाद आपने देखा होगा कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। सी आर दास ने असहयोग प्रस्ताव का विरोध कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया था? कलकत्ता अधिवेशन में। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष Acharya J B Kripalani. Vernacular press act किस वायसराय के वायसराय के समय काल में शासनकाल में पारित हुआ था? लॉर्ड लिटन के। 26 सितंबर 1932 को पूना समझौता किन किन के बीच हुआ था? महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर साहब के बीच। 1909 में घोषित संवैधानिक सुधारों को किस नाम से जानते हैं? मार्ले मिंटो सुधार। और चेम्सफोर्ड आप देखिए 1919 के। नेहरू रिपोर्ट को यह नाम किस नेहरू के कारण मिला था? मोतीलाल नेहरू। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रति ब्रिटिश सरकार का रुख कांग्रेस के किस अधिवेशन से सख्त होने लगा था? इलाहाबाद 1888 का। बीसवीं शताब्दी के आरंभिक दो दशक में दशकों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मुख्य लक्ष्य क्या था? औपनिवेशिक स्वायत्तता। आजाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति कौन था? मोहन सिंह। ब्रिटिश सरकार ने इस कांग्रेस विद्रोह की संज्ञा दी और जबकि कांग्रेस में इसे सरकार द्वारा लोगों को आश्रय तनाव में रखने की सहज प्रक्रिया बताई। यह टिप्पणी किस संदर्भ में थी? भारत छोड़ो आंदोलन के। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच हेतु कांग्रेस द्वारा गठित समिति की अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू ने। इसमें अन्य सदस्यों की बात करें तो गांधी थे, जयकर तैयबजी थे, सी आर दास थे, लेकिन अध्यक्ष था मोतीलाल नेहरू। संयुक्त राज्य अमेरिका में भारतीय क्रांतिकारियों द्वारा प्रकाशित किया जाने वाला पत्र गदर कितनी भाषाओं में निकला था? चार भाषाओं में, एक तो गुरुमुखी, दूसरा उर्दू, गुजराती और हिंदी में। वह कांग्रेस प्रेसिडेंट कौन था जिसने वर्ष 1942 में क्रिप्स के साथ शिमला कॉन्फ्रेंस में वेवल के साथ वार्ता की थी? तो Abul Kalam Azad. Home rule home rule आंदोलन के नेताओं में होम रूल शब्द कहाँ के सदस्य आंदोलन से ग्रहण किया गया था? आयरलैंड। ब्रिटिश के विरुद्ध विद्रोही नेता रानी गाइडिन्लियू कहाँ की थी? नागालैंड की, पूर्व भारत। गांधी जी द्वारा मार्च 1930 में डांडी नामक स्थान पर कानून भंग कर नमक बनाने के साथ किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन की। अब आप लोगों के कई मन में उठता रहता है कि आखिर नमक ही क्यों लिया गया था। तो याद रखिए, नमक कोई किसी धर्म से नहीं जुड़ा हुआ है, वरना आप सोचिए कोई और चीज़ लेते और लोग धर्म से जोड़ देते, बंटवारा होने लगता धर्मों में। इसलिए नमक आप देखते हैं सबकी जिंदगी में नमक होता है। असहयोग आंदोलन की वापसी से असंतुष्ट चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू आदि ने कांग्रेस के, के गया बिहार अधिवेशन के दौरान पार्टी का किस पार्टी का गठन किया था? स्वराज पार्टी। 1920 में खिलाफत आंदोलन के दौरान किसने केसर ए हिंद स्वर्ण पदक और जुल्लू युद्ध पद और बोअर युद्ध पदक लौटाया था? तो याद रखिए गांधी जी ने। सन 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने भारत आजाद कराने के लिए कहा एक स्थायी सरकार की घोषणा की थी? सिंगापुर में। किस आरोप में भगत सिंह और उनके साथियों को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी? तो 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के आरोप में। इस डेट को याद जरूर रखिए, इस घटना को। कड़े विरोध के बाद कारण 1911 में सरकार को बंग भंग का आदेश वापस लेना पड़ा। यह निर्णय जॉर्ज पंचम की दिल्ली दरबार 1911 में लिया गया था और निर्णय किस वर्ष लागू हुआ था? 1912 में। ठीक है, अब हम भारत को विदेशी दासता से मुक्त कराने के लिए खुला संघर्ष करेंगे और आप मेरे कॉमरेड और सभी देशवासी इस संघर्ष में शामिल होने के लिए आमंत्रित हैं। ये कथन किसने कहा था? लाहौर अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण में जवाहरलाल नेहरू ने। ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों से परामर्श किए बिना भारतीयों को ब्रिटिश युद्ध में भागीदार बना दिए जाने के विरोध में व्यक्तिगत सत्याग्रह का रास्ता चुना था और 17 अक्टूबर 1940 को इस प्रकार का सत्याग्रह करने वाले सर्वप्रथम व्यक्ति कौन थे? विनोबा भावे। जब सर विनोबा भावे थे, ठीक है। सरकारी जब सरकारी सेनाओं ने जलियांवाला बाग में एकत्रित निहत्थे लोगों पर गोलियां चलाई तो यह घटना जलियांवाला बाग हत्याकांड बना और के रूप में सामने आया। और बाग में एकत्रित लोग किसके विरोध विरोध कर रहे थे? दो नेताओं के गिरफ्तार हुए, सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के। 20 फरवरी 1947 को ब्रिटेन के तत्कालीन प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने किस तिथि तक अंग्रेजों द्वारा भारत छोड़े जाने की बात की थी? जून 1948। लेकिन परिस्थिति ये बन गई कि आपका 15 अगस्त 1947 में ही चले गए। सरदार पटेल के नेतृत्व में बारदौली आंदोलन कब हुआ? 1928। 13 अगस्त 1932 में मैकडोनाल्ड अवार्ड की घोषणा के पश्चात यरवदा जेल में गांधी ने क्यों मृत्यु तक आमरण अनशन प्रारंभ किया था? इसमें याद रखिए दलितों को पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान करने की बात की गई थी, यानी कि बांटने की बात की गई थी सीधी सी, कि एक पक्ष को आप लोग कुछ दे दीजिए रियायत, वो अलग हो जाएंगे और फिर कोई आप सोचिए सभी एक होकर नहीं लड़ पाएंगे। 1923 में सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी का गठन किया था। इसका उद्देश्य क्या था? व्यवस्थापिका के कार्यों में गतिरोध पैदा कर कर सरकार का ध्यान भारतीय मांगों की ओर आकृष्ट करना। चंपारण में प्रचलित तिनकठिया पद्धति किसानों के लिए शोषणकारी पद्धति थी। इस पद्धति में व्यवस्था क्या थी? किसान अपनी भूमि के कम से कम 3 से 20वें भाग पर अनिवार्य रूप से नील की खेती करने की व्यवस्था की गई थी। खेड़ा सत्याग्रह समाप्त हुआ था जब गांधी को ज्ञात हुआ कि सरकार ने यह आदेश जारी किया कि लगान की वसूली केवल उन्हीं के किसानों से ली जाएगी जो इसे वहन करने में यानी कि देने में सक्षम होंगे।
बी के दत्त और भगत सिंह ने केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका, इसके पीछे उनका कारण क्या था? पब्लिक सेफ्टी बिल यानी कि ट्रेड एवं ट्रेड डिस्प्यूट बिल के प्रति विरोध व्यक्त करने में। उनका मार, उनका किसी को मारना उद्देश्य नहीं था, बस जगाना। उन्नीस सौ उनतीस में चौदह सूत्रीय मांग किसके द्वारा प्रस्तुत की, की गई थी? मोहम्मद अली जिन्ना। 1942 में ब्रिटिश सरकार ने क्रिप्स मिशन भारत क्यों भेजा था? द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों का समर्थन प्राप्त करने के लिए, यानी कि बहुत मतलबी थे। अप्रैल 1946 में दिल्ली में हुए मुस्लिम लीग के अधिवेशन में घोषणा की गई कि लीग पाकिस्तान की मांग मनवाने के लिए प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाएगा और यह दिवस किस तिथि को मनाया गया था? 16 अगस्त 1946 को। अगस्त प्रस्ताव और क्रिप्स मिशन 1942 की असफलताओं और कांग्रेस द्वारा शुरू किए गए आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की मांग को अस्वीकार किए जाने पर कांग्रेस ने बंबई के विशेष अधिवेशन में 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव पास किया। इस अवसर पर गांधी ने बंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में लोगों को क्या नारा दिया था? करो या मरो, करो या मरो। वेवल योजना पर विचार करने के लिए 25 जून 1945 को शिमला में एक सम्मेलन का आयोजन हुआ। इसमें कांग्रेस, मुस्लिम लीग और केंद्रीय विधानसभा के यूरोपीय दल और अन्य अन्य नियंत्रित लोगों ने भाग लिया। और परंतु किस कारण, किस कारण कार्यकारिणी के निर्माण पर कोई समझौता नहीं हुआ था? सांप्रदायिक मतभेद के कारण। आज आप लोग सांप्रदायिक मतभेद देखते हैं, ये बहुत पुराना है देश में हमारे। 1907 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला विभाजन कब हुआ था? सूरत में 1907 में। गरम दल और नरम दल। किसने कहा था कांग्रेस पतन के लिए लड़खा रही है और मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा है कि जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहायता करना। लॉर्ड कर्जन ने कहा था कांग्रेस के संदर्भ में, ये भी याद रखिए। कांग्रेस ने पहली बार कब देसी रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? 1920 के नागपुर अधिवेशन में। समूचा भारत एक विशाल बंदी गृह है, वो एक कथन किसका था? सी आर दास का। अखिल भारतीय अस्पृश्यता संघ की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी ने। दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखित उस पुस्तक का नाम बताइए जिसमें अंग्रेजों द्वारा भारत के आर्थिक शोषण शोषण के विषय में बात की गई थी। तो ये थी poverty and un British rule in India, यानी कि हम लोगों हम, हम लोगों को अंग्रेजों ने खूब लूटा। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया था और इसकी किसकी अध्यक्षता में? तो इसका उद्घाटन जॉर्ज पंचम ने किया था। किसकी अध्यक्षता में? इंग्लैंड के प्रधानमंत्री रैमजी मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में। साइमन कमीशन कब और क्यों भारत आया था? 1928 में आया था, 1919 के अधिनियम के क्रियान्वयन की समीक्षा करने के लिए 1928 में। ब्रिटिश साम्राज्य का भारतीय अर्थव्यवस्था पर जो सबसे घातक प्रभाव पड़ा था वह भारतीय पूंजी और अन्य वस्तुओं का भारत से बाहर बाहर इंग्लैंड में जाना और उसके बदले में भारत को कुछ भी प्राप्त ना होने, इसे इसे किस रूप में जाना जाता है? Drain of wealth.
यानी कि आप समझिए, पहले बाजार जो व्यापार होता था उसके लिए कुछ हमारे देश में आता था, लेकिन बाद में आपने देखा कि यहीं से व्यापार करके ना मतलब अपने देश कुछ फायदा ही भेजने लगे, वहाँ से कुछ मतलब पैसे की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, यहीं से उन्होंने व्यापार किया, वो यहीं से खरीद कर भेजने लगे। 1915 में काबुल में अंतरिम स्थायी भारत सरकार की स्थापना किसने की थी? राजा महेंद्र प्रताप ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना में ए ओ ह्यूम की अहम भूमिका थी। कांग्रेस में उनका आधिकारिक पक्ष क्या था? महासचिव का। द्वि राष्ट्र सिद्धांत 1930 में सर मोहम्मद इकबाल ने दिया था। याद रखिए, इसे याद रखिए जरूर। द्वि राष्ट्र सिद्धांत किसने दिया था, कब दिया था? 1930 में सर मोहम्मद इकबाल ने। और जिसका रचा गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, लेकिन पाकिस्तान शब्द का सृजन कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक स्नातक ने किया था। इस स्नातक का नाम क्या था? रहमत अली। याद रखिए, पाकिस्तान जो शब्द है इसका सबसे पहले उपयोग किसने किया था? रहमत अली ने। याद रखिए। 5 फरवरी 1920 को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में चोरी चोरा नामक स्थान पर उत्तेजित आंदोलनकारियों की एक भीड़ ने 21 सिपाहियों और एक थानेदार को थाने में बंद कर दिया और आग लगा दी थी। हिंसा की इस घटना से क्षुब्ध होकर गांधी जी ने तुरंत किस आंदोलन को रोक दिया था? तो 22 फरवरी 1920 को असहयोग आंदोलन को रोक दिया था। कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय किस नगर के जिला मजिस्ट्रेट थे? इटावा के, जो उत्तर प्रदेश में पड़ता है। महात्मा गांधी जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे तो कहाँ ठहरे थे? किंग किंग्सले हॉल में। सत्य व अहिंसा ही मेरा ईश्वर है, किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। 19 जुलाई 1950 को बंगाल का विभाजन किसने, माफ करिए 1905, यहाँ 50 कहाँ, लॉर्ड कर्जन ने, ठीक है, 1905 में। चोरी चोरा कांड और स्वराज पार्टी की स्थापना और प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा का बहिष्कार 1921 किस वायसराय के कार्यकाल की घटना है? लॉर्ड रीडिंग के कार्यकाल की। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी किस स्थान पर नगर नमक कानून को भंग किया था इन्होंने? दांडी में। वह कौन से कांग्रेस अध्यक्ष थे जिन्होंने 1942 में क्रिप्स के साथ साथ शिमला कॉन्फ्रेंस में वा-, वावेल के साथ वार्ता की थी? अबुल कलाम आजाद। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में गर्म और नरम दल में कब बटा था? 1907 में सूरत अधिवेशन में। वर्ष 1942 में अखिल भारतीय कांग्रेस पार्टी की मीटिंग में मुंबई में कौन सा प्रस्ताव पारित हुआ था? भारत छोड़ो आंदोलन। हम द-, दया की भीख नहीं मांगते, हम तो केवल न्याय चाहते हैं। ब्रिटिश नागरिक के समान अधिकारों का जिक्र नहीं करते, हम स्वशासन चाहते हैं। यह किसने कहा था? दादा भाई नौरोजी ने। मुजफ्फरनगर मुजफ्फरपुर बम कांड जिसमें प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस शामिल थे, यह घटना कब की है? 1908 की। बिहार में बहाली आंदोलन नेतृत्व किसने किया था? लियाकत अली ने, ठीक है, विलायती। ग-, गांधी जी ने 1930 में दांडी मार्च किस घटना के विरोध में किया था? नमक पर टैक्स लगाने के विरोध में। अशफाक उल्लाह किस षड्यंत्र केस से संबंधित थे? काकोरी रेल डकैती कांड में। भारत में सती प्रथा उन्मूलन में किस गवर्नर जनरल का मुख्य स्थान रहा या मुख्य एक तरह से उसकी जिम उसी का वो रहा, उसी के सहयोग के कारण? लॉर्ड विलियम बेंटिक मुख्य हाथ कह लीजिए आपको जो करना हो। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किसकी पदावधि में हुआ था? लॉर्ड डफरिन के काल में। सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले ने की थी। 1920 में गांधी जी ने कौन सा आंदोलन वापस लिया था? असहयोग। 1922 में असहयोग आंदोलन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कह के बुलाया था? सुभाष चंद्र बोस ने। याद रखिए, महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता अब्दुल बारी संबंधित था इनका देवबंद स्कूल से। भारत का विभाजन किस प्लान के द्वारा हुआ था? माउंटबेटन प्लान के। भगत सिंह उनके साथियों को किस आरोप में फांसी दी गई थी? सैंडर्स की हत्या में। राष्ट्रीय ध्वज फहराने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? मैडम भीकाजी कामा। मैडम भीकाजी कामा ने 1907 में जर्मन में जर्मनी में स्टुटगार्ट नामक जगह पर पहली बार राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। मैडम भीकाजी कामा को याद रखिए, महिलाएं भी पावरफुल थीं उस समय। भारत में कौन से आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग किया था? अहमदाबाद मिल हड़ताल, ये 1918 की बात है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के दोषी जनरल डायर की हत्या किस स्वतंत्रता सेनानी ने की थी? ऊधम सिंह ने। नॉन सेना विद्रोह 1946 के प्रमुख नेता कौन थे? एम एस खान। अठारह के विद्रोह के समय दिल्ली का सम्राट बहादुर शाह था, परंतु वास्तविक नेतृत्व किसके हाथों में था? सैनिक नेता जनरल बख्श खां के। दो या अधिक क्षेत्रीय परिषदों की अध्यक्षता कौन करता है? केंद्रीय गृह मंत्री। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर कौन विसंगत प्रतिबंध लगा सकता है? संसद। लेकिन आर्टिकल 20-21 में नहीं है। ये आप देखिए पॉलिटी की कह लीजिए या फिर आप लोग इतिहास के क्वेश्चंस कह लीजिए। इतिहास जब एंड होता है और पॉलिटी वहाँ से शुरू होती है, और आप देखेंगे इतिहास बनने की संविधान बनने की प्रक्रिया इतिहास से ही आपको देखने को मिलेगी। भारतीय संविधान के किस एक भाग में न्यायपालिका कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। किस संशोधन द्वारा संसद में मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार प्राप्त था? चौबीसवां संविधान संशोधन। अब देखिए आप लोग पॉलिटी के भी क्वेश्चंस आ गए, चलिए रिवीजन करिए। किस दल ने सर्वप्रथम भारत का संविधान बनाने के लिए संविधान सभा की रचना करने का विचार दिया था? स्वराज दल ने। राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के कौन, कौन से अनुच्छेद के द्वारा होती है? अनुच्छेद 155। राज्य में विधान परिषद की व्यवस्था संविधान के कौन से अनुच्छेद में की गई है? एक सौ उनहत्तर। किस राज्य किसी राज्य की विधानसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? 500।
सामाजिक आर्थिक नियोजन किस सूची का विषय है? समवर्ती सूची। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित और संचालित करने का अधिकार, अधिकार को संरक्षण देता है? अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद तीस। कांग्रेस के किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने स्वराज पार्टी प्राप्ति का प्रस्ताव पारित किया? लखनऊ अधिवेशन। एक तरह से इन क्वेश्चंस को आप लोग उसी तरह समझ लीजिए कि आप लोग मीठा मीठा खा रहे हो तो कुछ नमकीना भी हो, मतलब आप सोचिए कुछ मिर्ची भी होनी चाहिए, टेस्टी भी होनी चाहिए। तो इन क्वेश्चंस को आप लोग टेस्टी ही समझकर टेस्ट कर लेना। जनता में राजनीतिक चेतना की जागरण करने और एवं महाराष्ट्र में समाज सुधारने के उद्देश्य से पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की थी? महादेव गोविंद रानाडे ने। सुभाष चंद्र सुभाष चंद्र बोस बोस के सहयोग से हिंद मजदूर सेवा संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ अड़तीस में। बंगाली भाषा में समाचार पत्र बंगदत्त का प्रकाशन किसके प्रयासों से हुआ था? 1830 में राजा राम मोहन राय, द्वारकानाथ टैगोर और प्रसन्न कुमार टैगोर के। अठारह सौ सत्तावन में दादा भाई नौरोजी ने भारतीय सुधार समिति की स्थापना कहाँ की थी? इंग्लैंड में। सारी हिंदू प्रणाली पश्चिमी सभ्यता से बढ़कर, यह कथन किसका था? यानी बेसेंट का। बारिंद्र घोष और भूपेंद्र दत्त ने 1907 में खून खून के बदले खून के उद्देश्य से किस समिति का गठन किया था? अनुशीलन समिति का। विनायक दामोदर सावरकर, जिनके नाम पर आप देखते हैं आज राजनीति होती रहती है। अभिनव भारत नामक गुप्त क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसने की थी? 1904 में इन्होंने की थी, विनायक दामोदर सावरकर ने। कब? 1904 में। महात्मा गांधी ने गुजरात खेड़ा में कर नहीं आंदोलन किस वर्ष चलाया था? 1918 में। भारत के राष्ट्रीय प्रतीक के चार पशु दिखाई देते हैं, सिंह, हाथी और घोड़े। इसके अलावा चौथा कौन सा है? सांड। कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना किसने की थी? आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण ने। क्रांतिकारी उधम सिंह ने किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी? पंजाब के भू गवर्नर जनरल माइकल ओडायर की। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद सदा जीवित रहता है? कराची अधिवेशन में 1931 में। आज भी आप देखते हैं गांधीवादी विचारधारा तो है, हम लोग भली भूल रहे हैं उन्हें, विदेशों में आज भी पूजा जाता है। चौरी चौरा की हिंसक घटनाओं के कारण गांधी जी ने कौन सा आंदोलन वापस लिया था? असहयोग आंदोलन। भारत भारतीयों के लिए नारा किसने दिया था? आर्य समाज ने। लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने वाले क्रांतिकारी वीर कौन थे? रास बिहारी बोस। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? मौलाना अबुल कलाम आजाद। भारत छोड़ो आंदोलन। कैबिनेट मिशन योजना के समय भारत का viceroy Lord Wavell. Rowlatt Act के विरोध में गांधी जी ने प्रारंभ किया था असहयोग आंदोलन। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? मनीराम दत्ता। बिहार के उस क्रांतिकारी का नाम बताइए जिसने सितंबर 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की बैठक की में भाग लिया था। फणींद्र नाथ घोष। देवबंद के उस विद्वान का नाम बताइए जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अबुल कलाम आजाद।
कांग्रेस से निकलकर सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी का गठन किया था? तो याद रखिए फॉरवर्ड ब्लॉक। छह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को किस बात का विरोध करने के लिए आम हड़ताल का आयोजन हुआ था? रॉलेट एक्ट। अंग्रेजी सरकार ने किस एक्ट के द्वारा भारतीय प्रेस पर पाबंदी और नेताओं को बंदी बनाने की कोशिश की थी? Vernacular press act. Mahatma Gandhi ने परमहंस मंडली की स्थापना किसने की थी? महाराष्ट्र में गोपाल हरि देशमुख ने। इन्हें लोक लोक हितवादी के नाम से भी आप लोग जानते हैं। तो आपसे अगर पूछे कि लोक हितवादी नेता किसे कहते थे, तो याद रखिए गोपाल हरि देशमुख। अठारह सौ अड़सठ में कलकत्ता प्रकाशित होने वाला समाचार पत्र अमृत बाजार पत्रिका के संपादक कौन थे? मोतीलाल घोष। यह पत्र बंगला में प्रकाशित होता था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अल्पमत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? डफरिन ने। वायसराय लॉर्ड रीडिंग ने किस वर्ष विशेषाधिकार का इस्तेमाल करके नमक कर कानून पारित किया था? 1923 की बात है। अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी की अध्यक्षता किसने की थी? महात्मा गांधी ने। इस अधिवेशन में 24 नवंबर 1919 में दिल्ली में। गांधी जी द्वारा 1940 में शुरू किया गया व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रह का उद्देश्य क्या था? ब्रिटिश सरकार के दावे को खोखला साबित करना कि भारत की जनता द्वितीय विश्व युद्ध में सरकार के साथ है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय बंबई एवं बंगाल की किस भाग में अस्थायी सरकारों की स्थापना हुई थी? सतारा और मेदिनापुर, मेदिनीपुर या मेदिनापुर। भारतीय संस्कृति पूरी तरह ना हिंदू है, ना इस्लामी, ना कुछ और अन्य, वह सबकी संयोजन है। यह कथन किसका था? महात्मा गांधी का। लिबरेशन फेडरेशन नामक दल की स्थापना किसने की थी? तेज बहादुर सप्रू ने। बंगाल विभाजन 1905 में मुख्यतः किस कारण से हुआ था? हिंदू मुसलमानों को विभाजित करने के लिए फूट डालो राज करो। आज भी तो आप देखते हैं। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में विद्रोही सैनिकों के साथ उदार व्यवहार करने के कारण किस गवर्नर जनरल को क्लीमेंसी अर्थात दयाशील की संज्ञा दी गई? लॉर्ड कैनिंग को। गांधी जी का दांडी मार्च किस आंदोलन से संबंधित था? सविनय अवज्ञा आंदोलन से। किस योजना के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार ने भारत छोड़ो और तथा भारत के विभाजन की घोषणा की थी? माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन किस बैठक में भाग नहीं लिया था? पहली और तीसरी में कांग्रेस ने, ठीक है, दूसरी में लिया था केवल गांधी जी ने कांग्रेस की तरफ से। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरुद्ध हुआ था। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के नेताओं में कौन मिस्टर नेहरू मेजोरिटी के नाम से जाना जाता था? दादा भाई नौरोजी। बंगाल में क्रांतिकारी आतंकवाद की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को किसके लेखन से सशक्त बनाया? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। कांग्रेस के अंदर शक्तिशाली प्रभावक गुट के रूप में कार्य करने के लिए कांग्रेस नेशनल पार्टी किसने बनाई थी? मदन मोहन मालवीय और एम ए एम एस आने ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नायकों में से किसी ने किसने फ्रांस के सम्राट को पत्र लिखा था कि अंग्रेजी सरकार के अन्याय का शपथ भंग के कार्य चारों ओर ऐसे दहक रहे हैं जैसे सूर्य की किरणें। तो याद रखिए ये थे नाना साहब। कौन? नाना साहब ने। भारतीय स्वतंत्रता में रजवाड़ों की स्वतंत्रता का समावेश संबंधी प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो याद रखिए त्रिपुरी का। ये आप देखेंगे मार्च उन्नीस सौ उनतालीस में जो हुआ था अधिवेशन। ब्रिटिश सरकार ने इसे कांग्रेस विद्रोह की संज्ञा दी, जबकि कांग्रेस ने इसे सरकार द्वारा लोगों को असहन तनाव में रखने की सहज प्रतिक्रिया बताई। यह टिप्पणी किस आंदोलन की थी? तो याद रखिए भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में। आप सभी जानते हैं कि देखिए जब कोई विद्रोह होता है, होता था यहाँ अंग्रेजों के समय, तो अंग्रेज अपना पलड़ा झाड़ लेते थे, ठीक है। 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि में भारतीय राष्ट्रध्वज को किसने फहराया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। यहाँ आप लोग एक और लगा सकते हैं किस तरह से पलड़ा झाड़ा जाता है, अपने नेताओं से भी सीख सकते हैं कि जब कोई अच्छा काम होता है तो खुद श्रेय लेने लगते हैं, और जब कुछ गलत होता है तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, नेहरू, गांधी, भीमराव अंबेडकर, इन लोगों पर डालने लगते हैं, ठीक है। नेहरू रिपोर्ट द्वारा अनुमोदित डोमिनियन स्टेटस के विचार किसके विरोध किया था? इसका सुभाष चंद्र बोस ने। सुभाष चंद्र बोस पूर्ण आजादी के लिए एक तरह से बात कर रहे थे, ठीक है। गांधी जी की दांडी मार्च नेपोलियन की एल्बा से पेरिस की ओर किस किए गए अभियान के समान थी। ये कथन किस राष्ट्रवादी राजनेता का था? सुभाष चंद्र बोस का। 1921 में मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था? मालाबार में। कहाँ? मालाबार में। विदेशी राज्य चाहे वह कितना ही अच्छा क्यों ना हो, स्वदेशी राज्य की तुलना में कभी अच्छा नहीं हो सकता है। यह कथन किसने कहा था? दयानंद सरस्वती ने, और बिल्कुल सही कहा था, ठीक है। लंदन में आयोजित गोलमेज सम्मेलन के किस सत्र में गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? तो याद रखिए केवल कांग्रेस ने दूसरे में ही लिया था, द्वितीय गोलमेज परिषद में, सम्मेलन में। 7 सितंबर 1931 से लेकर 1 दिसंबर 1932 के बीच हुआ था। स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ किया गया था बंगाल के विभाजन के विरोध में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उद्देश्य ब्रिटेन या फिर उसके उपनिवेशों की तरह भारत में अपनी सरकार का गठन करना था। यह कथन किसका था? दादा भाई नौरोजी का। 19 मई 1928 में पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में गठित समिति ने 10 अगस्त दो हज़ार दस अगस्त 1928 की अपनी रिपोर्ट नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इस रिपोर्ट में कौन सा विषय शामिल था? भारत के लिए संविधान की रूपरेखा, यानी कि संविधान बनाने की बात। गांधी ने 1932 में किस समझौते के अंतर्गत हरिजनों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था के विरोध में आमरण अनशन किया था? तो याद रखिए ये था कम्युनल अवार्ड, ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा घोषित की, किया गया था। और हरिजन के लिए, हरिजनों के लिए यानी कि जो हरिजन थे, यानी कि जिन्हें आदिवासी आप लोग कह देते हैं, या आप लोग कहिए कि एक तरह से एससी में आते हैं ये, ठीक है, हरिजन उन्हें ही बोल देते हैं। अलग निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी, की जाएगी। तो याद रखिए क्या था कि अंग्रेज फूट डालना चाह रहे थे एक तरह से भीमराव अंबेडकर साहब और गांधी जी के बीच, इसीलिए 1909 में नासिक में जैक्सन हत्याकांड में किस क्रांतिकारी का हाथ था? अनंत कन्हारे का। कैलिफोर्निया में 1907 में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? तारकनाथ दास ने। 1905 में भवानी मंदिर नामक पुस्तक किस क्रांतिकारी ने लिखी थी? बारिंद्र कुमार घोष ने। महात्मा गांधी ने किस अंग्रेजी साप्ताहिक समाचार पत्र का संपादन किया था? यंग इंडिया का। बंबई की त्रिमूर्ति के नाम से कौन कौन जाने जाते थे? फिरोज शाह मेहता, केटी तेलंग और दादा भाई नौरोजी। पीछे भी हम लोग देख चुके हैं, ये क्वेश्चंस भी पूछा जा सकता है। भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? आचार्य जे बी कृपलानी, ठीक है। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा की रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? तो ये थे मौलाना अबुल कलाम आजाद। सत्यार्थ प्रकाश नामक पुस्तक किसके, किसने लिखी थी? तो याद रखिए स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। भारतीय असंतोष का जनक किसे कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को। शिमला सम्मेलन 25 जून 1945 को किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? लॉर्ड वेवेल के। भारतीय स्वतंत्रता की घोषणा किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने की थी? एटली ने। लॉर्ड कर्जन ने 1905 में बंगाल विभाजन कर दिया था और विभाजन किस वर्ष वापस लिया गया था? 1911 में, और 1912 से ये लागू हुआ था। तो याद रखिए विभाजन के समय लॉर्ड कर्जन था। हरिपुरा, जहां भारतीय कांग्रेस का इक्यावनवां वार्षिक अधिवेशन 1938 में सुभाष चंद्र बोस की अध्यक्षता में हुआ था, किस राज्य में था? गुजरात में। भारत छोड़ो आंदोलन के समय पटना सचिवालय गोलीकांड की घटना कब घटी थी? 11 अगस्त 1942 को। किस ब्रिटिश कमांडर ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को हराया था? ह्यूरोज ने, ठीक है। और उसमें आप जानते हैं कि सिंधिया का बहुत बड़ा हाथ था। महात्मा गांधी एवं सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा खेड़ा आंदोलन प्रारंभ करने का क्या कारण था? ब्रिटिश सरकार द्वारा मनमाने लगान निर्धारण करने और उसे माफ करने से मना करने के विरोध में। स्वतंत्रता से पूर्व किन तीन प्रमुख महिला नेताओं की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पद अध्यक्ष पद पर नियुक्ति हुई थी? एक तो डॉक्टर एनी बेसेंट। अगर आपसे पूछे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी, तो डॉक्टर एनी बेसेंट। वहीं अगर आपसे पूछे कि भारतीय महिला यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की भारतीय महिला कौन बनी थी अध्यक्ष, तो याद रखिए सरोजनी नायडू। और एक फिर आगे देखेंगे आप लोग ने, नेली सेनगुप्ता।
ठीक है, अगला है क्वेश्चन, गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम अहमदाबाद गुजरात की स्थापना कब की गई थी? 1916 की बात है। 29 मई अठारह सौ सत्तावन को किस देशभक्त सैनिक को विद्रोह के आरोप में बैरकपुर में फांसी दी गई थी? मंगल पांडे को। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में उग्रपंथी गरम दल नरमपंथ से अलग कब हुए थे? 1907 में सूरत अधिवेशन में। 20 फरवरी 1947 को ब्रिटेन के तत्कालीन प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने किस तिथि तक अंग्रेजों द्वारा भारत छोड़ देने की घोषणा की थी? जून 1948। लेकिन आपने देखा कुछ परिस्थिति ऐसी बन गई कि उन्हें उससे पहले ही 15 अगस्त 1947 को ही छोड़ना पड़ा। स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार की स्थापना सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ की थी, बताइए? तो एक ही थी, कहाँ? सिंगापुर में। उसके बाद देखेंगे आप लोग कि लाला लाजपत राय पर किस किए गए लाठीचार्ज के विरोध में अंग्रेज अधिकारी सैंडर्स की हत्या कहाँ कर दी गई थी? लाहौर में। कहाँ? लाहौर में। ये आप याद रखिएगा। कैबिनेट मिशन भारत कब और क्यों भेजा गया था? तो उन्नीस सौ छियालीस की बात है, ठीक है। और भारतीयों की सत, भारतीयों को सत्ता हस्तांतरण करने का मार्ग खोजने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों से परामर्श किए बिना भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में भागीदार बना दिए जाने के विरोध में व्यक्तिगत सत्याग्रह का रास्ता चुना था 17 अक्टूबर 1940 को। इस प्रकार का सत्याग्रह करने वाले सर्वप्रथम कौन थे व्यक्ति इसमें शामिल? विनोबा भावे। बारदौली में कर ना अदायगी अभियान का नेतृत्व किसने किया था? सरदार पटेल ने। भारतीय इतिहास में 6 अप्रैल 1930 की तिथि जानी जाती है महात्मा गांधी द्वारा जब दांडी मार्च किया गया था 6 अप्रैल। किसने कहा था कि अगर सरकार स्वतः स्वराज का दान देती है तो मैं धन्यवाद दूंगा, लेकिन मैं उसे स्वीकार नहीं करूंगा जब तक कि मैं उसे स्वयं हासिल न कर पाऊं। तो ये थे बिपिन चंद पाल। अगस्त प्रस्ताव का लक्ष्य क्या था? भारत को औपनिवेशिक स्वराज देना। अछूतों व निम्न वर्गों के लोगों को प्रांतीय एवं केंद्रीय विधान परिषदों में स्थान सुरक्षित करने के लिए 1932 में महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच कौन सा समझौता हुआ था? पूना समझौता। कई बार आपसे पूछ लेता है कि पूना समझौता किन किन के बीच हुआ था? महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर। महात्मा गांधी ने कब व किस तनाव से दुखी होकर 21 दिनों तक उपवास किया था? तो 1924 में सांप्रदायिक तनाव से दुखी होकर। देखिए गांधी जी के पास एक शक्ति हुआ करती थी यही कि किसी कोई बात नहीं मान रहा है, भूख हड़ताल पर चले जाते थे और लोग उन्हें झुकना पड़ता था लोगों को और माननी पड़ती थी।
जतिन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए? तो लाहौर षड्यंत्र में। हम या तो भारत को आजाद करेंगे या फिर इस प्रयास में अपनी जान दे देंगे, यह नारा किसका था? महात्मा गांधी का। वर्ष 1907 के किस अधिवेशन में कांग्रेस के अंदर फूट पड़ गई और उग्रवादी और उदारवादी दल पृथक अलग हो गए थे? तो ये था सूरत अधिवेशन। कौन सी घटना थी जिसमें के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? तो याद रखिए ये था रोलेट एक्ट, काला कानून भी कहते थे इसे। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की अस्थायी सरकार का गठन कब और कहाँ किया था? सन 1943 में सिंगापुर में। मुस्लिम समाज में सुधार लाने और उसमें व्याप्त कुरीतियों को दूर करने के लिए किस मुस्लिम, कौन सा मुस्लिम आंदोलन चला था? तो अहमदिया, अहमदिया आंदोलन। मुस्लिम लीग ने किस दिन को पाकिस्तान दिवस के रूप में मनाया था? 27 मार्च 1947। चंपारण जनपद में तिनकठिया प्रथा का क्या तात्पर्य था? तो याद रखिए किसानों की जो जमीन थी उसके तीन बीसवें हिस्से भूभाग पर नील की खेती करने के लिए। गांधी जी ने चंपारण से सत्याग्रह आंदोलन प्रारंभ किया। गांधी जी को चंपारण आने का निमंत्रण किसने दिया था? तो ये थे रामकुमार शुक्ल। ये ऐसा माना जाता है कि गांधी को चंपारण की जरूरत थी और और चंपारण को गांधी की, क्योंकि गांधी भी अपना देख रहे थे, जमा रहे थे पैर, कहीं तो जमे। भारतीय भाषाओं के अखबारों का दमन करने के लिए वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब बना था? 1878 में। 23 दिसंबर 1912 को गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग पर दिल्ली के चांदनी चौक में बम फेंकने का कांड किसके नेतृत्व में हुआ था? रास बिहारी बोस के। 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश में चोरी चोरा जो नामक एक छोटे से गांव में थाने में आग लगा दी गई, जिसमें 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। इस घटना के कारण गांधी जी ने अपना कौन सा आंदोलन वापस लिया था? असहयोग आंदोलन इस समय चल रहा था। और आपने देखा होगा कि बाहरी आलोचना भी हुई थी इस समय गांधी की। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना किसने की थी? आचार्य नरेंद्र देव ने। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का वास्तविक उद्देश्य क्या था? द्वैध शासन प्रणाली लागू करना। राजगोपालाचारी ने कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य सहयोग बढ़ाने हेतु 10 जुलाई 1944 को एक फार्मूला प्रस्तुत किया था, जिसे उन्हीं के नाम पर राजगोपालाचारी फार्मूला के नाम से जाना जाता है। यह फार्मूला अप्रत्यक्ष रूप से पृथक पाकिस्तान की अवधारणा का ही प्रस्ताव था। गांधी जी ने संबंध में क्या प्रतिक्रिया दी थी? गांधी जी ने इसका समर्थन किया था। सूरसेन किस संगठन से जुड़े हुए थे? इंडियन रिपब्लिक, रिपब्लिकन आर्मी से। नागा आंदोलन नागा जनजाति द्वारा प्रारंभ किया गया, जिसका नेतृत्व एक युवा नागा नेता जादो नांग, नांग ने किया था और अंग्रेजों के विरुद्ध विरोध रोक अख्तियार कर लेने पर अंग्रेजों ने जादो नंग जादोनांग को गिरफ्तार कर 1931 में फांसी पर लटका दिया था। इसके बाद इसका नेतृत्व किस युवती द्वारा किया गया था? तो याद रखिए थी गेडिन लियू द्वारा, ठीक है। सिगफोस आंदोलन कहाँ और कब हुआ था? असम में 1830 में। ट्रिब्यून समाचार पत्र का प्रकाशन और पंजाब नेशनल Bank की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? लाला हरी सिंह लाल द्वारा। ढाका अनुशीलन समिति की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? पुलिन दास द्वारा। खुदाई खिदमतगार के नाम से किससे जाना जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें आप लोग फ्रंटियर गांधी भी कहते हैं। लॉर्ड लिट्टन के शासनकाल में भव्य दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, जिसमें विक्टोरिया को कौन सी उपाधि प्रदान की गई थी? केसर ए हिंद। श्यामजी कृष्ण वर्मा का इंडियन सोशलिस्ट मैडम कामा का वंदे मातरम पत्र, जो स्वतंत्रता आंदोलन के समय के महत्वपूर्ण प्रकाशन थे, कहाँ से प्रकाशित किए गए थे? लंदन और पेरिस क्रमशः। खैरा गुजरात में किसान आंदोलन का संगठन किया था किसने? महात्मा गांधी साहब ने। फरवरी 1823 में प्रस्तावित तत्कालीन गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद के न्याय सदस्य सर एल्बर्ट के नाम से एल्बर्ट बिल का आधिकारिक नाम क्या था? ये था criminal procedure amendment code bill, ठीक है। यूरोपीय नील बागान मालिकों द्वारा बंगाल में किसानों के शोषण के परिणाम स्वरूप बंगाल नील आंदोलन शुरू हुआ और जिसे अठारह सौ उनहत्तर में ईस्वी में लिखित नाटक नील दर्पण में दर्शाया गया। इसके लेखक कौन थे? दीनबंधु। एक क्वेश्चन भी कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। बंगाल टेनेंसी एक्ट, जिसके अनुसार किसानों द्वारा 12 वर्षों तक एक ही गांव में एक ही भूमि पर खेती करने पर उसे इस भूमि का दखलंदाज दखलंदाजी अधिकार दिए गए थे, कब लागू हुआ थे? 1885 की बात है। दो होम रूल लीग स्थापित किए गए, पहला अप्रैल 1916 में बीजी तिलक द्वारा और दूसरा श्रीमती एनी बेसेंट द्वारा सितंबर 1916 में। 1919 में लागू किए गए NR anarchical and revolutionary cri crimes act, अराजकता तथा क्रांतिकारी अपराध विधेयक को लोकप्रिय नाम क्या था? रोलेट एक्ट। इसीलिए तो इसे काले कानून की संज्ञा दी गई थी। ऑटोमन तुर्क साम्राज्य की प्रथम विश्व युद्ध में हार के कारण मुसलमान नाराज होना और सेवर की संधि 1920 में तुर्कों के साथ कठोर शर्तों का आग में घी का कार्य किया और अंग्रेजों द्वारा सुल्तान के विरुद्ध उकसा जाने से अरब में विद्रोह, जिससे भारतीय मुसलमानों की भावना का आठ होना आदि किस भारतीय आंदोलन के कारण हुए थे? खिलाफत आंदोलन के। तीसरे गोल में सम्मेलन अधिवेशन नवंबर 17 नवंबर दिसंबर से 17 नवंबर से 24 दिसंबर 1932 तक हुआ। कांग्रेस की किस प्रतिनिधि ने भाग लिया था? तो याद रखिए इस अधिवेशन में कांग्रेस के किसी भी प्रतिनिधि भाग नहीं लिया गया था। आपको बता दूं एक बात कि इसमें आप लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि गांधी जी ने केवल एक बार ही भाग लिया है कांग्रेस की तरफ से दूसरे गोलमेज सम्मेलन में, ठीक है, उसके बाद कभी नहीं लिया।
अंग्रेजों ने भारत से धन का दोहन किया, जिसे अर्थशास्त्री आर सी दत्त, दादा भाई नौरोजी और अन्य लोग आर्थिक दोहन के नाम से पुकारते थे। इस संबंध में पर poverty and un British rule in India किसकी कृति थी? दादा भाई नौरोजी साहब की। जनता के बेहतर जीवन एवं काम के लिए एम एम जोशी ने 1911 में बंबई में सोशल सर्विस लीग की स्थापना की थी। इन्होंने 1920 में Bombay all India trade union की स्थापना की थी। यह संगठन सोवियत संघ की ओर झुकने लगा तो उन्नीस सौ उनतीस में इससे अलग होकर इन्होंने किस संगठन की स्थापना की थी? इंडियन ट्रेड यूनियन फेडरेशन की। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में इंडियन ओपिनियन और तथा भारत में यंग इंडिया साप्ताहिक पत्र अंग्रेजी में प्रकाशित किए। उन्होंने गुजराती में किस पत्र का प्रकाशन किया था? नवजीवन का। विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की और इस सोसाइटी ने विभिन्न भाषाओं में प्राचीन पांडुलिपियों का एक विशाल भंडार जमा किया। विद्वतापूर्वक पूर्वक पत्रिका journal of the Asiatic Society of Bengal का प्रकाशन भी किया। विलियम जोन्स ने कालिदास के किस नाटक का अनुवाद किया था? अभिज्ञान शकुंतलम का। ये भी याद रखिए। निम्न व्यक्तियों का किन किन संगठनों से संबंध था? महादेव गोविंद रानाडे, दिरोजियो, श्री नारायण गुरु, नवाब अब्दुल लतीफ। तो इसमें आप देखेंगे Mahadev Govind Ranade, in, Indian social conference और देरोजियो यंग बंगाल मूवमेंट, और इसमें आप देखेंगे श्री नारायण गुरु, श्री नारायण धर्म परिपालन योगम, और इसमें नवाब अब्दुल लतीफ, तो मोहम्मद मोहम्मडन लिटरेरी सोसाइटी। इन सबको याद रखिए। इस तरह के संगठनों से भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लिए हैं। 1878 के वर्नाकुलर प्रेस कानून के अंतर्गत प्रेस की स्वतंत्रता पर कठोर प्रतिबंध लगाए गए और 1819 के हथियार कानून के द्वारा भारतीयों के हथियारों भारतीयों के हथियार रखने को जुर्म ठहराया गया। एक कानून किस वायसराय के काल, काल में पूर्व हुआ था? तो लॉर्ड लिटन के। ठीक है। आगा खां के साथ मुस्लिम शिष्टमंडल अक्टूबर 1906 में शिमला में वायसराय मिंटो से मिला। शिष्टमंडल का नेता कौन था? आगा खां। मुस्लिम लीग, समझ रहे? असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स भारत आए, जो उनका स्वागत आम हड़तालों और प्रदर्शनों द्वारा किया गया। वे कब भारत पहुंचे थे? 17 नवंबर 1921 में। उत्तर प्रदेश के चोरा चोरी नामक स्थान पर जनता भड़की और उसमें आपने देखा है कि एक थाने में आग लगा दी गई, 22 पुलिस जल पुलिस वाले जलकर राख हो गए, यानी कि डेथ हो गई। इसके बाद आपने देखा होगा कि सहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस ले लिया था। ये पहले भी क्वेश्चंस देख चुके हैं हम लोग।
ब्रिटिश और विदेशी कम्युनिस्ट एजेंट समझने वाले व्यक्तियों को बाहर निकालने और मजदूर संगठनों को गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने उन्नीस सौ उनतीस में कौन सा कानून बनाया था? Public safety act. प्रथम स्वाधीनता संग्राम अठारह सौ उनसठ से पूर्व अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे आर्थिक शोषण का विरोध संथाल विद्रोह कहाँ किया गया था? बिहार में अठारह सौ पचपन छप्पन के पास। उन्नीस सौ उनतीस में उदारवादी ट्रेड यूनियन नेताओं ने All India Trade Union Congress से अलग होकर एन एम जोशी के नेतृत्व में किस नई संस्था का निर्माण किया था? Indian National Trade Union Congress. Congress के अंदर टूट पड़ने से किस अधिवेशन में उदारवादी उग्रवादी ये पूछ ही लिया है, पीछे भी बात कर चुके हैं, कई बार क्वेश्चंस भी बन चुका है। सूरत अधिवेशन 1907 का। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद पंजाब में फैली अशांति की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू। 1912 में गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग की गाड़ी पर बम किसने फेंका था? रास बिहारी बोस ने। तो याद रखिए बंगाल विभाजन के समय रद्द होने के समय लॉर्ड हार्डिंग थे जनरल, गवर्नर जनरल। असहयोग आंदोलन प्रारंभ करते समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चिम्सफोर्ड। किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने देशवासियों को करो या मरो का नारा दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन में 1942 के। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिए थे मौलाना अबुल कलाम आजाद। अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह में दिल्ली में विद्रोहियों का वास्तविक नेतृत्व किसने किया था? बख्त खान ने। बहादुर शाह जफर ने औपचारिक नेतृत्व किया था। कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले प्रथम अंग्रेज कौन थे? जॉर्ज यूले। ये 1888 का जो इलाहाबाद अधिवेशन हुआ था। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को किस केस में फांसी दी गई थी? लाहौर षड्यंत्र केस में। जब भारत को स्वतंत्रता मिली उस समय ब्रिटेन में किस दल की सरकार थी? श्रमिक दल की, लेबर पार्टी। किस आंदोलन के दौरान गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा कहा गया जाने लगा था? चंपारण आंदोलन के दौरान 1917 में। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेश वस, विदेशी वस्तुओं को जलाने पर किसने महात्मा गांधी को पत्र लिखकर कहा था यह निष्ठुर बर्बादी है? तो रविन्द्रनाथ टैगोर साहब ने कहा था। ठीक है, क्योंकि आप समझिए कि एक तरह से वो आ चुके थे हमारे देश में और हम उसका पैसा भुगतान कर चुके थे, तो उन्हें बर्बाद करना यानी कि अपनी ही बर्बादी थी। एक तरह से आप लोग इसे इस तरह से ले सकते हैं कि मान लीजिए कि आप लोगों ने चाइनीज सामान खरीद लिए, जो सामान खरीद चुके हैं उन्हें अगर आप लोग तोड़ फोड़ करते हैं तो इसका नुकसान तो आप ही उठाएंगे ना। अब आगे से मत खरीदिए, ऐसा कर सकते हैं आप।
29 मार्च अठारह किस देशभक्त सैनिक को विद्रोह के आरोप में बैरकपुर में फांसी की सजा दी गई थी? मंगल पांडे को। All India Trade Union Congress की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1920 में। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का नेतृत्व करने के लिए चुने गए प्रथम भारतीय थे एम एन राय। भारतीय सेवक समाज की स्थापना किसने और कब की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस वर्ष स्थानांतरित हुई थी? 1911 में ये इसकी घोषणा हुई थी और 1912 में हुई थी लगभग। किस गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में भाग लिया था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। किसने कहा था महात्मा गांधी अहिंसात्मक क्रांति के सौम्य पैगंबर हैं? तो लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियर ने। सामाजिक धार्मिक संगठन तत्वबोधिनी सभा का प्रारंभ किसने किया था? देवेंद्र नाथ टैगोर ने। भारत में प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? डी के कार्वे ने 1916 में। भारत की प्रथम राष्ट्रीय समाचार एजेंसी कौन थी? The Free Press of India. Bharat की शैक्षणिक नीति में फिल्टरेशन सिद्धांत के प्रतिपादक थे मैकाले। उपनिवेशक भारत के आर्थिक इतिहास को चार चरणों, व्यापारिक पूंजीवाद, मुक्त व्यापार पूंजीवाद, औद्योगिक पूंजीवाद और वित्तीय पूंजीवाद में किसने विभाजित किया था? आर सी दत्त ने। वह कौन से राष्ट्रवादी थे जो योजनात्मक आर्थिक विकास के आधार पर राष्ट्र निर्माण के पक्षधर थे? वह एक इंजीनियर भी थे। तो ये थे एम विश्व एम विश्वेश्वरैया, ठीक है। मानव के लिए एक धर्म, एक जाति और एक परमेश्वर का नारा किसने दिया था? श्री नारायण गुरु ने। अठारह के विद्रोह के संबंध में किसने यह विचार व्यक्त किया था कि मेरठ का विद्रोह गर्मी की आंधी की भांति अचानक और अल्पकालिक था? ये था एस एन सेन ने कहा था। भारत छोड़ो प्रस्ताव का लेखक कौन थे? Jawaharlal Nehru. The history of the Indian National Congress के लेखक doctor P T P doctor P Pattabhi Sitaramayya. Bengal विभाजन के विरोध में कौन सा आंदोलन हुआ था? स्वदेशी आंदोलन। मुस्लिम, मुस्लिमों ने अलग राज्य पाकिस्तान के लिए सर्वप्रथम आवाज कब उठाई? 1930 के अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन में। जून 1922 में गठित सविनय अवज्ञा आंदोलन जांच समिति के अध्यक्ष कौन थे? हाकिम अजमल खां। मेरी नीति सबसे जब से भारत में आया हूं कांग्रेस के नप, को नपुंसक बना रही है, यह किसका कहना था? लॉर्ड कर्जन का। चक्कर लगाने वाले वाली देशभक्ति शब्दावली का प्रयोग किसके लिए हुआ था? कांग्रेस पार्टी के लिए। साइमन कमीशन के विरुद्ध विरोध प्रदर्शन के दौरान लाला लाजपत राय गंभीर चोटें आई थी उन्हें, और जिसके परिणाम स्वरूप आपने देखा कि उनकी आगे चल के मौत हो जाती है। यह घटना कहाँ घटी थी? लाहौर में। प्रथम गोलमेज के गोलमेज सम्मेलन के संबंध में किसने कहा था कि सम्मेलन में भारत को दो कड़वी गोलियां रक्षोपाय और तथा संघ प्रदान की जिन्हें खाद बनाने के लिए उत्तरदायित्व शक्कर में लपेट दिया गया? तो ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था।
किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल की थी? तो याद रखिए अहमदाबाद हड़ताल में 1918 में। किस पेशवा को इतिहास में नाना साहब के नाम से जानते हैं? बालाजी बाजीराव को। कांग्रेस से पूर्व सर्वाधिक महत्वपूर्ण संगठन कलकत्ता का इंडियन एसोसिएशन था और इसकी स्थापना एस एन बनर्जी और आनंद मोहन बोस ने कब की थी? 1876 में। ठीक है, 1885 में आप देखते हैं ये आ जाता है फिर आपका कांग्रेस। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किनकी गिरफ्तारी के विरोध में काफी संख्या में निहत्थे लोग अमृतसर के जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को इकट्ठे हुए थे? तो याद रखिए डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सतपाल मलिक। याद रखिए 13 अप्रैल 1919 को हुआ था जलियांवाला हत्याकांड। 1906 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी के अध्यक्षीय भाषण को उनके स्थान पर किसने पढ़ा था? गोपाल कृष्ण गोखले साहब ने। बारदौली सत्याग्रह के दौरान बंबई प्रेसिडेंसी का गवर्नर कौन था? Leslie Wilson. भारतीय मुसलमानों में अलीगढ़ आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? भारतीय मुसलमानों में सामाजिक आर्थिक सामाजिक धार्मिक सुधार। All India trade union Congress के बंबई के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? लाला लाजपत राय ने। किसने सुभाष चंद्र बोस को भारतीय देश की भक्ति का ज्वलंत तलवार संबोधित किया था? सरोजिनी नायडू ने। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में all India Indian India trade union Congress क्यों विभाजित हुआ था और जिसमें एम एन एन एम जोशी को all India trade union federation बनाने की आवश्यकता पड़ी थी, क्योंकि संगठन को अंतर्राष्ट्रीय साम्यवादी आंदोलन के कारण। ठीक है, किसके सुझाव पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया था? लॉर्ड इरविन के सुझाव पर। महात्मा गांधी के विषय में किस व्यक्ति ने यह विचार दिया था कि आगामी पीढ़ियां शायद ही विश्वास करें कि ऐसा रक्त मांस का मानव कभी पृथ्वी पर अवतरित हुआ था, जिसने आप देखिए डंडे की डंडा हाथ में लिए हुए आज़ादी दिला दी और जिसका उपयोग भी नहीं करना पड़ा? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कब और कहाँ हुआ था? 11 अप्रैल 1936 को लखनऊ में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम प्रथम सचिव कौन था? ए ओ ह्यूम। बम का दर्शन किस सिद्धांत स्वतंत्रता सेनानी लिखा था? भगवती चरण वोहरा ने। मैं जिस पीढ़ी में उत्पन्न हुआ हूँ वह पीढ़ी पश्चिम के केवल हिटलर अथवा स्टालिन की ही पीढ़ी नहीं थी, अपितु भारत में गांधी की पीढ़ी भी थी। हम कुछ निश्चयपूर्वक यह भविष्यवाणी कर सकते हैं कि मानव इतिहास पर गांधी के प्रभाव हिटलर और स्टालिन के प्रभाव से अधिक चिरस्थायी होगा। यह कथन किसका था? अर्नोल्ड अर्न अर्नोल्ड टोइन टोइनबी का। ठीक है, और याद रखिए आप भी जानते हैं सत्य की जीत होती है, टाइम लगता है, लेकिन उस सत्य को बहुत लंबे समय तक याद रखा जाता है। समझ रहे हैं? तो गांधी जी को, गांधी जी थे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस अधिवेशन में स्वदेशी के प्रस्ताव को अपनाया था? बनारस अधिवेशन 1905। बाल गंगाधर तिलक का समाचार पत्र मराठा किस भाषा में था? अंग्रेजी। बर्लिन पहुंचने के लिए सुभाष चंद्र बोस ने काबुल में किस नाम से पासपोर्ट प्राप्त किया था? ऑरलैंडो मेसोटा। अब आप देखिए कि मैंने गांधी जी की थोड़ी तारीफ कर दी तो आप ऐसा मत समझिए कि मैं और लोगों को नकारता हूँ, बिल्कुल नहीं। मैं तो सबको चाहता हूँ कि सभी की आज़ादी में योगदान रहा है, ठीक है। और मुझे लगता है कि अगर हम गांधी की तारीफ करते हैं और सुभाष चंद्र बोस या बाकी लोगों की अगर कुछ भी उनके बारे में उल्टा सीधा कहते हैं तो मुझे लगता है कि गांधी इसमें खुशी नहीं मनाएंगे, ठीक है। सब बराबर हैं अपने लिए, ठीक है। सबकी बदौलत आज हम लोग आज़ाद हैं और उनका हमें शुक्रिया करना चाहिए। हम लोग नेता तो है नहीं कि आप लोग समझ रहे हैं, रोटी उनके लिए सेकना है, गांधी को गाली देकर, कोई भगत सिंह को गाली देकर, कोई किसी को गाली देकर, ठीक है। क्रांतिकारियों के लिए एक गुप्त समाज अभिनव भारत का गठन किसने किया था? बी डी सावरकर ने। हम या तो भारत को आज़ाद करेंगे या इस प्रयास में अपनी जान दे देंगे, यह नारा किसका था? महात्मा गांधी का। 1906 में बंबई में the first class mission society of India की स्थापना किसने की थी? बी आर शिंदे ने। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीन संग्राम का संग्राम का सरकारी इतिहासकार कौन था? तो एस एन सेन। असहयोग आंदोलन प्रस्ताव के लेखक थे चितरंजन दास। यह एक डूबते हुए Bank पर अग्रिम तिथि का चेक है। क्रिप्स प्रस्ताव के संदर्भ में एक किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। किस सामाजिक धार्मिक आंदोलन में भारत भारतीयों के लिए का, का नारा लगा था? आर्य समाज में। गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के वक्त जनसाधारण को करो या मरो का नारा दिया था। उन्हें गिरफ्तार कर किस जेल में रखा गया था उस समय? आगा खां पैलेस में। ब्रिटिश में स्थापित सबसे पुरानी क्रांतिकारी संस्था इंडिया होम रूल सोसाइटी की स्थापना 1905 में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने कहाँ की थी? लंदन में। बारदौली किसान आंदोलन वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में अपनी सफल परिणति तक पहुंचा और इस सत्याग्रह के समय वहां की महिलाओं की ओर से गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को कौन सी उपाधि दी थी? याद रखिए सरदार की। ये कई बार क्वेश्चन पूछ, पूछा जा चुका है। असहयोग आंदोलन में विदेशी कपड़ों का बहिष्कार सर्वाधिक सफल रहा था। गांधी जी ने लोगों को कौन सा कपड़ा पहनने की सलाह दी थी? खादी। और आप समझिए कि उस समय भली आप समझ सकते हैं कि सफल रहा था। आज हम लोग देखिए किसी का अगर बायकॉट करते हैं किसी प्रोडक्ट को तो सफल नहीं होता है, क्योंकि हम उस समय ज़्यादा किसी पर निर्भर नहीं थे। अब आप सोचिए हम लोग की आधे से सत्तर परसेंट तक हम लोग चाइना के ऊपर डिपेंड हैं, कहाँ तक हम लोग कटौती करेंगे? या तो हमारे लोगों को दूसरा ऑप्शन उपलब्ध करवा दीजिए। अब आप सोचिए कि चार फोन में से आपको तीन चाइनीज कंपनी के देखने को मिलेंगे, कहाँ तक कैसे बंद होगा? ठीक है, तो उस समय की बात अलग थी। भारत छोड़ो आंदोलन स्वतंत्रता संघर्ष का प्रथम आंदोलन था।
जो नेतृत्व विहीनता की स्थिति में चलता रहा। इस आंदोलन को हम और किस नाम से जानते हैं? अगस्त क्रांति। अगस्त क्रांति। भारत छोड़ो आंदोलन को आप लोग किस नाम से जानते हैं? एक नाम अगस्त क्रांति। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन में को, को सरकार ने सभी प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया। उन्होंने इस कार्य का किस ऑपरेशन की संज्ञा दी थी? ऑपरेशन जीरो आवर। याद रखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के समय नेताओं को गिरफ्तार इसी ऑपरेशन के तहत किया गया था, ऑपरेशन जीरो आवर। अठारह सौ सत्तावन में राष्ट्रीय विद्रोह के समय बिहार में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? कुंवर कुंवर सिंह साहब ने। उन्नीस सौ उनतालीस में इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किसकी सहायता से ग्वालियर पर अधिकार किया था? तात्या टोपे की सहायता से। अब आप लोग यहीं देख लीजिए, उस समय गांधी को आप समझिए कि इन्हें महात्मा, माफ करिए, रानी लक्ष्मीबाई को भले ही आप लोग देशद्रोही कह रहे हो, अंग्रेज कुछ भी चिल्ला रहे हो, लेकिन आज हम लोग उन्हें की पूजा करते हैं और सिंधिया को किस तरह से हम लोग निकारते हैं, सिंधिया घराने को आप भी जानते हैं। तो देखिए उस समय वो सच के लिए लड़ रही थी और सिंधिया अपना राज बचाने के लिए एक तरह से पाली बदल रहे थे। सब अभी भी आप देखते हैं सिंधिया को झेलना पड़ता है। आपने देखा होगा कांग्रेस जब कमलनाथ की सरकार गिरी उसके बाद कितने कितने भद्दे कमेंट किए गए। और देखिए आपके ऊपर जब कीचड़ लगा हुआ है तो आप उसके कितना साफ करेंगे। सविनय अवज्ञा आंदोलन किस घटना से प्रारंभ की गई? नमक कानून तोड़ने की घटना से। गांधी इरविन समझौते की आलोचना का प्रमुख प्रमुख कारण था देशभक्तों को फांसी से मुक्ति का अभाव। विधवा विवाह मंडल की स्थापना की थी महादेव गोविंद रानाडे ने। कोल्हापुर में महा, के महाराज छत्रपति शाहू ने बी आर अंबेडकर को किसके प्रकाशन के लिए प्रोत्साहित किया था? बहिष्कृत भारत के प्रकाशन के लिए। बंगाल विभाजन दिवस 16 अक्टूबर 1905 को किस रूप में मनाने का सुझाव रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था? रक्षाबंधन के रूप में। किसने कहा था कि मेरे बंधुओं यह मत भूलो कि निचले वर्ग के लोग गरीब, अशिक्षित, मोची, सफाई करने वाले तुम्हारे ही हाड़मास के हैं, तुम्हारे बंधु हैं, यानी कि भाई हैं। स्वामी विवेकानंद ने। स्वदेशी आंदोलन क्यों प्रारंभ किया गया था? बंगाल विभाजन के विरोध स्वरूप स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। दांडी मार्च किस स्थान से प्रारंभ हुआ था? 1930 में गुजरात में स्थित जो साबरमती आश्रम था यहाँ से शुरू हुआ था। भारत में पहली बार कब एवं कहाँ कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता की घोषणा की गई थी? लाहौर में 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। पूना पैक्ट किसके मध्य और कब हुआ था? 1932 में हुआ था, महात्मा गांधी और B R Bhimrao Ambedkar. Cabinet mission Bharat क्यों भेजा गया था? भारत की सत्ता हस्तांतरण का मार्ग खोजने के लिए। काकोरी कांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे? अशफाक उल्लाह खान और रोशन लाल, इन दोनों को याद रखिए नाम को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित संग्राम की संज्ञा किसने दी थी? वी डी सावरकर ने। अठारह सौ अठारह सौ नवासी में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? William Wedderburn. New Lamb Lamb for Old नामक लेखों की श्रृंखला में उदारवादी राजनीति की जमकर आलोचना की गई थी। इसके लेखक कौन थे? अरविंद घोष। कांग्रेस का सुब्रत विभाजन किस वर्ष हुआ था? 1907 में। 1905 में किया गया बंगाल का विभाजन कब और किस अवसर पर समाप्त घोषित किया गया था? 1911 में दिल्ली दरबार के आयोजन के समय। 11 मई अठारह को मेरठ के सिपाहियों ने दिल्ली की ओर कूच किया कूच किया, यानी कि प्रारंभ किया। विद्रोह का नेतृत्व करने के लिए किस से अनुरोध किया गया था? बहादुर शाह जफर द्वारा, बहादुर शाह द्वितीय से। बायकॉम सत्याग्रह किस राज्य में चला था? केरल में। All India Trade Union Congress के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय। किस कांग्रेस ने अपना नाम, किस अंग्रेज ने अपना नाम बदलकर भारतीय मजदूर ट्रेड यूनियन के साथ दिया और मजदूरों को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तो ये थे जॉर्ज एलिसन। कांग्रेस अधिवेशन में यह किसने कहा था कि यदि हम लॉर्ड कर्जन के शासन की उपमा इतिहास में तलाश करना चाहते हैं तो हमें देश के इतिहास में औरंगजेब के शासनकाल की ओर जाना पड़ेगा। तो ये गोपाल कृष्ण गोखले साहब ने कहा था। कांग्रेस धराशायी होने के लिए लड़खड़ा रही है और मैं भारत में मैं जब तक हूँ तब तक मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा यह है कि मैं उसे के शांतिपूर्वक डेथ में सहायता दूं। यह किसने कहा था? लॉर्ड कर्जन ने। एक कथन कई बार पूछ लेता है आपका। कांग्रेस के किस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और कर्तव्य प्रस्ताव पारित हुए थे? कराची अधिवेशन 1931 की बात है, सरदार पटेल की अध्यक्षता में। भगत जवाहर मल किस आंदोलन के सूत्रधार थे? कूका आंदोलन। नील दर्पण के लेखक दीनबंधु मित्र। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के दौरान रेड शर्ट के नाम से भी पहचाने जाने वाले खुदाई खिदमतगारों ने किन दो प्रमुख बातों का आह्वान किया था? पठान क्षेत्रीय राष्ट्रवादी एकता का और उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष का। सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग किस संस्था ने की थी? द डेक्कन एसोसिएशन ने। एनी बेसेंट द्वारा प्रारंभ किए गए होम रूल आंदोलन के अतिरिक्त किसने एक दूसरा होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया था? बाल गंगाधर तिलक ने। पाथ वे टू पाकिस्तान किसकी कृति थी? चौधरी खलीकुज्जमा खान की। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था? अहमदाबाद मिल आंदोलन के दौरान अठारह सौ माफ करिए उन्नीस सौ अठारह में। ब्रिटिश सरकार ने भारत विभाजन की योजना की घोषणा कब की थी? 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस। थियोसोफिकल सोसाइटी का अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय अठारह सौ बयासी में कहाँ बनाया गया था? अड़ियार में। मद्य निषेध किस आंदोलन का प्रमुख मुद्दा था? सविनय अवज्ञा।
नेहरू रिपोर्ट का संबंध पंडित मोतीलाल नेहरू से था, ना कि जवाहरलाल नेहरू से। दक्षिण भारतीय दक्षिण भारतीय उदारवादी संघ की स्थापना किसने की थी? पीसी प्रयाग राय ने और टी एम नेयर ने। अंग्रेजों ने पेशवा नाना साहब की पेंशन क्या कहकर बंद कर दी थी? वह बाजीराव के पुत्र न होने से पेंशन पद के हकदार नहीं है। कांग्रेस के जिस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की गई थी, इसके अध्यक्ष कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। हंटर आयोग की नियुक्ति किस घटना से संबंधित थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड से। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस किस दिन प्रभावी हुआ था? 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? चंद्रशेखर आजाद ने। जयप्रकाश नारायण किस राजनीतिक दल से संबंधित थे? कांग्रेस समाजवादी दल, कांग्रेस कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी से। बाल गंगाधर तिलक को लोकमान की उपाधि दी गई थी होम रूल आंदोलन के दौरान। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे sir Syed Ahmad Khan. Home rule आंदोलन का मुख्य ध्येय क्या था? भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के अंदर स्वशासन प्राप्त करना। महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने वाले दो प्रमुख नेता कौन से थे? एक तो राजेंद्र प्रसाद, एक Anugrah Narayan Sinha. National liberation of India किस कारण अस्तित्व में आई थी? कांग्रेस में नरमपंथी और उग्रवादी उग्रपंथियों में मतभेद के कारण। किन दो कांग्रेस अध्यक्षों को गांधी जी के अनुयायी को अनुयायियों के विरोध और असहयोग के कारण पदत्याग करना पड़ा था? एक तो आपके चितरंजन दास थे और दूसरे सुभाष चंद्र बोस। आप सोचिए कि उस समय आप सोचिए कि गांधी जी के लिए खुश करने के लिए कि आप कांग्रेस के अध्यक्ष पद से भी इस्तीफा दे देते थे कि जब गांधी जी एक तरह से सहमत नहीं है तो उस समय खुशी क्या, आप समझ रहे हैं? वो समय था कि मतलब आप सोचिए कि कोई सब एक दूसरे को चाहते थे, उनकी विचारधारा अलग हो सकती थी लेकिन आपसी रिश्ते बड़े अच्छे हुआ करते थे। इसीलिए आप सभी जानते हैं कि जब पहली मंत्रिमंडल बनती है पंडित जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में, तो उसमें आप देखते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को स्थान दिया जाता है, भीमराव अंबेडकर साहब को स्थान दिया जाता है। जबकि आप अच्छे से जानते हैं कि इन तीनों के विचार आप देखेंगे अलग-अलग हुआ करते थे, विचारधारा अलग थी फिर भी दिया गया, क्योंकि आप देखते हैं कि मंत्री, कानून मंत्री कानून के क्षेत्र में सबसे अच्छी पकड़ कौन रखता था? भीमराव अंबेडकर। वहीं आप लोग देखेंगे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, अगर देश को एक करना था तो सरदार वल्लभ भाई पटेल से अच्छा कोई नहीं हो सकता था गृह मंत्री। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन सा मिशन भारत आया था? तो ये था कैबिनेट मिशन। किसके शासनकाल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाया गया था और उसके एक लाख बीस हजार से अधिक सदस्यों को गिरफ्तार किया गया था? तो लॉर्ड विलिंगडन के शासनकाल में। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान अप्रैल 1906 में युगांतर नामक साप्ताहिक का प्रारंभ किसने किया था? बारीन्द्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान ज्यूरिख स्थित इंटरनेशनल फ्री इंडिया कमेटी का अध्यक्ष कौन था और जिसके बाद इंडियन नेशनल पार्टी का प्रारंभ किया गया था? तो ये थे चंपकरा चंपक रामन पिल्ले। किस आंदोलन से अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजी रेजिस्टेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित थी? स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन से। द्वितीय गोलमेज कॉन्फ्रेंस में यानी कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि कौन थे? महात्मा गांधी। आम जनता के लिए जीवन यापन और कार्य की बेहतर स्थितियां उपलब्ध कराने के लिए सन 1911 में सोशल सर्विस लीग की स्थापना किसने की थी? नारायण मल्हार जोशी ने। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान किसने दी इंडियन सोशल सोशियोलिस्ट नामक पत्रिका प्रारंभ की थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। भारत विभाजन के संदर्भ में उत्तर पश्चिमी सीमांत प्रांत के राजनीतिक स्वरूप के विषय में खान अब्दुल गफ्फार खान ने क्या घोषणा की थी? उत्तर पश्चिम में पश्चिमी सीमांत प्रांत ना तो भारत के साथ सम्मिलित होगा और ना ही पाकिस्तान के साथ, वरन एक स्वतंत्र प्रभुता संपन्न पख्तूनिस्तान राज्य बनेगा। देखिए उस समय सबकी अपनी अपनी ख्वाहिशें थी कि हमारा एक देश हो, लेकिन आप जानते हैं कहाँ तक संभव था। अक्टूबर 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने आरजी हुकूमत ए हिंद की स्थापना कहाँ की थी? सिंगापुर में। किस एक कांग्रेस अधिवेशन में मूलभूत अधिकारों और आर्थिक नीति पर प्रस्ताव पारित किया गया था? कराची अधिवेशन 1930 में। अठारह में इंडियन एसोसिएशन की स्थापना से कौन संबंधित था? आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई? अट्ठाईस अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी। जो आज आप लोग कांग्रेस देख रहे हैं, इसमें और उस समय की कांग्रेस में जमीन आसमान का फर्क था। अब तो आप देख रहे हैं क्या हालत हो रही है। थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना 1875 में किसने की थी? मैडम ब्लैक ब्लेवेट्स्की कर्नल और कर्नल ऑलकॉट ने। Arctic home in the Vedas नामक ग्रंथ की की रचना थी लोकमान्य गंगाधर तिलक की। सविनय अवज्ञा आंदोलन किसके नेतृत्व में चलाया गया था? महात्मा गांधी के। कांग्रेस के किस अधिवेशन में भूमि संबंधी तेरह बिंदु कार्यक्रम अपनाया गया था? फैजपुर अधिवेशन 1936 में। महात्मा गांधी ने किसकी डेथ पर यानी कि मौत पर कहा था कि भारतीय सौरमंडल से एक सितारा डूब गया? तो लाल लाजपत राय की मृत्यु के बाद। स्वाधीनता हमारा लक्ष्य और हिंदुत्व ही हमारा आकांक्षा पूरी कर सकता है, यह कथन किसका था? अरविंद घोष का। कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्र मेला कहकर किसने कांग्रेस की आलोचना की थी? लाला लाजपत राय ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन पर वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस को कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया था। वह त्रिपुरी कहाँ था? जबलपुर में, एमपी में आप देखते हैं। लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की थी? श्यामजी कृष्ण वर्मा ने, 1905 की बात है। भारत विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी थी?
तो पंजाब ने। भारत विभाजन के समय ब्रिटिश भारत के एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं अस्तित्व के लिए एक योजना रखी थी, ये पंजाब था आपका। किसका कथन है कि एक देश के लिए स्वराज परम आवश्यक है और सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते हैं? लाला लाजपत राय ने कहा था। चंद्रशेखर आजाद का जन्म कहाँ हुआ था? उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा कहाँ ली थी? तो याद रखिए बदरका उन्नाव उत्तर प्रदेश में इनका हुआ था और झाबुआ मध्य प्रदेश में इनका इन्होंने शिक्षा ली थी। किस समाज सुधारक के प्रयत्नों के फलस्वरूप अठारह सौ इक्यानवे में सम्मति से आयु अधिनियम पास हुआ, जिसमें बारह वर्ष से कम आयु की कन्याओं के विवाह पर रोक लगा दी गई थी? पारसी सुधारक बी एम मालाबारी के नेतृत्व में। एक तरह से आप सोचिए कि पहले बहुत छोटी उम्र में शादी कर दी जाती थी। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह कौन सा किया था? चंपारण। भारतीय विभाजन के सिद्धांत को सर्वप्रथम किस नेता ने स्वीकार किया था? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी ने। और आप समझिए कि चंपारण के बाद ही गांधी जी चर्चा में आते हैं भारत में, उससे पहले कौन जानता था उन्हें? प्रेस पर सभी प्रतिबंध किसके समय समाप्त किए गए? चार्ल्स मैटकॉक कॉप के समय में। स्वर्ण हिंदुओं की फीसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। गांधी जी ने भारत में प्रथम उपवास किस घटना के संबंध में रखा था? अहमदाबाद की मिल मिल मजदूरों के समर्थन में हड़ताल के रूप में। असहयोग आंदोलन के दौरान में अलीगढ़ में किस राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान को स्थापित किया गया था? जामिया मिलिया इस्लामिया। पूर्ण स्वराज दिवस का सर्वप्रथम कब मनाया गया था? तो 26 जनवरी 1930 को। इसलिए आप जानते हैं कि 26 जनवरी को ही पूरी, पूरी तरह से आपका संविधान लागू किया गया था। ये तारीख इसीलिए चुनी गई थी। किस स्वतंत्रता सेनानी को 1908 में अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई थी? खुदीराम बोस ने। आप सोचिए कि छोटी छोटी सी उम्र में लोगों ने अपनी जान दे दी देश को आज़ाद करवाने के लिए। और आज देखिए हम लोग ऐसे हम लोग खुश मनाते हैं कि हमने इसके लिए कुछ ही नहीं पाया है। हम लोग देश को बर्बाद होते देख रहे हैं, देखते रहिएगा, कोई बोलने वाला भी नहीं है। मुझे लगता है कभी-कभी सोचता हूँ कि वो लोग अगर उनकी अंतरात्मा होगी, आत्मा ऐसा माना जाता है, तो क्या सोचते होंगे कि किन लोगों के लिए हमने मतलब अपनी जान दी। आज तो अब देखिए कि परिवार ये वो इसी में डूबा हुआ है आदमी, देश के बारे में सोचने के लिए किसी के पास टाइम ही नहीं है। खैर छोड़िए, अब क्या कर सकते हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस भारतीय ने वायसराय की कार्य परिषद से त्यागपत्र दिया था? तो ये थे सर शंकरन नायर ने। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? वैलेंटाइन शिरोल ने। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? जब बंगाल विभाजन हुआ विरोध में प्रारंभ आंदोलन के समय, ठीक है। रॉलेट एक्ट का उद्देश्य क्या था? मुकदमा चलाए बिना किसी भी व्यक्ति को नजरबंद करना, इसीलिए इसे काला कानून भी किया गया था, यानी कि किसी को भी उठा के जेल में डाल दीजिए आप लोग और कुछ बताए भी नहीं कि किस कारण गिरफ्तार किया गया।
किस योजना के अंतर्गत ब्रिटिश सरकार ने भारत छोड़ो और भारत के विभाजन की घोषणा की थी? तो लॉर्ड माउंटबेटन योजना के अंतर्गत। सन 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण क्या था? बंगाल के राष्ट्रीय आंदोलन को विघटित करना और हिंदू मुस्लिम में बांट देना। अहमदिया आंदोलन का प्रारंभ कहाँ से हुआ? पंजाब से। कभी-कभी तो लगता है कि इनका, आज के नेताओं का हमारे डीएनए वही अंग्रेजों वाला है, सोच वही वाली है कि किस तरह से क्या लूटना है, क्या किस तरह से घोटाले करना है और किस तरह से समाज को, धर्म को बांटना है, यही करते रहते हैं। चौरी चौरा कांड कौन सा आंदोलन समाप्त हो गया? असहयोग आंदोलन। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन को की किस एकमात्र बैठक में भाग लिया था? तो दूसरी बैठक में कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने लिया था। अठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में किसकी, किस बाहरी ताकत ने अंग्रेजों की मदद की थी? नेपाल ने। अलीपुर केस में सरकारी गवाह कौन बन गए थे? नरेंद्र घोष। किस आंदोलन में कृषक एवं छात्रों ने एक साथ भाग लिया था? भारत छोड़ो आंदोलन। डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस की रचना किसने की थी? अरविंद घोष ने। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान भारतीय राजनीति का शांतिकाल किस अवधि को कहते हैं? प्रथम विश्व युद्ध काल को। All India depressed classes association नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? बी आर अंबेडकर साहब ने। जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध बॉम्बे घोषणा पत्र बॉम्बे 21 पर किस प्रमुख पूंजीपति के हस्ताक्षर नहीं थे? घनश्याम दास बिरला के। नील दर्पण से ने नील उत्पादन किसानों के उत्पीड़न का चित्रण किया था, यह एक नाटक था। आनंद मठ उपन्यास जिसमें प्रसिद्ध वंदे मातरम गीत की रचना किसने की थी? बाकी बंकिम चंद्र चटर्जी ने। भारत सेवक समाज की स्थापना कब और किसने की थी? 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने। अगर आप लोग इतिहास पढ़ते हैं अंग्रेजों के आने के बाद, मतलब आने के समय से लेकर जाने तक, तो आप देखिए कि हर किसी का शोषण हो रहा था, बस शोषण करने का जरिया बदला हुआ था। समझ रहे हैं आप लोग? आज भी वही आप लोग देखेंगे कि हर कोई पिस रहा है, बस कोई किसी भी तरीके से, कोई किसी तरीके से, सब अपने अपने में लगे हुए हैं। राजा राम मोहन राय ने किस प्रथा के विरोध में कानून बनवाया था? तो सती प्रथा के विरोध में। भारत में उग्र राष्ट्रीयता की जन्मदाता और निर्भरता से राष्ट्र की वेदना को प्रकट करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई थी? 1909 के अधिनियम द्वारा। किसने कांग्रेस को जनता की अत्यंत अल्पमत का प्रतिनिधित्व कहा था? लॉर्ड डफरिन ने। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ सत्तानवे में किस आधार पर मुकदमा चलाया गया था? राजद्रोह के आरोप में। सरकार से घृणा उसकी अवमानना करने का कारण। देखिए आप लोग आज भी देख रहे हैं कि अगर आप सरकार के खिलाफ बोलते हैं तो राजद्रोह का मुकदमा चल जाता है।
कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया था? उन्नीस सौ उनतालीस। और एक दिलचस्प और बात बताता हूँ, और जो नियम कानून है ये अंग्रेजों की ही देन है, वही हम लोग आज भी उपयोग कर रहे हैं, समझ रहे हैं। अंग्रेजों ने तो अपना राज स्थापित करने के लिए इसका उपयोग, इस कानून का उपयोग किया था, लेकिन हम लोग भी आज भी उसी कानून को लिए हुए हैं। नमक सत्याग्रह एवं दांडी यात्रा पर सरकार की तत्कालीन प्रक्रिया थी कांग्रेस पर प्रतिबंध लगाना। किस आंदोलन से अरविंद घोष द्वारा लिखित डॉक्ट्रिन ऑफ पैसिव रेजिस्टेंस नामक लेख श्रृंखला संबंधित थी? स्वदेशी एवं बहिष्कार आंदोलन से। इंडियन ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में प्रथम अध्यक्ष कौन थे? लाला लाजपत राय। किस अंग्रेजी शासन विरोधी नेता को जनता में भय फैलाने हेतु उसकी मृत्यु हो जाने के बाद भी सार्वजनिक रूप से फांसी दी गई थी? दीवान वेलुथम्पी। आप समझिए कि डेथ होने के बाद भी उसे फांसी पर चटका मतलब लटकाया गया था। इतना मतलब आप भयानक समझ सकते हैं। 1909 में इंडियन काउंसिल एक्ट का अन्य नाम क्या था? मार्ले मिंटो सुधार। महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था? 1932 में। 1912 में समाचार पत्र अल हिलाल किसने प्रारंभ किया था? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। भारत सरकार की के किस अधिनियम के अंतर्गत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था की गई थी? भारत सरकार अधिनियम 1909 के। अंग्रेजों ने कोई भी कदम उठाया है बांटने के लिए, सीधा सा फूट डालो राज करो। अठारह सौ सत्तावन की गदर के पश्चात इलाहाबाद दरबार में यह घोषणा किसने की थी कि भारत सरकार अब ग्रेट ब्रिटेन के सम्राट से सम्राट ने अधिकृत कर ली है? लॉर्ड कैनिंग ने। दांडी मार्च किस आंदोलन के अंतर्गत आयोजित की गई थी? सविनय अवज्ञा आंदोलन के अंतर्गत। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के ठीक पहले भारत का गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड माउंटबेटन। देखिए अंग्रेज की अगर बात करें तो लॉर्ड माउंटबेटन अंतिम था, लेकिन भारतीय की अगर बात करें तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी इनके बाद खत्म हो जाता है। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक ने। बंगाल विभाजन को, को किसने निरस्त किया था? लॉर्ड हार्डिंग्स ने। आधुनिक इतिहासकारों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम युद्ध कहा था? बी डी सावरकर ने। स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित कामरेड समाचार पत्र किसने निकाला था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। दलित वर्ग का सामाजिक न्याय दिलाने के उद्देश्य से जस्टिस आंदोलन उन्नीस सौ पंद्रह सोलह ईस्वी में कहाँ से प्रारंभ हुआ था? मद्रास, जो अब चेन्नई में पड़ता है। द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? अशोक मेहता। अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह की नेतृत्व किसने किया था? लियाकत अली ने। महारानी विक्टोरिया की घोषणा को इलाहाबाद दरबार में किसने पढ़ा था? लॉर्ड कैनिंग ने। संविधान सभा के विचार विमर्श में भाग नहीं लिया था मुस्लिम लीग और देसी राज्यों ने। भारत विभाजन के लिए 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को बनाई गई थी माउंटबेटन योजना। सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्ष चुने जाने के बाद इस्तीफा दे दिया था?
जिसके परिणामस्वरूप डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। ये था त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उन्नीस उनतालीस का। महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अयोग्य आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? साइमन कमीशन के बाद। रोहेलखंड में रोहेला नेता कौन था जिसने ब्रिटिश शासन को चुनौती दी थी? अजीमुल्ला। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह में कहाँ आयोजित दरबार में भारत में क्राउन की शासन की घोषणा की थी? इलाहाबाद में आयोजित दरबार में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वायसराय के शासनकाल में हुई थी? लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में। भारतीय असंतोष का जनक किसे कहा गया था? बाल गंगाधर तिलक। चटगांव आर्म्स डकैती किससे सम, इससे कौन जुड़ा था? सूर सेन के नेतृत्व में हुआ था। अठारह के विद्रोह का प्रथम आभास कहाँ हुआ था? बैरकपुर में। घोंगू पंत को किस लोकप्रिय नाम से जाना जाता है? नाना साहब के नाम से। चोरी चोरा कांड के कारण गांधी जी ने किस आंदोलन को वापस लिया था? असहयोग आंदोलन को। काकोरी रेल कांड कब हुआ था? 1925 में। विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। गदर पार्टी का गठन कहाँ हुआ था? सैन फ्रांसिस्को यूएसए में। किस भारतीय राजनेता ने कांग्रेस अधिवेशन में स्वशासन पर जोर डालने के लिए सर्वप्रथम स्वराज शब्द की प्रयोग किया था? दादा भाई नौरोजी ने। पंडित मदन मोहन मालवीय ने 1909 में कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? लीडर। किस क्रांतिकारी ने इंग्लैंड में क्रांतिकारी गतिविधियों के आरंभिक केंद्र के रूप में इंडियन होम रूल सोसाइटी की शुरुआत की थी? तो याद रखिए थे श्याम जी कृष्ण वर्मा। अगला क्वेश्चन है आपका, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के आवारणी अधिवेशन जो 1955 में हुआ था, समाज के सामाजिक ढांचे को औपचारिक रूप से स्वीकार किया गया और इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? यू एन ढेबर ने। याद रखिए आज़ादी के बाद की बात की जा रही है। किसके विरुद्ध महात्मा गांधी का सत्याग्रह के लिए आह्वान उनका अखिल भारतीय संघर्ष के नेतृत्व में का सर्वप्रथम प्रयास था? तो याद रखिए जो रॉलेट एक्ट था, जिसे आप लोग काले काला कानून भी कहा जाता था। मार्च 1925 में किस केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली का अध्यक्ष चुना गया था? तो ये थे विट्ठल भाई पटेल साहब। इनका नाम याद रखिए, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है। बुराई सोशलिज्म नामक पुस्तक किस स्वतंत्रता सेनानी ने लिखी थी? तो याद रखिए जयप्रकाश नारायण। और आपने देखा होगा कि जयप्रकाश नारायण ने इंदिरा गांधी को हराने में काफ़ी बड़ा योगदान दिया था, आप समझ रहे हैं। और जयप्रकाश नारायण के आंदोलन से ही कई बिहार में नेता उपजे थे एक तरह से। लालू यादव को ले लीजिए आप लोग, या फिर आप लोग नीतीश कुमार को ले लीजिए, सुशील मोदी, या फिर आपके जो चिराग पासवान के पिताजी थे उन्हें ले लीजिए आप लोग, जिन्हें मौसम वैज्ञानिक कहते थे आप लोग।
ठीक है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारत की महिला प्रतिनिधि के रूप में किसने भाग लिया था? सरोजिनी नायडू ने। 1936 में इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना किसने की थी? डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना की गई थी। इसका प्रथम अध्यक्ष कौन चुना गया था? तो याद रखिए स्वामी सहजानंद सरस्वती। याद रखिए लखनऊ की बात की जा रही है, ठीक है, 1936 की बात है। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस ने अपनी एक अलग समिति बनाई थी। इसके अध्यक्ष पंडित मदन मोहन मालवीय, पंडित मदन मोहन मालवीय। ये जो जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 की घटना थी इसके लिए, ठीक है। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 से प्रारंभ हुआ था और सर्वप्रथम किस स्थान से प्रारंभ हुआ था? पवनार से। बंबई नौसेना विद्रोहियों ने किसकी अपील पर समर्पण किया था? तो याद रखिए वल्लभ भाई पटेल की। भारत छोड़ो प्रस्ताव का कब वापस ले लिया गया था? 1944 में। जिस कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गान बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो याद रखिए मोहम्मद रहीम तुल्ला सयानी ने। एक कलकत्ता अधिवेशन था अठारह सौ छियानवे का। तो याद रखिए जो वंदे मातरम, ये भी कई बार पूछ लेता है कि पहली बार वंदे मातरम जो आपका गान है ये किस अधिवेशन में गाया गया था, किस साल के? तो अठारह सौ छियानवे का था, ये कलकत्ता का था, ठीक है। और इसकी रचना एक तरह से आप कह सकते हैं बंकिम चंद्र चटर्जी साहब ने की थी। इसके अध्यक्ष को भी आप लोग याद रखिए। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? तो बंगाल विभाजन की, जब बंगाल विभाजन होता है 1905 में तभी। मालाबार क्षेत्र में किसानों ने 1921 में कौन सा विद्रोह किया था? ये था मोपला विद्रोह। ये क्वेश्चंस भी कई परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। मुझे लगता है कि इसमें वही क्वेश्चन शामिल किए गए जो आपकी आपकी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण भी है। राष्ट्रवाद की शिक्षा को अंग्रेज ने, अंग्रेजों ने कब अपराध घोषित किया? अठारह सौ अंठानवे की बात है। तिलक ने यह घोषणा की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। ये कब की थी? 1916 में। अब आप सोचिए इसी पॉइंट में आपके दो तरह के क्वेश्चंस बन जाते हैं। एक तो यही पूछ लेता है कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसका नारा था? तो याद रखिए तिलक से संबंधित, तिलक का। निष्क्रिय विरोध के सिद्धांत के जनक कौन थे? अरविंद घोष। किसने कहा था कि मुस्लिम सुरक्षा मांगकर मूर्खता कर रहे हैं और तथा हिंदू उसे अस्वीकार कर उससे बड़ी मूर्खता कर रहे हैं? तो ये मौलाना अबुल कलाम आजाद ने, ठीक है। स्टार ऑफ इंडिया समाचार पत्र किस राजनीतिक पार्टी ने प्रकाशित किया था? इंडियन मुस्लिम लीग ने। कौन सा? स्टार ऑफ इंडिया समाचार पत्र।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिए व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिन्हें आप लोग वीसी बनर्जी भी कह देते हैं। गांधी जी के आंदोलनों को राजनीतिक फिरौती किस वायसराय ने कहा था? तो ये था लॉर्ड लिनलिथगो ने। अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह नेता कौन थे? खान बहादुर। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अध्यक्ष अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूल, यूले या यूल। दिल्ली में मुगल सम्राट की पत्नी ने अंग्रेजों को सूचना देकर विद्रोहियों की योजना असफल कर दी थी। उनका क्या नाम था? जीनत महल, यानी कि अंग्रेजों के साथ हो गई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का राज्य सचिव कौन था? लॉर्ड क्रॉस। कौन सा वायसराय अपनी अंडमान यात्रा के दौरान एक कैदी का शिकार हो गया था? तो याद रखिए लॉर्ड मेयो, लॉर्ड मेयो, जिसके समय आप देखते हैं कि पहली बार पूरे भारत में जनगणना की गई थी अठारह सौ बहत्तर में। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है। भारतीय प्रेस मुक्तिदाता किस किनको माना जाता है? सर चार्ल्स मेटकॉफ और लॉर्ड मैकाले को। बाल गंगाधर तिलक को फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किसने कहा था? वैलेंटाइन चिरोल ने। जिस कांग्रेस अधिवेशन में वंदे मातरम गान प्रथम बार बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था, इसकी अध्यक्षता पहले भी बता चुका हूं, रहीमतुल्ला सयानी ने की थी। कोलोनाइजेशन बिल के विरुद्ध सशक्त आंदोलन चलाने वाले किस भारतीय राजनेता को मांडले जेल में बंद किया गया था? तो लाला लाजपत राय को। क्रांतिकारी आंदोलन की पुस्तक बंदी जीवन के लेखक कौन थे? सचिंद्रनाथ सन्याल। विवेकानंद को आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने। प्रेस पर से सभी प्रतिबंध किसके समय में समाप्त किए गए थे? चार्ल्स मेटकॉफ के समय में। 1908 में कि, किस नेता को छह वर्ष का कारावास की सजा हुई थी? बाल गंगाधर तिलक को। एनी बेसेंट ने किस पत्र का प्रकाशन किया था? कॉमनवील का। कॉमनवील का प्रकाशन किसने किया था? एनी बेसेंट। और आप सभी जानते हैं कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी, ठीक है। हिंदू मुस्लिम एकता की राजदूत कह, राजदूत कहकर किसे संबोधित किया गया था? मोहम्मद अली जिन्ना। लेकिन आप जानते हैं कि अपनी राजनीतिक महत्वाकांक्षा के कारण आगे पाकिस्तान एक तरह से अलग देश बनाने के मूड में हो गए थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन कहाँ आयोजित किया गया था? मद्रास में। गदर पार्टी की स्थापना कहाँ की गई थी? सैन फ्रांसिस्को, अमेरिका में, USA. Mahatma Gandhi like fleeting phantom races dust not level, किसका ये कथन था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब का। किस मुस्लिम नेता ने भारत को विभाजन को टीचर्स एक्ट विश्वासघात का विश्वासघात का कार कहा था? तो याद रखिए खान अब्दुल गफ्फार खान ने। Out of sands of India I shall create a movement which would be larger than that of the Congress, यह कथन किसका था? तो याद रखिए महात्मा गांधी का। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारतीय स्वतंत्रता युद्ध के लेखक क्रमशः कौन कौन थे? अशोक मेहता और सावरकर, ठीक है। अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेतृत्वकर्ता कौन थे? बेगम हजरत महल। अवध की बात की जा रही है। All India depressed classes federation, इसकी स्थापना किसने की थी? तो याद रखिए बी आर अंबेडकर साहब ने 1920 की घटना है, ठीक है। लॉर्ड कर्जन का विवेकहीन कार्य क्या था जिसने उग्र राष्ट्रीयता को जन्म दिया था? तो याद रखिए 1905 के जो बंगाल विभाजन था इसे ही माना जाता है। और आप सभी को मालूम होना चाहिए कि लॉर्ड कर्जन के समय हुआ था ये विभाजन। 1907 के किस अधिवेशन में कांग्रेस के अंदर फूट पड़ गई और उग्रवादी और उदारवादी दल में पृथक हुआ था? ये सूरत का अधिवेशन था 1907 का। किस अधिनियम द्वारा मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था की गई थी? 1919, माफ करिए 1909 का अधिनियम। खिलाफत आंदोलन में गांधी जी को सहयोग देने वाले अली बंधु कौन थे? तो शौकत अली और मोहम्मद अली। मोहम्मद तिक में शामिल थे केटी तेलंग, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन बॉम्बे, इसे आप लोग बॉम्बे त्रिक भी कहते हैं, तैयब जी। कांग्रेस का सूरत विभाजन किस वर्ष हुआ? 1907 में। किस क्रांतिकारी ने क्रांतिकारी ने कैदियों के लिए अच्छी सुविधाओं की मांग करते हुए चौसठ दिनों के उपवास के पश्चात दम तोड़ दिया था? जतिन दास थे, ठीक है। स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू। और ये सरोजनी नायडू वही हैं जो आप देखते हैं कि आपके वो पहली मुस्लिम पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी कांग्रेस की, ठीक है, और उत्तर प्रदेश की थी ये पहली महिला राज्यपाल, ठीक है। वहाबी आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य क्या था? भारत में मुस्लिम सत्ता की पुनः स्थापना करना। भारतीय इतिहास में 26 अक्टूबर 1947 किस कारण एक प्रमुख तिथि मानी जाती है? महाराजी महाराजा हरि सिंह द्वारा अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर किए जाने के कारण। भारत और पाकिस्तान के बीच 1950 में नेहरू लियाकत पैक्ट पर हस्ताक्षर किस मुद्दे के समाधान के लिए किए गए? अल्पसंख्यकों के संरक्षण के लिए। अल्पसंख्यकों के संरक्षण के लिए। मासिक पत्रिका बंग दर्शन का बहरामपुर से 1872 में प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने।
ठीक है, ब्रिटिश सरकार के विषय में किसने कहा था कि आप नहीं अंदाज लगाते कि ब्रिटिश सरकार कितनी मजबूत है और अगर कांग्रेस ब्रिटिश सरकार को चुनौती देती है तो यह सरकार पाँच मिनट में समाप्त हो जाएगी। ये कहा था गोपाल कृष्ण गोखले साहब ने। इस तरह के कथन भी कई बार आपकी सिविल सर्विस में भी पूछ लेता है। किस क्रांतिकारी ने कहा था कि हमारे जीवन का उद्देश्य स्वतंत्रता प्राप्ति है, हिंदू धर्म हमारे इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमारा पथ प्रदर्शन करेगा? अरविंद घोष ने। और याद रखिए, या हिंदू का कहने का मतलब आप सोचिए कि केवल हिंदुओं को ले लीजिए, मुस्लिमों से नफरत करने लग जाइए, ऐसा नहीं था। अपने धर्म को भली लोग बोलते थे लेकिन दूसरे के धर्म को गाली भी नहीं देते थे। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान वहाली आंदोलन का प्रमुख केंद्र क्या था? पटना में। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण की स्थापना कब की? अठारह सौ सत्तानवे। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरोध में। और अठारह सौ सत्तावन के राष्ट्रीय विप्लव को कुचलने में भारत की पड़ोसी किस बाहरी ताकत ने अंग्रेजों की मदद की थी? नेपाल ने। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन किस बैठक में भाग नहीं लिया था? पहले और तीसरे में, केवल दूसरे में कांग्रेस की तरफ से गांधी जी ने लिया था। वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में जन जागरण मंच की स्थापना किस राज्य में की गई थी? मैसूर राज्य में। भारत की पूंजीपति की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव किसने दिया था? टाटा ने। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस किस दिन प्रभावी हुआ? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। इस दिन आपको आज़ादी मिल गई थी। किन से? अंग्रेजों से। वैसे तो आज़ादी आज भी आप लोगों को पूरी तरह से नहीं मिली हुई है, और मिली हुई है तो आप लोग जागरूक भी नहीं है। किसान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो याद रखिए तेईस दिसंबर को। बंबई में All India Trade Union Congress की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनतीस की बात है। तिलक ने यह उद्घोषणा कब की कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा? तो उन्नीस सौ सोलह की बात है। मंगल पांडे जिसने अकेले ही अंग्रेजों के खिलाफत की थी, अंग्रेजों के विरोध, किस ब्रिटिश इंडियन सेना से संबंधित थे? बैरकपुर में जो स्थित चौंतीस नेटिव इन्फेंट्री फैक्ट्री, इससे संबंधित थे। और ऐसा माना जाता था, देखिए आप लोग, गाय और सुअर के जो चमड़ा था उससे एक तरह से खाल से कारतूस बनाए जाते थे। और गाय आप जानते हैं कि हिंदुओं के लिए काफ़ी एक तरह से धार्मिक पशु है, और सुअर को आप देखते हैं कि मुस्लिम काफ़ी मानते हैं, इसलिए ये हुआ था। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संबंध में द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी थी? अशोक मेहता ने। अठारह सौ सत्तावन में इलाहाबाद में विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? लियाकत अली ने। ये पूछ लेता है जरूर कि इलाहाबाद का किसने नेतृत्व किया, लखनऊ का किसने किया, इस तरह के क्वेश्चन जरूर पूछ लेता है। बिहार का किसने किया। किसान, विद्यार्थी, मजदूर किस आंदोलन की रीढ़ बने? तो ये भारत छोड़ो आंदोलन। और आप सभी जानते हैं कि तब सब एक हो गए, सब आंदोलन करने लगे, तब जाके आपको आज़ादी मिली। अगर एक एक करके जाते तो आपने देखा है कि पहले भी दमन होता रहा, होता रहता।
अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? स्वामी सहजानंद सरस्वती ने। खेड़ा आंदोलन क्या था? खेड़ा के किसानों ने महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में कर भुगतान न करने का अभियान चलाया था। ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हैं किस तरह से दमन हो रहा था, किस तरह से एक तरह से आप सोचिए कि बुरी स्थिति थी किसानों की, फिर भी आप सोचिए कि टैक्स देना पड़ रहा था। रॉलेट एक्ट के विरोध में लगान ना देने के कारण का आंदोलन चलाने का सुझाव किसने दिया था? स्वामी सिद्धानंद ने। कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत अंतरिक्ष सरकार किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? जवाहरलाल नेहरू के। विद्रोही कविता की रचना कौन थे? काजी नजरुल इस्लाम। पूर्ण स्वराज दिवस ये 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था। हम ब्रिटेन की तबाही की कीमत पर भारत की स्वतंत्रता नहीं चाहते, ये किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि दी थी। उस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड लिटन। नील दर्पण नाटक किसने कब और किसके किस उद्देश्य से लिखा था? दीनबंधु मित्रा ने। 1860 में यूरोपीय नील खेत के मालिकों द्वारा बंगाल के खेतिहरों पर का उत्पीड़न दिखाने के उद्देश्य से। आपने देखा होगा दिल्ली दरबार में बहुत सारा पैसा उड़ाया गया और एक तरफ आप देख रहे हैं कि एक तरह से जनता भूख से जूझ रही थी, वही आज आप भी देख रहे हैं आज के नेताओं में। एक तरफ आप देखिए नेताओं की अगर रैली होती है, कहीं उनकी बैठक होती है तो करोड़ों रुपए फूके जाते हैं। दूसरी तरफ आप देखिए भुखमरी, आप जानते हैं कि लोग भूख से बच्चे मतलब किस तरह से हंगर इंडेक्स आता है उसे आप लोग देख लीजिए। खैर छोड़िए इनकी वो डीएनए कहा है ना कि वही है, बदला कुछ नहीं है। किसने कहा था कि इतने समय से करोड़ों लोग भूखे और अज्ञान में रहते हैं, मैं हर व्यक्ति को देशद्रोही समझता हूँ जिन्होंने उनके ही पैसे से पढ़कर उनके लिए कुछ नहीं किया। स्वामी विवेकानंद ने। अब आप सोचिए कि आज आप लोग किसे देशद्रोही कहेंगे, लगा लीजिए अपना दिमाग। पेरियार के नाम से कौन प्रसिद्ध थे? ए वी रामास्वामी नायर। गुलामगिरी की पुस्तक कब और किसने लिखी थी? अठारह सौ बहत्तर की बात है, ज्योतिबा फूले ने। तमिल पत्रिका कुड़ी अरासु की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ए वी रामास्वामी नायर द्वारा। महाराष्ट्र का कौन सा सामाजिक धार्मिक सुधार, सुधारक लोकहितवादी के नाम से प्रसिद्ध था? गोपाल हरि देशमुख। शुद्धि आंदोलन किस संस्था ने प्रारंभ किया था? आर्य समाज ने। लंदन में हुई गोल मेज कॉन्फ्रेंस यानी कि गोलमेज सम्मेलन के तीनों अधिवेशन में कौन भारतीय नेताओं ने उपस्थित रहे थे? इसमें भारतीय नेता डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब, ठीक है, भीमराव अंबेडकर साहब। कांग्रेस अधिवेशन के बारे में यह किसने कहा था कि यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की भांति टर्राएं तो हमें कुछ नहीं मिलेगा? बाल गंगाधर तिलक ने। आज भी तो आप देखते हैं कांग्रेस का एक अधिवेशन होता है 28 दिसंबर को, बाकी क्या स्थिति है, और आप सोचिए कि बहुत बुरी स्थिति हो चुकी है। और आप सोचिए कि जिस देश में विपक्ष मजबूत ना हो उस देश को बर्बाद होने के लिए बाहरों बाहरी शक्तियों की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है। उस देश की सरकारें अपने आप तानाशाह हो ही जाती हैं।
अगला है आपका रॉयल गढ़वाल राइफल्स के सैनिकों ने कहा निहत्थी भीड़ पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था? पेशावर में। किस अधिवेशन में उदारवादी उग्रवादी दलों में समझौता हुआ था? लखनऊ अधिवेशन में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ब्रिटिश समिति ने भारतीय मामलों में भारतीय मामलों से अंग्रेजों को अवगत कराने के लिए कौन सी साप्ताहिक पत्रिका निकाली थी? इंडिया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बिहार में विद्रोहियों का नेतृत्व किसने किया था? कुंवर सिंह ने। यह किसका कथन था कि कांग्रेस की आवाज जनता की आवाज नहीं है? फिरोज शाह मेहता का। यह कथन किसने कहा था कि इस विशाल देश में कोई प्रगति संभव नहीं है जब तक हिंदू और मुसलमान दोनों मिलकर एक ना हो जाए? एम जी रानाडे। और सही कहा था, आज भी आप देख रहे हैं हिंदू हिंदू मुस्लिम के नाम पर वोट पड़ते रहते हैं और विकास अलग रहा धरा रह जाता है। पूना समझौते का प्रमुख उद्देश्य क्या है? क्या था? निचली जातियों का पृथक प्रतिनिधित्व। भारत छोड़ो आंदोलन पूर्ण ब्रिटिश सरकार ने गांधी सहित कांग्रेस नेताओं को बंबई में गिरफ्तार करने की योजना का क्या नाम था? ऑपरेशन जीरो आवर के तहत एक तरह से इन्हें गिरफ्तार किया गया था। अठारह सौ नवासी में अहमदिया आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? मिर्जा गुलाम अहमद ने। कौन सा विद्रोह 1816 में प्रारंभ हुआ और 1932 तक चला? कोल विद्रोह। पूर्ण स्वतंत्रता के लिए कांग्रेस का प्रस्ताव किस वायसराय के कार्यकाल में पारित हुआ? लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में। गांधी जी के लिए किसने कहा था कि वह अर्धनग्न फकीर है? ये विंस्टन चर्चिल ने। सम्राट जॉर्ज पंचम के भारत आगमन के समय वायसराय कौन था? लॉर्ड हार्डिंग्स द्वितीय। भारतीय स्वतंत्रता लीग का गठन किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस और बोस और जवाहरलाल नेहरू। 1920 में आर्य समाज ने किसके किसके नेतृत्व में शुद्धि आंदोलन चलाया था? स्वामी सिद्धानंद के नेतृत्व में। शरत चंद्र चटर्जी किस पुस्तक के अत्यंत लोकप्रिय होने के कारण उसके प्रकाशन पर प्रतिबंध लगा दिया गया था? पाथेर दाबी। 1931 में बने भारतीय ट्रेड यूनियन संघ के प्रमुख नेता कौन थे? M N Joshi, V V Giri और मृणाल क्रांति बोस। प्रथम भारतीय जो भारतीय सिविल सेवा आईसीएस में सफल हुए थे सत्येंद्रनाथ टैगोर। ये अठारह की बात है जो आज आप लोग देखते हैं भारतीय सिविल सेवा। इसी तरह कांग अंग्रेज कब से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विरोधी हो गए थे? अठारह सौ सतासी से। पहले तो इन्होंने अपनी ही सुविधा के लिए इस कांग्रेस का गठन किया था, ठीक है, कि मतलब आप सोचिए कि एक तरह से रोका जाए इस आंदोलन को, लेकिन बाद में कांग्रेस ही आंदोलन का एक तरह से नेतृत्व करने लगी। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ होता है? ये बंगाल विभाजन के विरोध, जब 1905 में आपका बंगाल विभाजन होता है उसी के विरोध में, ठीक है। दिल्ली षड्यंत्र किसमें किसके द्वारा मुखबिरी की गई थी? तो ये थे दीनानाथ के द्वारा। भारत में पूंजीपतियों की अलग से पार्टी बनाने का सुझाव किसने दिया था? तो ये थे टाटा।
कि पूंजीपतियों की अपनी एक पार्टी हो, ये टाटा ने कहा था। जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, क्योंकि इसका स्वरूप आप देखेंगे राष्ट्रीय था, यह कथन किसने कहा था? तो याद रखिए इस कहा था अशोक मेहता ने। लंदन में जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन का आयोजन होता है तो किस भवन में हुआ था? सेंट जेम्स पैलेस में। तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे आपके, और दूसरे में आपने देखा होगा गांधी जी ने भाग लिया था कांग्रेस की तरफ से, और तीनों की अगर बात करें तो बी आर अंबेडकर साहब ने तीनों में भाग लिया था। भारत में मुसलमानों की आधुनिकीकरण का कार्य किसने प्रारंभ किया? सर सैयद अहमद खान ने। भारत की स्वतंत्रता के समय महात्मा गांधी कांग्रेस में किस पद पर थे? देखिए कांग्रेस के सदस्य भी नहीं थे, लेकिन आपने देखा होगा कि फिर भी कांग्रेस महात्मा गांधी की बात को मानती थी। आप समझ सकते हैं, आज आप लोग किसी पार्टी के सदस्य नहीं हैं, उसे कोई सुझाव दीजिए वो रिजेक्ट कर देंगे तुरंत। तो ये था उस समय का। सरदार वल्लभ भाई पटेल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य क्या था? देसी राज्यों का विलय। मुस्लिम लीग की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Minto second. एक कथन स्वाधीनता हमारा लक्ष्य और हिंदुत्व की ही हमारी यह आकांक्षा पूरी करेगा, ये किसका कथन था? तो याद रखिए ये था अरविंद घोष का। मुस्लिम लीग के अधिवेशन में किस कांग्रेस नेता ने भाग लिया था? पंडित मदन मोहन मालवीय ने। आप समझ सकते हैं कि हिंदुओं को कोई अधिवेशन हो रहा था तो उसमें मुस्लिम नेता भाग ले रहे थे, और मुस्लिमों का कोई अगर अधिवेशन होता था तो उसमें पंडित, मतलब आप सोचिए कि हिंदू भाग ले रहे थे। तब आपने देखा है कि आज़ादी मिलती है आपको। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में महात्मा गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद सदा जीवित रहेगा? एक कराची अधिवेशन 1931 की बात है, ठीक है। स्वाधीनता संग्राम के नेताओं में से कौन मिस्टर नैरो मेजोरिटी के नाम से जाने जा, जाना गया जाते थे? दादा भाई नौरोजी। तिलक के दे, मतलब इनकी डेथ होने के बाद अवसर पर किसने कहा था कि मेरा सबसे मजबूत बचाव चला गया? तो महात्मा गांधी ने। नायक विद्रोह कहाँ हुआ था? बंगाल में। कुकी विद्रोह करने वाला कुकी जनजाति कहाँ की थी? ये मणिपुर की थी, पूर्व भारत में आप देखते हैं मणिपुर। कौन सा राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय कहलाता था? अवध। दांडी जहाँ महात्मा गांधी ने गांधी ने अपनी 241 मील की पैदल यात्रा समाप्त की थी, ये गुजरात के किस जनपद में है? भुज जनपद में। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कौन सी उपाधि दी थी और जिन्हों आपने जिन्हें आपने देखा होगा कि उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दी थी? तो ये थे केसर ए हिंद की उपाधि। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव किस अधिवेशन में और कब पारित किया था? तो ये वर्धा अधिवेशन में 1942 में। भारत सरकार अधिनियम 1935 को चार्टर ऑफ स्लेवरी किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने।
अठारह सौ छियासठ में लंदन में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? दादा भाई नौरोजी ने। 26 जुलाई 1876 को बंगाल में स्थापित इंडियन एसोसिएशन के प्रमुख सदस्य कौन थे? आनंद मोहन बोस और Surendranath Banerjee. Cabinet mission plan 1946 के अनुसार जुलाई 1946 में चुनाव के निर्माण करने के लिए हुए थे संविधान सभा के लिए, संविधान बनाने की जो सभी सभा थी। 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने। 1856 में बाल गंगाधर तिलक, लोकमान्य तिलक का जन्म कहाँ हुआ था? रत्नागिरी, महाराष्ट्र में। ये महाराष्ट्र से संबंधित थे। अंग्रेजी साप्ताहिक न्यू इंडिया का प्रकाशन किसने प्रारंभ किया था? तो ये थे बिपिन चंद्र पाल साहब। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत का संविधान निर्माण करने की आधिकारिक मांग ब्रिटिश सरकार के समक्ष रखी, जिसे किस रूप में स्वीकार कर लिया गया था? तो 1940 के अगस्त ऑफर के रूप में। अगस्त प्रस्ताव भी आप लोग कह देते हैं। विनोबा भावे ने भावे ने भूदान आंदोलन कहाँ से शुरू किया था? नलगोंडा से। किस स्थान पर महात्मा गांधी ने अपना अंतिम उपवास किया था? दिल्ली में। अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का पहला साहसिक कदम कहाँ था? चंपारण आंदोलन। भारत की स्वाधीनता के समय क्या महात्मा गांधी कांग्रेस के सदस्य थे? बिल्कुल नहीं थे। भारतीय मुसलमान सामान्य रूप से उग्रवादी आंदोलन की ओर आकर्षित क्यों नहीं हुए? उग्रवादियों को की हिंदू अतीत का राग अलापने की नीति के कारण। भारत के स्वतंत्र प्राप्ति के पश्चात किसने सुझाव दिया था कि अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो ये महात्मा गांधी ने कहा था। और आप समझिए कि उस समय खत्म कर दिया जाता तो आज आप सोचिए कांग्रेस की ये हालत भी ना होती। आप समझिए कि कांग्रेस को कांग्रेस के अभी के नेताओं ने कुछ दिया नहीं है, उसका पता नहीं किया है, ठीक है। इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना किसके विरोध में की गई थी? नेहरू रिपोर्ट के। चंपारण संघर्ष किन नेताओं ने प्रमुखता महात्मा गांधी का साथ दिया था? राजेंद्र प्रसाद और अनुग्रह नारायण सिन्हा ने। स्वतंत्रता आंदोलन के क्रांतिकारी आतंकवादियों का पहला महत्वपूर्ण साहसिक कार्य बर्रा डकैती माना जाए। यह स्थान कहाँ है? पूर्वी बंगाल में। किस विधेयक को भारतीय गुलामी विधेयक नंबर एक कहकर पुकारा गया? सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक को। पिखर और राष्ट्रवादी अहरार आंदोलन किन प्रमुख नेताओं ने किया था? इसमें आप मौलाना मोहम्मद अली, हा, हकीम अजमल खां, मजहर उल हक ने। तेभागा कृषक आंदोलन किस प्रांत में हुआ था? बंगाल में। अलीगढ़ आंदोलन के जन्मदाता सर सैयद अहमद खान। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? 1940 में। 1908 में आप देखेंगे छह वर्ष के कारावास की सजा किस नेता को हुई थी? बाल गंगाधर तिलक को।
महात्मा गांधी ने प्रथम नागरिक अयोग्य आंदोलन किस घटना के पश्चात प्रारंभ किया था? रॉलेट एक्ट के। लॉर्ड हार्डिंग पर किस क्रांतिकारी ने बम फेंका था? रासबिहारी बोस साहब ने। प्रथम विश्व युद्ध में सैनिक विप्लव की तैयारी की सूचना अंग्रेजों को देने वाला देशद्रोही कौन था? कृपाल सिंह। असहयोग आंदोलन का कार्यक्रम कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया था? कलकत्ता अधिवेशन में। 30 मार्च 1940 को क्रांतिकारी ऊधम सिंह ने जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित किस अंग्रेज की हत्या की थी? कौन थे बताइए? माइकल ओ डायर की। माइकल ओ डायर की। इन्हें भी याद रख लीजिए, कहीं उनसे क्वेश्चन आपका पूछ ले, कुछ भी पूछा जा सकता है। क्वेश्चंस किसी भी तरह का आपसे क्या होता बन सकता है। इनसे अधिवेशनों से आपके क्वेश्चंस बहुत सारे आते रहते हैं। आपने देखा होगा कि ये अधिवेशन कहाँ हुआ था, वो अधिवेशन कहाँ हुआ था, इस तरह के क्वेश्चंस कई बार देखे होंगे आप लोगों ने। लेकिन भारत, एक सेकंड रुकिए, आपको कुछ और बता दें इसमें। कांग्रेस के अधिवेशन देखिए, पहला आपका होता है, कुछ पॉइंट इन्हें वैसे भी बता देता हूँ। पहला आपका होता है 1885 में, ये बंबई में होता है। इसकी अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी ने की थी। दूसरे की बात करें तो 1886 में होता है कलकत्ता में, दादा भाई नौरोजी ने की थी इसकी इसकी अध्यक्षता। तीसरा आपका मद्रास में मद्रास में होता है, बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। याद रखिए प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तीसरा जो आपका कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था कहाँ? मद्रास में। कब? 1887 में। इसमें बदरुद्दीन तैयबजी ने की थी। और जो आपका चौथा हुआ था 1888 में इलाहाबाद में, इसमें पहले कांग्रेस अध्यक्ष बने थे जॉर्ज यूले, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। दसवां जो आपका अठारह सौ चौरानवे में हुआ था मद्रास में, इसके अध्यक्ष थे अल्फ्रेड वेब। इसमें कांग्रेस के जो संविधान का निर्माण की बात हुई थी, ठीक है। और जो बारहवां अठारह सौ छियानवे में हुआ था कलकत्ता में, इसकी अध्यक्षता की थी एम ए सयानी ने। पहली बार इसमें वंदे मातरम गाया गया था। कब? अठारह सौ छियानवे में। कहाँ हुआ था? कलकत्ता में, ठीक है। और जो आपका 1906 में हुआ था कलकत्ता में, बाईसवां था, इसकी अध्यक्षता दादा नौरोजी ने की थी और पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग इसी अधिवेशन में किया गया था, ठीक है। और जो तेईसवां 1907 में सूरत में हुआ था, रास बिहारी बोस ने की थी इसकी अध्यक्षता। कांग्रेस का विभाजन इसी में हुआ था सूरत अधिवेशन में, ठीक है। और जो आपका सत्ताईसवां था 1911 में कलकत्ता में हुआ था, इसके अध्यक्ष थे पंडित बिशन नारायण धर। इसमें पहली बार आपका जनगण मन गाया गया था, ये आप लोग याद रखिएगा।
और तैंतीसवां जो कलकत्ता में हुआ था 1917 में, इसमें पहली महिला अध्यक्ष बनी थी एनी बेसेंट, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और जो तैंतीसवां और बत्तीसवें में बता दूं तो 1916 में हुआ था लखनऊ में, अंबिका चरण मजूमदार इसकी अध्यक्ष थी और मुस्लिम लीग से समझौता इसी में हुआ था, लग लखनऊ समझौता भी आप लोग कहते हैं, एक भी ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये आपको याद रखना होगा। आगे है दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि शोभित की गई थी। इस समय भारत का वायसराय लॉर्ड लिटन था। किस स्वतंत्रता सेनानी को अलीपुर सेंट्रल जेल में 1908 ईस्वी में फांसी दी गई थी? तो खुदीराम बोस को। मुस्लिम मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस कब मनाया था? जब कांग्रेस सरकार ने त्यागपत्र दिया था। बीडी सावरकर को किस केस में फंसाया गया था? नासिक षड्यंत्र केस में। ब्रिटिश पार्लियामेंट के किस अधिनियम के अंतर्गत क्वीन विक्टोरिया ने भारत की सम्राज्ञी की उपाधि धारण की थी? द रॉयल टाइटल्स अधिनियम अठारह सौ छिहत्तर। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सर्वप्रथम किसने कहा था कि organised war for national independence? तो ये बी डी सावरकर ने कहा था। बंग दर्शन किसका प्रमुख समाचार पत्र था? तो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का। 1905 में भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। बारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्ता ने कौन सा समाचार पत्र प्रकाशित किया था? युगांतर, 1906 की बात है। गणेश सावरकर और अनंत कन्हारे किस षड्यंत्र से संबंधित थे? नासिक षड्यंत्र से। गदर आंदोलन के प्रमुख देश कौन सा था, कहाँ हुआ था? ए अमेरिका। किस व्यापारी के मुकदमे के संबंध में महात्मा गांधी अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए थे? अब्दुल्ला सेठ के मुकदमे लड़ने के लिए। किसने कहा था कि I am with you wholeheartedly and I term of culture I am one of you? Annie Besant ने। चापेकर बंधुओं ने किन दो अंग्रेज अफसरों की हत्या कर दी थी? रैंड लेफ्टी और आयर्स्ट। कांग्रेस की पूर्ण वर्किंग कमेटी व अन्य कुछ नेताओं को गिरफ्तार कर कांग्रेस को गैर कानूनी संगठन कब घोषित किया गया था? 9 अगस्त 1942 को। 9 नवंबर 1942 को किस नेता ने हजारीबाग जेल से भागकर नेपाल में केंद्रीय एक्शन कमेटी बनाकर आजाद दस्तों का गठन किया था? जयप्रकाश नारायण ने। फॉरवर्ड ब्लॉक नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? सुभाष चंद्र बोस ने।
मार्च 1922 में पंडित मोतीलाल नेहरू और देशबंधु चितरंजन दास ने किस दल की स्थापना की थी? स्वराज दल की। बारदौली किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। पेशावर केस 1922-23 की घटना है, कानपुर केस 1924 की, मेरठ केस 1929 से 33 के समय की। किस आंदोलन का दमन किया गया था? कम्युनिस्ट आंदोलन का। अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए मद्रास प्रांत में तिरुचिरापल्ली से वेदर वेदरनियम तक की पदयात्रा किसने के नेतृत्व में हुई थी? चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य के नेतृत्व में। संविधान सभा की प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? सच्चिदानंद सिन्हा ने। और याद रखिए संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, स्थायी आप देखते हैं कि राजेंद्र प्रसाद थे। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था? कमल और रोटी। उन्नीस सन 1900 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मंच से बोलने वाली प्रथम महिला श्रीमती कमला गांगुली थी। 1907 की कांग्रेस के अधिवेशन में अध्यक्षता किसने की थी? एनी बेसेंट, पहली महिला अध्यक्ष। ठीक है, सरोजिनी नायडू कांग्रेस की अध्यक्ष कब और किस अधिवेशन में बनी थी? तो याद रखिए 1925 का था कानपुर अधिवेशन। अगर आपसे पूछे कि कांग्रेस किस कांग्रेस अधिवेशन में पहली महिला अध्यक्ष बनी थी, भारतीय महिला, तो याद रखिए था कानपुर अधिवेशन 1925 का सरोजिनी नायडू। और वैसे महिला अध्यक्ष की बात करें कांग्रेस की तो एनी बेसेंट थी 1917 की, लेकिन आप देखिए भारतीय नहीं थी। ठीक है, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट। आज़ादी के की आवाज़ नाम से रेडियो चलाकर जंगलों में छिपकर गुप्त सूचनाओं के प्रसारण का कार्य किस महिला क्रांतिकारी ने किया था? उषा मेहता ने। हर कोई अपना किसी ना किसी तरह से सहयोग दे रहा था। कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? कभी नहीं, ये कभी अध्यक्ष नहीं बने, याद रखिए। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ। उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? पंडित मदन मोहन मालवीय। ठीक है, पंडित मोतीलाल नेहरू कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने? 1919 में। रविन्द्रनाथ टैगोर का जन्मदिन 6 मई 1961 है, माफ करिए 1961, एक सेकंड, रविन्द्रनाथ टैगोर का इस तरह की डेटें कई बार आपकी गलत हो जाती हैं।
टैगोर, रविन्द्रनाथ टैगोर। देखिए इनके बारे में आपको बताऊं, 1861 था, ठीक है, 7 मई 1861। और अब देखेंगे कलकत्ता में हुआ था, ब्रिटिश भारत था उस समय। और 7 अगस्त 1941 को इनकी कलकत्ता डेथ हुई थी कलकत्ता में ही, तो ये याद रखिए। जिन्होंने इंडिपेंडेंस समाचार पत्र निकाला था तो ये थे मोतीलाल नेहरू। इस तरह की अगर कहीं गलती हो जाती है, वैसे हो जाती है, देखिए नॉर्मल तर बात है, इतने सारे क्वेश्चंस लगवाते समय, तो आप लोग उसे सुधार के नीचे लिख दिया करिएगा अगर आपको मालूम चलता है तो। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने। नासिक के जैक्सन हत्याकांड के प्रमुख अभियुक्त कौन थे जिन्हें 19 अप्रैल 1910 को फांसी दी गई थी? अनंत कन्हरे। इंडियन मिरर नामक पद के संपादक कौन थे? केशव चंद्र सेना। और पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित हुआ? सत्रह सौ चौरानवे में पिट्स इंडिया एक्ट। याद रखिए आपका सत्रह सौ चौरासी होगा पिट्स इंडिया एक्ट, ये सत्रह सौ चौरासी का है। एक आप देखते हैं कि जो आपका एक सत्रह सौ तिहत्तर में अधिनियम आया था वैसे ही आपका, फिर आपने देखा होगा कि उसमें सुधार करने के लिए आपका पिट्स इंडिया एक्ट आया था सत्रह सौ चौरासी में, ठीक है। यहाँ गलती है, बहुत गलती देखी जा रही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में भारत ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की थी? सन उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था। किसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस की थी? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया? 1930 में। आजाद हिंद फौज की स्थापना का निर्णय कब लिया गया था? 1942 में, बैंकॉक में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की सभा में। Who lives if India die, यह किसकी पुस्तक किसने कहा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के में कानपुर का नेतृत्व नाना साहब ने किया था। उस समय वहां का अंग्रेज जनरल कौन था? जनरल हैथलाक।
गांधी जी ने अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना कब की? मई 1916 की बात है। स्वदेशी आंदोलन सबसे पहले कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरोध में। कांग्रेस ने गोलमेज सम्मेलन की किस बैठक में भाग लिया? केवल दूसरी में, गांधी जी ने। दिल्ली षड्यंत्र केस में किसके द्वारा मुखबरी की गई थी? दीनानाथ द्वारा। उन्नीस सौ सैंतीस में जन जागरण में की स्थापना कहाँ की गई थी? मैसूर राज्य में। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह के साथी कौन थे? बटुकेश्वर दत्त। बहिष्कृत हितकारिणी सभा के संस्थापक कौन थे? बी आर अंबेडकर। उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने। साइमन कमीशन के विरोध में प्रदर्शनकारियों पर पुलिस लाठीचार्ज में घायल होने के किस राष्ट्रवादी नेता की डेथ हुई थी और जिसका बदला लेने के लिए सरदार भगत सिंह ने पुलिस अधिकारी सैंडर्स की हत्या की थी? लाला लाजपत राय ने की हुई थी इसमें death. Doctrine of passive resistance resistance की रचना किसने की थी? अरविंद घोष ने। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी को किस वर्ष गैरकानूनी घोषित किया गया था? 1934 में। 1935 के भारतीय अधिनियम की संयुक्त संसदीय कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो। जिन्ना ने किस दिन को मुक्ति दिवस मनाने का आदेश मुसलमानों को दिया था? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। सोवियत संघ में हुए कम्युनिस्ट अंतर्राष्ट्रीय के द्वितीय अधिवेशन में किस भारतीय ने भाग लिया था? मानवेंद्र नाथ राय ने। 1923 के विधानसभा चुनाव में स्वराज्यों को किस राज्य में बहुमत हासिल हुआ था? मध्य प्रदेश में। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना कब हुई? 1936 में। खासी विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तीरथ सिंह ने। वॉरेन हेस्टिंग ने सत्रह सौ बहत्तर में प्रयोग के तौर पर लगान वसूलने का अधिकार किनको दिया था? ठेकेदारों को। मुस्लिम लीग की सीधी कार्यवाही दिवस कब का संबंध 1946 में हुआ था? क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने आजाद हिंद फौज के अधिकारियों की अंग्रेजों के विरुद्ध मुकदमे में पैरवी की थी? नहीं। स्वतंत्रता संग्राम के त्रिकुट लाल पालवाल में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? लाला लाजपत राय। मोहम्मद अली जिन्ना को चौदह चौदह सूत्री प्रस्ताव किसके विरुद्ध था? नेहरू रिपोर्ट के। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान कांग्रेस का रेडियो का संचालन देश का श्रेय किसको दिया जाता है? उषा मेहता को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। इस नाम को याद रखिए, कई बार क्वेश्चन आ गया है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने गोलमेज सम्मेलन की कितनी बैठकों में भाग लिया था? तीनों बैठकों में इन्होंने। 1940 से संचालित व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के सत्याग्रही कौन थे? विनोबा भावे पहले थे। यह किसकी उद्घोषणा थी कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार मैं इसे लेकर रहूंगा? बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक कितनी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने? एक बार भी नहीं, एक बार भी नहीं।
ठीक है, एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? विलियम जोन्स। पाकिस्तान की मांग किस वर्ष हुई? 1940 में। मुस्लिम लीग के अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था का प्रावधान पहली बार किस एक्ट में हुआ था? 1919 के। अध्यक्षीय संबोधन के समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के रोमन लिपि लागू करने की वकालत की थी? मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को कैद किया था 10 मार्च 1922 को, कई बार किया। भारत के विभाजन के विरोध में किस प्रमुख दल ने 3 जुलाई 1947 को काले दिवस के रूप में मनाया था? हिंदू महासभा ने। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का viceroy Lord Dufferin. The Revolutionary का संस्थापक कौन थे? संपादक Sanyal Sachindranath. Political freedom in in the life base of nation यह नारा किसका था? अरविंद घोष का। High India for fought for freedom किसकी कृति थी? एनी बेसेंट। बंगाल विभाजन के रद्द होने के समय भारत के वायसराय लॉर्ड हार्डिंग्स। असहयोग आंदोलन के सम, के पहले दिन प्रातः किस महान भारतीय नेता का डेथ हुई थी? बाल गंगाधर तिलक। महात्मा गांधी ने अपने विचारों के प्रसारण हेतु किस समाचार पत्र का संपादन किया था? हरिजन का। पूना पैक्ट किसके मध्य हुआ था? महात्मा गांधी और बी आर अंबेडकर साहब के मध्य। कांग्रेस ने गोलमेज कॉन्फ्रेंस के किस बैठक में भाग लिया था? द्वितीय बैठक में 1931 में। किसने कहा था यदि मुझे एक से अधिक जीवन मिले तो मैं उन सबको अपने देश के लिए बलिदान करूंगा? तो ये थे करते करतार सिंह सराभा। नायर सर्विस सोसाइटी की स्थापना किसने द्वारा की गई थी? मन मत पद्मनाथ पिल्ले द्वारा। किस नेता ने 1942-43 की घटनाओं को विपत्ति की संज्ञा दी थी? महात्मा गांधी ने। रानी गुडली का संबंध किसके विद्रोह से था? नागा विद्रोह से 1932 में। स्वदेशी आंदोलन के अंतर्गत राष्ट्रवादियों द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की गठन किया था 1906 की बात है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय कौन शिष्टमंडल नेपाल भेजा गया था? क्रिक पैट्रिक शिष्टमंडल। राजमुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी? वीरेशलिंगम पंतुलु ने। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसने धर्मांधों का ईसाइयों के विरुद्ध युद्ध था? तो याद रखिए एली आर रीज ने। बंग भंग आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के किस निर्णय किस निर्णय कहकर ठुकरा दिया था? तो क्रिप्स मिशन को। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया उस समय अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखिए मौलाना अबुल कलाम आजाद। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ? ये पांच बार पांच मार्च 1931 की बात है। 1922 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? सी आर दास और मोतीलाल नेहरू। साइमन कमीशन किस वर्ष भारत आया था? 1928। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? चंद्रशेखर आजाद उनके साथियों ने। महात्मा गांधी ने व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन का प्रथम सत्याग्रही किसे चुना था? विनोबा भावे।
चौरी चौरा हिंसा के कारण गांधी जी ने 1922 में कौन सा आंदोलन वापस लिया था? ये था आपका असहयोग आंदोलन। बंगाली देशभक्ति की बाइबल मानी जाने वाली पुस्तक कौन सी है? आनंद मठ। आनंद मठ। संबलपुर, जैतपुर बगावत किस सिद्धांत के अंतर्गत अंग्रेजों ने राज्य में मिलाई थी? गोद निषेध सिद्धांत, यानी कि आप दूसरे बच्चे, किसी और के बच्चे को गोद लेकर अपने राज्य को नहीं बचाए रख सकते हैं। बाल गंगाधर तिलक ने किसके विरुद्ध मानहानि का दावा किया था? वैलेंटाइन सिरोल के विरुद्ध। मद्रास में होम रूल लीग के, के प्रधान नेता कौन थे? सुब्रमण्यम अय्यर। बिना अपील, बिना वकील, बिना दलील का कानून किसे कहते थे? रॉलेट एक्ट को, काले कानून को। 1926 में पंज-, पंजाब में पंजाब में नौजवान भारत सभा की स्थापना हुई थी। इसके अध्यक्ष सचिव कौन थे? भगत सिंह। नागरिक अयोग्य आंदोलन में गढ़वाली सिपाहियों के दो प्लाटूनों ने या कमांडरों ने अहिंसक प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से मना कर दिया था। इन प्लाटूनों का नेता कौन था? चंद सिंह गढ़वाली। गांधी जी ने अपने प्रसिद्ध डांडी मार्च में कितने चुने हुए अनुयायियों को साथ लेकर साबरमती आश्रम से चले थे? 78, 78। कांग्रेस ने पहली बार स्वराज की मांग अपने किस अधिवेशन में की थी? ये था कलकत्ता अधिवेशन 1906 का। अठारह सौ सत्तावन में मेरठ छावनी में विद्रोह का दिन क्या था? तो 10 मई। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में जनता के किस वर्ग ने भागीदारी नहीं की थी? तो शिक्षित वर्ग, मध्यम वर्ग ने, और इसीलिए आप देखते हैं कि वो सफल नहीं हो पाया था। History of the Indian mutiny नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? चार्ल्स बोल बेल। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालिक कारण क्या था? चर्बीयुक्त कारतूसों के प्रयोग, जो आपने को बताया गाय या फिर सुअर की चर्बी से बने हुए माने जाते थे। किस मुगल बादशाह ने राम मोहन राय को राजी राजा की उपाधि दी थी? अकबर द्वितीय ने। हिंदू मंदिरों में प्रवेश और तथा सार्वजनिक सड़कों पर हरिजनों के चलने को लेकर त्रावणकोर के गांव में चलाए गए आंदोलन का क्या नाम था? वायकॉम आंदोलन। इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने। अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष कौन था? स्वामी सहजानंद। अठारह सौ चौवन के बोर्ड के घोषणा पत्र में किसके विकास पर जोर दिया गया था? माध्यमिक और शिक्षा पर। एनी बेसेंट ने मद्रास के स्टैंडर्ड पत्र को किस नाम से चलाकर होम रूल आंदोलन का मुख्य प्रचार प्रचारक बनाया? New India. सन्यासी विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ? बंगाल में। किस समाचार पत्र ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपना नाम बंगला से अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित किया था? तो ये थी अमृत बाजार पत्रिका। साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन करने में पुलिस लाठीचार्ज से चोटों के फलस्वरूप किस नेता की डेथ हुई थी, यानी कि मौत हुई थी? लाला लाजपत राय की। भारत में सामुदायिक निर्वाचन पद्धति का सूत्रपात किस अधिनियम से हुआ? 1909 के अधिवेशन से। केंद्र में द्वैध शासन सिद्धांत किस अधिनियम से लागू किया गया था? 1935 के अधिनियम से। साइमन कमीशन के विरोध के समय गुजरात में बालिकाओं के किस संगठन को स्थापित किया गया था? मंजर सेना। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच की रिपोर्ट किस समिति ने की थी? हंटर समिति ने। याद रखिए ये कांग्रेस माफ करिए अंग्रेजों की तरफ से बनाई गई समिति थी, ठीक है। भारतीय राज्यों और परम शक्ति के बीच संबंध किस समिति की रिपोर्ट में हुआ था? बटलर समिति की रिपोर्ट में। वह कौन सा क्रांतिकारी था जिसने लंदन के कैक्सटन हॉल में डायर को गोली मारकर जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लेने की अपनी प्रतिज्ञा पूरी की थी? ऊधम सिंह। आप समझ सकते हैं कि लंदन तक पहुंच जाते थे बदला लेने के लिए। कौन तीन भाई स्वतंत्रता की बलि देवी पर चढ़कर अमर शहीद हुए थे? चापेकर बंधु। आप सोचिए कि एक घर में से तीनों भाई ने अपनी मतलब देश के लिए शहीद हो गए। आज किसी से पूछिए आप लोग, इसीलिए आप देख रहे हैं कि स्थिति ये है बनी हुई है। इसमें दामोदर आप देखेंगे, बालकृष्ण देखेंगे, वासुदेव चापेकर। अलीपुर जेल का इकबाली गवाह कौन था जिसकी सत्येंद्रनाथ बसु ने हत्या कर दी थी? नरेंद्र गोसाई। सी एफ एंड्रयूज किस उपनाम से जानते थे? दीनबंधु को। सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। भारत छोड़ो आंदोलन के समय किसने कांग्रेस रेडियो का प्रसारण किया था? उषा मेहता ने। 1922 में स्वराज पार्टी का गठन किसने किया था? सी आर दास और पंडित मोतीलाल नेहरू। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का अपना उद्देश्य किस वर्ष घोषित किया था? उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? पीछे बता चुका हूं, आप लोग बताइए। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन किसने किया था? चंद्रशेखर आजाद ने। मुस्लिम लीग की स्थापना कब और कहाँ की गई थी? 1906 में ढाका में। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसको जाता है? स्वामी दयानंद सरस्वती को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। अंग्रेजी शासनकाल में भारत के आर्थिक दोहन का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? दादा भाई नौरोजी ने। बंग भंग विरोधी आंदोलन की स्थिति से आरंभ हुआ था 7 अगस्त 1905 से लेकर 16 अक्टूबर 1905 तक। अपनी साहित्यिक कृतियों द्वारा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में समल सबल योगदान के लिए राष्ट्रकवि की उपाधि प्राप्त हुई थी मैथिली शरण गुप्त को। गुरु गुरुवायूर सत्याग्रह के लिए नेता ने आमरण अनशन किया था के कलप्पन ने। लॉर्ड कर्जन ने वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन किया और विभाजन किस वर्ष समाप्त हुआ था? 1912 में लॉर्ड हार्डिंग्स ने।
गांधी जी किस, किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को। गांधी इरविन समझौते में किस आंदोलन को रोकना, रोक दिया गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन का। लाला लाजपत राय किन घटनाओं में, घटना में पुलिस लाठीचार्ज में घायल हुए थे, उनकी अंततः मौत हो गई थी। साइमन कमीशन के विरोध में इसका विरोध कर रहे थे। 1920 में हुए मोपला आंदोलन के मुख्य नेता कौन के रूप में चर्चित थे? अली मुसलियार। हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना 1924 में। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस भारतीय सदस्य ने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से त्यागपत्र दिया था? तो शंकरन ने। किस आंदोलन को शुरू करने से पहले महात्मा गांधी ने केसर ए हिंद यह पुरस्कार गांधी को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान सर, मतलब अंग्रेजी सरकार ने दिया था उनके बदला करने के, मतलब उनका सहायता करने के। ये पुरस्कार लौटाया था उनने असहयोग आंदोलन के पहले। साइमन कमीशन का विरोध किस क्यों किया गया था? क्योंकि आप देखेंगे इस आयोग में किसी भी भारतीयों को शामिल नहीं किया गया, यानी कि भारतीयों के बारे में आप लोग कुछ करने जा रहे हैं और भारतीयों को ही शामिल नहीं कर रहे हैं। इंडियन मिरर किनकी कृति थी? केशव चंद्र सेन की। पब्लिक सेफ्टी बिल पास होने के विरोध में छः आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को किन दो क्रांतिकारियों ने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में खाली बेंचों पर बम फेंका था? बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह ने। इनका फे, बम फेंकने का उद्देश्य इतना ही था कि जागो, किसी को मारना इनका उद्देश्य नहीं था। बंगाल के प्रसिद्ध क्रांतिकारी सूर्य सेन को चटगांव शस्त्रागार पर आक्रमण करने के फलस्वरूप कब फांसी दी गई थी? 12 जनवरी 1934 को। गांधी जी द्वारा अक्टूबर 1940 में शुरू किया गया व्यक्तिगत आंदोलन, पहले सत्याग्रही और दूसरे सत्याग्रही कौन कौन जुड़े थे इसमें? पहले तो आप देखेंगे विनोबा भावे थे और दूसरे आपके जवाहरलाल नेहरू थे। और याद रखिए 1940 की यह घटना है। मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी की चोट ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत की एक एक कील होगी, यह किस भारतीय ने कहा था? लाला लाजपत राय ने। और आपने देखा होगा कि अभी कृषि कानून के विरोध में जो आंदोलन चल रहा है, इसमें भी इस तरह की बातें उठी थी। ठीक है, दादा भाई नौरोजी ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम स्वराज की मांग प्रस्तुत की थी? कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में। साम्यवादी अतिवादी नेता एम एन रॉय ने अपने को अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस से अलग कर 1940 में किस दल की स्थापना की थी? Indian Federation of Labour. M N Roy. Azad Hind Fauj का गठन कैप्टन मोहन सिंह। मुंडा जनजाति के सबसे प्रसिद्ध क्रांतिकारी नेता कौन था? बिरसा मुंडा। अछूतोद्धार के लिए दलित वर्ग मिशन की स्थापना 1906 में शिंदे ने की थी। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने के पश्चात महात्मा गांधी को नजरबंद करके कहाँ रखा गया था? आग, आगा खां महल में, ये पूना में। एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी ने कब दिया? असहयोग आंदोलन के समय दिया था। सैडलर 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 आयोग ने किस वर्ग पर सिफारिश की थी? शिक्षा पर। कांग्रेस को समाजवादी दिशा देने के लिए कांग्रेस के भीतर किस दल का गठन हुआ था? कांग्रेस समाजवादी पार्टी का। मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस किस अवसर पर मनाया था? जब कांग्रेस मंत्रिमंडल ने उन्नीस सौ उनतालीस में इस्तीफा दिया था उसी समय। क्रिप्स प्रस्ताव कांग्रेस और लीग में किसने अस्वीकारा था? दोनों ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में नाना साहब ने कहां पर विद्रोह का नेतृत्व किया था? कानपुर में। अवध की, अवध को अंग्रेजी राज्य में मिलाने के लिए डलहौजी ने कौन सा बहाना ढूंढा था? अवध के नवाब पर कुशासन का आरोप लगाने का। और आपको मालूम होना चाहिए अवध इन्हीं की मदद करता था अंग्रेजों की, फिर भी आप अपने दोस्तों को भी इन्होंने नहीं छोड़ा। सन्यासी विद्रोहियों ने किस स्थान पर अपने, अपनी स्वतंत्र सरकार बनाई थी? बोगरा और मेमन सिंह ने। 1840 के लगभग किसने कूका आंदोलन प्रारंभ किया था? गुरु राम सिंह ने। बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने। मेरठ षड्यंत्र केस का मुख्य, मुख्यतः किसके विरुद्ध था? मजदूर संगठन साम्यवादी नेताओं के। ब्रिटिश पार्लियामेंट के हाउस ऑफ कॉमन्स में किस अंग्रेज ने अठारह सौ सत्तावन भारतीय विद्रोह को राष्ट्रीय विद्रोह की संज्ञा दी थी? डिजरेली ने। बहिष्कृत भारत पत्रिका किसने प्रारंभ की थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। 1932 में अखिल भारतीय हरिजन, हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी साहब ने। प्रथम भारतीय अखिल भारतीय किसान संगठन अखिल भारतीय किसान सभा का गठन 1936 में। माउंट बेटन योजना और 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस का संबंध, इसे आप लोग 3 जून योजना भी कह देते हैं, जून योजना। अंग्रेजों, अंग्रेजों द्वारा भारत को सत्ता हस्तांतरण की प्रक्रिया की बात। महात्मा गांधी ने भारत में अपनी सत्याग्रह की तकनीक का प्रयोग, प्रथम प्रयोग कहाँ पर किया था? चंपारण बिहार में। चंपारण बिहार में 1917 की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कांग्रेस का 50वां अधिवेशन कहाँ और किसकी अध्यक्षता में संपन्न हुआ था? ये फैजपुर में हुआ था 1936 में, जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना कहाँ की थी? वेलूर, वेलूर में, ठीक है। बहावी आंदोलन के प्रणेता कौन थे? सैयद अहमद बरेलवी। वल्लभ भाई पटेल को सरदार का खिताब किसने दिया था? बारदौली की महिलाओं ने, ठीक है। तिमागा आंदोलन, तिभागा या तिमागा आंदोलन का संगठन किसने किया था? तो बंग, किसान, बंगाल किसान सभा ने। वेदों की ओर चलो या वेदों, वेदों की ओर लौटो, लौटो का नारा किसने दिया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। 1905 में बंगाल विभाजन की घोषणा का वास्तविक कारण क्या था? बंगाल के राष्ट्रीय आंदोलन को विघटित करना, यानी कि जो योगदान मिल रहा था वहां से उसे कम करने के लिए मुस्लिमों और हिंदुओं में फूट डालना, एक सीधी इनका उद्देश्य यही था अंग्रेजों का। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहाँ पारित हुआ? बंबई में।
अहमदिया आंदोलन का श्री गणेश हुआ था पंजाब से। तरुण स्त्री सभा की स्थापना किसने की थी? कलकत्ता में। कहाँ हुई थी? कलकत्ता में। सवर्ण हिंदुओं की फांसीवादी कांग्रेस कहकर कांग्रेस का चरित्र निरूपण किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने। देखिए मोहम्मद अली जिन्ना पहले तो चाहते थे कि मतलब आज़ादी तो उनके भी मन में थी कि आज़ादी मिले और हम लोग आज़ाद हों, लेकिन याद रखिए अंत में क्या हुआ कि आप जानते हैं कि भारत में बहुत बड़े-बड़े नेता थे और बड़े-बड़े नेताओं के सामने इनका कद बहुत छोटा था और इन्हें नहीं लगता था कि राजनीति में कुछ इन्हें अच्छा पद मिल पाएगा, इसलिए वो चाहते थे कि अलग देश बन सके, यानी कि अपनी इनकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा थी। ठीक है, याद रखिए। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? मौलाना अबुल कलाम आजाद। ब्रिटिश शासन काल द्वारा भारत से धन निष्कासन के बारे में सर्वप्रथम किसने लिखा था? दादा भाई नौरोजी ने। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने महात्मा गांधी को भारत का फकीर कहा था, विंस्टन चर्चिल ने। ठीक उस समय जब जन उत्साह अपनी पराकाष्ठा पर था, पीछे हटने हटने का आदेश देना राष्ट्रीय विपत्ति से कुछ कम नहीं था। असहयोग आंदोलन के संदर्भ में यह कथन किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने। चोरी चोरा आपने जो कांड हुआ था उसके बाद आपने देखा है कि असहयोग आंदोलन को महात्मा गांधी वापस ले लेते हैं। देखिए यहाँ दो तर्क दिए जाते हैं। अगर आप लोग सिविल सर्विस या स्टेट PCS की तैयारी करते होंगे तो आप लोग मुख्य परीक्षा के लिए पढ़ते होंगे, तो आप जानते हैं कि एक तरह से हमारे पास इतना हम लोग शक्तिशाली नहीं थे, अंग्रेज चाहते तो हमारा दमन कर देते उस समय, इसलिए गांधी जी बचते थे इस तरह की घटनाओं से, उपद्रव होने से। समझ रहे हैं आप लोग। भारत के लिए संविधान सभा बनाने की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा। केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली में के प्रथम भारतीय अध्यक्ष और भारत की संसदीय इतिहास में स्वस्थ परंपराएं डालने वाले व्यक्ति कौन थे? विट्ठल भाई पटेल साहब। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष होने का सम्मान किसे प्राप्त था? जॉर्ज यूल, यूल को, यूलेया। 1928 में प्रथम प्रथम बाद पहले क्रांति अमर रहे का नारा किसने संगठन ने दिया था? हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन के द्वारा। फादर ऑफ इंडियन अनरेस्ट किस भारतीय को कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक। किस तिथि को कांग्रेस ने राजनीति राजनीति पीड़ितों का दिन मनाया था? तो ये था 18 अगस्त उन्नीस सौ उनतीस को। हिंदू तथा मुसलमान एक सुंदर वधु अर्थात भारत की दो आंखें हैं, यह किसने कहा था? सैयद अहमद खान ने। और अभी भी आप लोग जान लीजिए कि अगर धर्म पर इस तरह की राजनीति हमारे देश में खत्म हो जाए, जाति पाति की राजनीति खत्म हो जाए, तो हम लोग बहुत आगे निकल सकते हैं।
चाइना पाकिस्तान की छोड़िए, हम लोग चाइ अमेरिका को भी टक्कर दे सकते हैं। लेकिन आप देखते हैं शिक्षा व्यवस्था की बात नहीं होती है, रोजगार, आप देखिए इस तरह की बातें हो तब तो देश आगे बढ़े, हिंदू मुस्लिम करने से थोड़ी आगे बढ़ता है। किस वायसराय के शासनकाल में एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना की थी? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में किसने यह मत दिया कि क्रांति अंग्रेजों के विरुद्ध हिंदू मुसलमानों का षड्यंत्र था? जेम्स आउट्रम द्वारा। सिंगापुर में पांचवी लाइट इन्फेंट्री के साथ लोग सात सौ लोगों ने गदर पार्टी से प्रेरित होकर किसके नेतृत्व में विद्रोह किया था? जमादार चिश्ती खान और सूबेदार डुंडे खान के। मार्च 1925 में किस राष्ट्रवादी नेता को केंद्रीय धारा सभा का अध्यक्ष चुना गया था? तो याद केंद्रीय सभा का, तो विट्ठल भाई पटेल। प्रथम अखिल भारत अखिल बंगाल छात्र सम्मेलन अगस्त उन्नीस सौ अट्ठाईस में अट्ठाईस में किसकी अध्यक्षता में हुआ था? पंडित जवाहरलाल नेहरू। सशस्त्र क्रांति के संगठन के उद्देश्य से हिंदुस्तान प्रजातंत्र संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अक्टूबर 1924। 1913 में मेवाड़ कृषक प्रतिरोध का नेतृत्व किसने किया था? सीताराम दास ने। महात्मा गांधी द्वारा स्थापित हरिजन सेवक संघ ने संस्था संस्थापक अध्यक्ष और महासचिव कौन थे? संस्थापक अध्यक्ष घनश्याम बिड़ला थे और महासचिव इसमें ठक्कर बाबा। इंडियन एसोसिएशन का कांग्रेस में विलय कब हुआ था? अठारह सौ छियासी में। सुभाष को प्रथम बार कांग्रेस का अध्यक्ष कब और कहाँ चुना गया था? तो हरपुरा में ये देखेंगे, हरिपुरा आप देखेंगे गुजरात में 1938 में। उन 1820 से लेकर 30 के दशक के अंत में युवा बंगाल आंदोलन का नेता और प्रेरणा स्रोत कौन था? हेनरी विवियन डेरो डेरोजियो। गदर पार्टी ने 21 फरवरी 1915 को भारत के किस प्रदेश में सशक्त विद्रोह की योजना बनाई थी? तो ये पंजाब में। आप देखेंगे पंजाब और आपको बंगाल, ये काफ़ी आप सोचिए उस समय एक तरह से सक्रिय थे इसमें आंदोलन में। किस प्रमुख अंग्रेज सांसद और राजनीतिज्ञ ने यह स्वीकार किया कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था, न कि एक सैनिक विद्रोह? डिजरायली ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस मुख्य केंद्र पर अंग्रेजों ने सर्वप्रथम पुनर्अधिकार किया था? दिल्ली पर। अप्रैल अठारह सौ अंठावन में किस प्रमुख विद्रोही की गिरफ्तारी के बाद गिरफ्तारी के बाद विद्रोह समाप्त हुआ माना गया था? तात्या टोपे। वहाबी आंदोलन के संस्थापक सैयद अहमद रायबरेली। हिंदुस्तान मजदूर सभा की स्थापना किसने की थी? सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब ने। किस संस्था को मदन मोहन मदन मोहन मालवीय ने आगे चलकर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के रूप में विकसित किया था? तो श्रीमती एनी बेसेंट द्वारा स्थापित केंद्रीय हिंदू स्कूल को। कम्युनल अवार्ड किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? रैमजे मैकडोनाल्ड द्वारा। सन 1943 में आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? सिंगापुर में। युवा बंगाल आंदोलन का मुख्य केंद्र क्या था? हिंदू कॉलेज कलकत्ता।
एक देश के लिए स्वराज्य परम आवश्यक है, सुधार तथा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते हैं। यह कथन किसका था? लाला लाजपत राय का। मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रयास किसने किया था? खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने। किस वायसराय के शासनकाल में दिल्ली दरबार में महारानी विक्टोरिया को केसर ए हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया था? लॉर्ड लिट्टन के शासनकाल में। बुनियादी शिक्षा का विस्तृत ब्यौरा तैयार किया था जाकिर हुसैन समिति ने। विधवा पुनर्विवाह एसोसिएशन नामक संगठन की स्थापना किसने की थी? महादेव गोविंद रानाडे ने। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध विमानों और आदिवासी किसानों और आदिवासियों का रामोसी विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था? उमाजी नायक के। कांग्रेस के प्रारंभिक यानी कि 20-21 वर्षों तक किसने तीन बार कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में काम किया था? दादा भाई नौरोजी ने। लोक हितवादी के रूप में कौन प्रसिद्ध थे? गोपाल हरि देशमुख। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ज्योतिबा फूले के। महात्मा गांधी ने किस वर्ष और किस अधिवेशन, किस कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? 1924 में, बेलगांव अधिवेशन में। उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस किसे पराजित करके कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे? डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया को। और आप देखेंगे कि गांधी जी ने डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया की हार को अपनी हार बताया था, इसीलिए आपने देखा होगा कि सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा दे दिया था। मदन लाल ढींगरा ने 1909 में लंदन में कर्जन वाली की हत्या किसके विरोध में की थी? भारतीय युवाओं को काले पानी और फांसी की क्रूर सजाएं देने के विरोध में। अभिनव भारत नामक गुप्त क्रांतिकारी समिति के गठन किसने किया था? बी डी सावरकर ने। 1888 में इलाहाबाद के कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? जॉर्ज यूले। भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है, यह कथन किसका था? मोहम्मद अली जिन्ना का। कम्युनल ट्रायंगल नामक पुस्तक की रचना अच्युत पटवर्धन के साथ किसने की थी? डॉक्टर अशोक मेहता ने। केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में किसके साथ भगत सिंह ने बम गिराया था? बटुकेश्वर दत्त के। प्रसिद्ध क्रांतिकारी जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद को जर्मन साम्राज्यवाद से बेहतर समझता था, लाला हरदयाल। रेशमी पत्र षड्यंत्र का प्रमुख केंद्र कौन सा था? अफगानिस्तान। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर। आपको यहाँ बता दूं, एक बार SSC में क्वेश्चन आया हुआ था ए रानी लक्ष्मीबाई, तो आप समझ सकते हैं कि देखिए रानी लक्ष्मीबाई की समाधि आपकी ग्वालियर में है और आपकी इनका जन्म बनारस में हुआ था। और कई लोग क्या करते हैं कि अगर रानी लक्ष्मीबाई के बारे में कुछ पूछा जाता है तो वो झांसी लगा देते हैं। तो आप लोगों को बड़े इसमें याद रखना होगा, ठीक है। आप लोग जाएंगे तो ग्वालियर के किले में आप लोगों को वो तस्वीर भी देखने को मिलेगी जहां से उनने अपना, उन्होंने अपना घोड़ा गिराया था, ठीक है। नंद कुमार के मुकदमे का संबंध वारेन हेस्टिंग्स से था। दक्षिण भारत में ब्रह्मा समाज की स्थापना किसने की थी? श्रीधरलू नायडू ने। भारत में प्रथम छापाखाना किसके द्वारा स्थापित किया गया था? पुर्तगालियों द्वारा। भारतीयों द्वारा साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया गया था? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इसमें आयोग में कोई भारतीय सदस्य नहीं था।
कर्नल वाइली की हत्या के आरोप में किसको मृत्युदंड दिया गया था? मदनलाल धींगरा को। यंग बंगाल आंदोलन के प्रणेता कौन थे? हेनरी विवियन डेरोजियो। उन्नीस सौ उनतीस में केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने वाले भगत सिंह के साथ कौन थे? बटुकेश्वर दत्त। जिन्ना द्वारा सीधी कार्रवाई किया जाना कब निश्चित किया गया था? 16 अगस्त 1946 को। वंदे मातरम के पंक्ति के संपादक कौन थे? अरविंद घोष। जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सी समिति नियुक्त की गई थी? हंटर समिति। महात्मा गांधी ने डांडी यात्रा कब से आरंभ की थी? 12 मार्च 1930 को। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को सैनिक विद्रोह के स्थान पर एक राष्ट्रीय विद्रोह के रूप में चित्रित करने वाला अंग्रेज सांसद और राजनीतिज्ञ कौन था? डिजरैली। यंग बंगाल के संस्थापक हेनरी विवियन डेरो, डेरोजियो। हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी। कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी। कूका आंदोलन कहाँ हुआ था? पंजाब में। क्रांतिकारी युगांतर दल के नेता जतेंद्र नाथ मुख-, मुखर्जी। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन फैजाबाद में। राष्ट्रीयता एक धर्म है जो ईश्वर से प्राप्त होता है, यह कथन किसका था? अरविंद घोष का। प्रथम स्वाधीनता संग्राम अठारह सौ सत्तावन के पूर्व किस वर्ष अंग्रेज अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे आर्थिक शोषण के विरुद्ध बिहार की संथाल जाति ने विद्रोह किया था? ये अठारह सौ पचपन छप्पन की बात है। ब्रिटिश नीतियों के विरुद्ध सर्वप्रथम विद्रोह करने वाला प्रथम जनजाति समूह कौन सा था? खस्सी। भारतीय ट्रेड यूनियन एक्ट कब पारित हुआ था? 1926। Indian National Trade Union Congress की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ सैंतालीस। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद पंजाब में फैली अशांति की जांच के लिए कांग्रेस द्वारा नियुक्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू। जो पंजाब में अशांति फैली थी उसकी बात की जा रही है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। क्या है, क्वेश्चंस आते रहते हैं। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध अपना सर्वप्रथम असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया था? रॉलेट एक्ट, जिसे आप लोग काला कानून भी कहते हैं। राजनीति स्वतंत्र, राजनीतिक स्वतंत्रता राष्ट्र की प्राणवायु है, यह कथन किसका था? तो याद रखिए अरविंद घोष का। 1906 में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? विनायक दामोदर सावरकर ने। विनायक दामोदर सावरकर ने। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड चेम्सफोर्ड। ठीक है, भारत छोड़ो का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया था? 8 अगस्त 1942 को बंबई में। कहाँ? बंबई में। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में यह किसका कथन था कि क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए किया गया एक षड्यंत्र है? जेम्स आउट्रम का। प्रार्थना समाज का गठन किसके ने किया था? आत्माराम पांडुरंग ने। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन 1934 में। भगत सिंह भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को। याद रखिए तीनों नामों को याद रखिए, क्योंकि पूछ लेता है कि भगत सिंह और राजगुरु और तीसरा व्यक्ति कौन था जिन्हें एक साथ फांसी दी गई थी, तो याद रखिए भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, 23 मार्च 1931 को। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी का गठन कब किया गया था? 9 से 10 सितंबर 1928 को। जातीय दुर्भावना के विरुद्ध आत्मसम्मान आंदोलन सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ किया? ट्रावनकोर में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद बहादुर शाह जाफर द्वितीय का, बहादुर शाह द्वितीय का क्या किया गया था? उसे रंगून निर्वासित यानी कि रंगून भेज दिया गया था। ब्रिटिश सरकार ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कौन सी कमीशन नियुक्त किया था? Hunter commission. यंग बंगाल आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? हेनरी विवियन डेरिजियो ने। महान स्वतंत्रता सेनानी रानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ हुई थी? ग्वालियर में। ब्रिटिश सेना ने सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला सैनिक विद्रोह कहाँ हुआ था? वेल्लोर में 1806 में। लॉर्ड डलहौजी का वह कौन सा एकमात्र प्रशासकीय कदम था जिसका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विस्फोट में सर्वाधिक योगदान रहा? विपगत के सिद्धांत का अंधाधुंध क्रियान्वयन। दिल्ली में सम्राट बहादुर शाह द्वितीय की सेना का सेनानायक कौन था? जनरल वक्त खान बख्त खान। ब्रिटिश शासन थोपने के विरुद्ध भारत के किस भाग में ओखा मंडल के वगैरों ने विद्रोह किया था? सौराष्ट्र के। सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में किस संस्था को स्थापित करने का श्रेय अर्जित किया? बंगाली की एशियाटिक सोसाइटी। मदन लाल ढींगरा ने लंदन में किस अंग्रेज अधिकारी की हत्या की थी? कर्जन वाली वाइली की। भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली। किस आंदोलन के साथ महात्मा गांधी ने भारतीय राजनीति में प्रवेश किया था? चंपारण। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अभिनव भारत क्या था? ओ गुप्त उग्रवादी संगठन। 1908 में किस स्वतंत्रता सेनानी को अलीपुर सेंट्रल जेल में फांसी दी गई थी? खुदीराम बोस को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 में कांग्रेस ने स्वराज को भारत के लोगों का लक्ष्य अंगीकार किया। इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी। बाल गंगाधर तिलक को भारतीय असंतोष का जनक किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल ने। कम्युनल अवार्ड का निर्णय देते समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? रैमजे मैकडोनाल्ड। और अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता के स्वतंत्रता सेनानी नाना साहब कौन थे? पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मुगल सम्राट बहादुर शाह की सेनाओं का नेतृत्व किसने किया था? बख्त खान ने। भारत ने ब्रिटेन को होने वाली संपदा की निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादन सबसे पहले किसने किया था? दादा भाई नौरोजी। बाल गंगाधर तिलक पर अठारह सौ सत्तानवे में किस आधार पर मुकदमा चलाया गया था? राजद्रोह। तेरह अप्रैल 1919 को भारत में कौन सी सर्वाधिक त्रासदी घटना घटी थी? जलियांवाला बाग हत्याकांड। निहत्थे लोगों पर भीड़ पर गोली चलाई गई थी। 1906 में लंदन में अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? विनायक दामो, दामोदर सावरकर। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत का वायसराय कौन था? चेम्सफोर्ड। गांधी जी ने दांडी यात्रा क्यों की थी? नमक कर के विरोध में। लॉर्ड वेलिंगटन ने किसके लिए कहा था कि ईमानदार किंतु बोल्शेविक अंत अधिक खतरनाक है? महात्मा गांधी। पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाला वाले प्रथम भारतीय कौन थे? बाल गंगाधर तिलक। आजकल के पत्रकारों का क्या हाल है आप लोग देखिए। भारतीय छोड़े भारत छोड़ो आंदोलन के पूर्व ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी सहित कांग्रेस नेताओं को बंबई में गिरफ्तार करने की योजना किस किस आधार पर बनाई थी? ऑपरेशन जियो जीरो आवर के ऑपरेशन के तहत इनकी गिरफ्तारी की गई थी। जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित किया उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? मौलाना अबुल कलाम आजाद। मैं अंग्रेजों के प्रति राजभक्त हूँ क्योंकि मैं स्वशासन को प्यार करता हूँ, यह प्रसिद्ध कथन क्या था? किसका था? बिपिन चंद्र पाल। भगत सिंह की मुखबिरी करने के कारण फणीश घोष की हत्या किसने की थी? बैकुंठ शुक्ल ने। यानी कि अपने यहाँ ही गद्दार थे और अपन समझ रहे हैं। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में आतंकवादी गतिविधियों की प्रारंभिक घटना कौन सी है? चापा चापेकर बंधुओं द्वारा पहले कमिश्नर टेंड की हत्या। अभी भी आप देखिए कोई देश में बड़ी घटना होती है उसमें हमारे ही गद्दार छुपे रहते हैं। अंजुमन ए मुहिब्बाने वतन के संगठन की स्थापना सरदार अजीत सिंह ने। कांग्रेस के किस अधिवेशन में मुद्रा नीति में सुधार की मांग की गई थी? इलाहाबाद अठारह सौ बानवे वाले में। नमक आंदोलन के संबंध में घर शान आंदोलन का आंखों दिशा हाल किस अमेरिकी पत्रकार ने दिया था? बेब मिलर ने। नमक आंदोलन के बारे में कह रहा है। हैदर अली ने किस स्थान पर अपना शस्त्रागार स्थापित किया था? डिंडीगुल। उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विषय में यह कथन किसका है कि क्रांति मुस्लिम साम्राज्य की स्थापना के लिए एक षड्यंत्र है? जेम्स आउट्रम का। देखिए उन्नीस सौ सत्तावन हो गया, अठारह लिख लीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अनुरोध पर उन्नीस सौ अड़तीस में एक राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया गया था। उसके माध्यम से माध्यम कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। वह प्रसिद्ध क्रांतिकारी कौन था जो ब्रिटिश साम्राज्य को जर्मन साम्राज्य से बेहतर समझता था? लाला हरदयाल। राजा महेंद्र प्रताप सिंह द्वारा गठित अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री बरकतुल्ला। साइमन कमीशन की स्थापना किस क्षेत्र में सुधार हेतु की गई थी? संवैधानिक एवं प्रशासनिक क्षेत्र में। स्वतंत्रता आंदोलन के काल में जमींदारों के विरोध में मोपला आंदोलन किस राज्य में हुआ था? केरल में। लोकमान्य तिलक की चित्ता भस्म को सिर पर चढ़ाते हुए किसने प्रतिज्ञा की थी कि प्राण देकर भी लोकमान्य के स्वराज के मंत्र को पूरा करूंगा? तो महात्मा गांधी ने। केसर ए हिंद की उपाधि किसे मिली थी? महात्मा गांधी को। स्वराज दल के जन्मदाता देशबंधु चितरंजन दास की डेथ मृत्यु कब हुई थी? जून 1925 में। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेसी मंत्रिमंडल मंडलों ने किस प्रमुख कारण से त्याग पत्र दिया था? विश्व युद्ध में बगैर भारतीयों से पूछकर भारत को शामिल करने के कारण, यानी कि भारतीयों से सलाह भी नहीं ली गई थी और घोषणा कर दी थी कि भारत भी इसमें शामिल हो गया। किस नेता को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लिया गया है।
मन्मथनाथ गुप्त को किस कांड में सम्मिलित होने के लिए 10 वर्ष की सजा हुई थी? अल्पायु होने के कारण फांसी की सजा नहीं हुई थी, काकोरी रेल डकैती के कारण। आप सोचिए, अल्पायु का मतलब समझ रहे, छोटी सी उम्र में कारनामे इतने। बिहार के महान स्वतंत्रता सेनानी कुंवर सिंह किस रियासत से संबंधित थे? जगदीशपुर रियासत से। सुरमा घाटी का किसान आंदोलन किस प्रदेश से संबंधित था? असम से। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय कांग्रेस के अध्यक्ष आचार्य जेबी कृपलानी। चौरी चौरा कांड के कारण कौन सा सत्याग्रह एकाएक रोका गया था? असहयोग आंदोलन। 1890 में कलकत्ता विश्वविद्यालय की पहली ग्रेजुएट महिला ने कांग्रेस अधिवेशन को, को संबोधित किया था, कादम्बरी गांगुली। 17 अक्टूबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह का सत्याग्रह का उद्घाटन किसने किया था? आचार्य विनोबा भावे। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में नारों में करो या मरो बड़ा ही सशक्त नारा था, इस किसने दिया था? महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। वर्ष 1908 में मुस्लिम लीग का स्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? आगा खां को। चटगांव शस्त्रागार पर आक्रमण के क्रांतिकारी अभियान का नेतृत्व किसने किया था? सूरसेन ने। दादा भाई नौरोजी ने अपने किस लेख में धन के बहिर्गमन का सिद्धांत प्रतिपादित किया था? इंग्लैंड डेट टू इंडिया नामक लेख में। किसान आंदोलन को संगठित करने की दिशा में बहुमूल्य योगदान के लिए किसे किसान प्राण की उपाधि से सम्मानित किया गया था? स्वामी सहजानंद सरस्वती। रोलेट एक्ट के विरुद्ध में विरुद्ध किसने सत्याग्रह सभा गठित की और जिसके सदस्यों को रोलेट एक्ट की अवहेलना करने की प्रतिज्ञा लेनी पड़ी? महात्मा गांधी ने। बाल गंगाधर तिलक ने किसे भारत का हीरा कहा? गोपाल कृष्ण गोखले को। सविनय अवज्ञा आंदोलन को अंतिम रूप से कब वापस लिया गया? 7 अप्रैल 1934 को। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच 1916 में लखनऊ समझौता हुआ। इस दोनों दलों के समय अध्यक्ष क्रमशः कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार कांग्रेस के और मोहम्मद अली जिन्ना आपके मुस्लिम लीग के। एटली मंत्रिमंडल द्वारा 1906 में नियुक्त कैबिनेट मिशन का अध्यक्ष कौन था? Pethick Lawrence. भारतीय नारी घरेलू और राष्ट्रीय स्वाधीनता के लिए एक साथ लड़ रही, यह कथन किसका था? आईजी पुलिस डॉड की दिसंबर 1930 की टिप्पणी थी। बंबई की त्रिमूर्ति में शामिल थे फिरोज शाह मेहता थे, केटी तेलंग थे और दादा भाई नौरोजी। किसने कहा था कि मैंने ब्रिटिश साम्राज्य का विघटन करने के लिए प्रधानमंत्री पर ग्रहण नहीं किया? तो विंस्टन चर्चिल ने। 1915 में सत्याग्रह सभा की स्थापना किसने की थी? महात्मा गांधी। कांग्रेस के प्रथम विभाजन कब और किस अधिवेशन में हुआ था? 1907 में सूरत अधिवेशन में। किन किन के बीच? उग्रवादी और नरमवादियों के बीच। यह कथन किसका था कि मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की और हिंदू उनसे भी बड़े मूर्ख थे जो उन्होंने इस मांग को ठुकरा दिया? मौलाना अबुल कलाम आजाद। आचार्य जेबी कृपलानी के कांग्रेस अध्यक्ष होने के समय में कौन सी सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना घटी? भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई।
Poverty and un British rule in India नामक पुस्तक के प्रसिद्ध लेखक आधार क्या था? तो भारत से धन निकासी का सिद्धांत है। 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य भारत सरकार और देशी रियासतों के बीच संबंधों की व्याख्या और स्पष्टीकरण। स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म सम्मेलन कब संबोधित किया था? ये अठारह सौ तिरानवे की बात है, शिकागो में। कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया था? बेलगांव अधिवेशन 1924 का। और याद रखिए एक बात और, गांधी जी ने एक बार मात्र एक बार अध्यक्ष रहे कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन में 1924 वाले में। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है आपके। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की निशंस निशंसतापूर्वक कुचलने वाले ब्रिटिश अधिकारियों में जनरल नील को सर्वाधिक क्रूर माना जाता है। इसका कार्यक्षेत्र कहाँ था? इलाहाबाद। कांग्रेस के गरम दल के नेता लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। और कांग्रेस के नरम दल से कब अलग हुआ था ये? 1907 की बात है। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 से आरंभ हुआ। इसकी शुरुआत सर्वप्रथम किस स्थान से हुई थी? पवनार से। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का पहला शहीद किसे माना जाता है? मंगल पांडे को। अठारह सौ सत्तावन में दिल्ली पर दोबारा कब्जा करने के बाद अंग्रेजों ने किस दरवाजे को विक्टोरिया गेट का नाम दिया था? लाहौर गेट को। किस वायसराय ने उन्नीस सौ उनतीस में एडविन लुटियंस को वाइस रीगल लॉज में मुगल गार्डन बनाने के लिए नियुक्त किया था? तो याद रखिए लॉर्ड इरविन था ये। महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था? तो ये अहमदाबाद आंदोलन था। कब का? 1918 का। गांधी जी बनाम लेनिन पुस्तक के लेखक कौन लिखी? एस ए डांगे ने। किस गवर्नर जनरल ने अपने आप को बंगाल का शेर कहा था? लॉर्ड वेलेजली ने। कांग्रेस अपने पतन की कगार पर और भारत में रहते हुए मेरी एक मेहनती आकांक्षा है कि इसकी शांतिपूर्वक ढंग से समाप्त हो जाने में हाथ बटाने की। यह कथन किसने कहा था? लॉर्ड कर्जन ने कहा था। लाला हरदयाल किस पार्टी के नेता थे? गदर पार्टी के। 1927 में साइमन कमीशन के बहिष्कार का प्रमुख कारण क्या था? क्योंकि इसमें, इस कमीशन में भारत का कोई भी सदस्य शामिल नहीं था। 1908 में बंबई में पहली बार राजनीतिक हड़ताल हुई जिसकी प्रशंसा लेनिन ने की थी। यह हड़ताल किस कारण हुई थी? बाल गंगाधर तिलक को बंदी बनाए जाने के कारण। किसने कहा था भारत एक राष्ट्र नहीं दो राष्ट्र है? तो ये मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था। अंग्रेजों द्वारा किसी प्रांत के गवर्नर बनाए जाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्र प्रसाद सिंघा। स्वामी विवेकानंद ने शेरनी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने लोकमाता और अरविंद घोष ने अग्निशिखा किसे कहा था? मार्गरेट नोबल को, सिस्टर निवेदिता को, सिस्टर निवेदिता को, ठीक है। बंगाल विभाजन कब समाप्त किया गया था? उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो 1911 की बात है, लॉर्ड हार्डिंग के। मूल अधिकार और आर्थिक कार्यक्रम नाम नाम दस्तावेज कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वीकार किया गया था? कांग्रेस का जो अधि, का, कराची अधिवेशन हुआ था 1931 की बात है। भारत की यात्रा पर आने वाले प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन थे? जॉर्ज पंचम। विभाजन करो और जाओ का नारा सर्वप्रथम किस संगठन ने दिया था, कब दिया था? मुस्लिम लीग ने, कराची अधिवेशन 1942 में।
किस वायसराय का संबंध ब्रेकडाउन प्लान से था? लॉर्ड वेवेल का। सर्वप्रथम किस प्रस्ताव योजना मिशन में भारतीयों के लिए अपने संविधान की बात की गई थी? अगस्त प्रस्ताव में। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन 17 अक्टूबर 1940 को प्रारंभ हुआ था। कहाँ से प्रारंभ हुआ था? पवनार से। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में अमेरिका के नगर फ्रांसिस्को में, सैन फ्रांसिस्को में हुई थी। इसके प्रथम अध्यक्ष सोहन सिंह भाकना थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 की घटना है। इसके विरोध में किस भारतीय ने गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद से त्याग पत्र दिया था? तो ये थे शंकर नायर। किस घटना के पश्चात महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकारों को शैतानी लोग कहा था? तो याद रखिए, रॉलेट एक्ट पास होने के बाद, काले कानून के पास होने के बाद। किस विधेयक को भारतीय गुलामी नंबर एक कहकर पुकारा गया? सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक को। 11 अगस्त 1942 को घटना पटना सचिवालय कांड, कितने लोग घटनास्थल पर ही शहीद हुए थे? ग्यारह। जलियांवाला बाग कांड के समय यानी कि 13 अप्रैल 1919 के समय जनता वहां किस कारण से एकत्रित हुई थी उस बाग में? लोकप्रिय नेता सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के विरोध में। भारत भारत विभाजन के समय विभाजन काउंसिल के अध्यक्ष कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम किसने पारित किया था? ब्रिटिश संसद ने। भारतीयों को उन्नीस सौ सैंतालीस में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना किस नाम से जानी जाती है? माउंटबेटन योजना। कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा गाया गया था? एक कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में, अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सयानी। देखिए इसके वंदे मातरम की रचयिता जो थे ये बंकिम चंद्र चटर्जी थे, ठीक है, इसे भी याद रखिए, क्वेश्चन भी कई बार पूछ लिया है। शिमला का सन्यासी नाम से कौन विख्यात थे? ए ओ ह्यूम। हजारीबाग के जेल से भागने के बाद 9 नवंबर 1942 को जयप्रकाश नारायण ने अपना अड्डा कहाँ बनाया था? नेपाल में। अभिनव भारत क्या था? एक गुप्तकालीन क्रांतिकारी संगठन। किस एक आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को सर्वप्रथम सत्याग्रह के रूप में प्रयोग किया था? अहमदाबाद आंदोलन, कई बार बता चुका हूं। तो राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान कुख्यात सेलुलर जेल कहां पर स्थित थी? अंडमान में। अजीमुल्ला किसका मुख्य सलाहकार थे? नाना साहब के। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित संग्राम की संज्ञा कितने दी थी? बी डी सावरकर ने। नाना साहब की सेना के सेनापति जो बाद में पकड़े गए और अंग्रेजों अंग्रेजों ने उन्हें फांसी पर लटका दिया था, कौन थे? तात्या टोपे। चपाती और लाल गुलाब का संबंध किससे था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, यानी कि रोटी और लाल गुलाब का। अलीपुर बम कांड में अरविंद घोष का बचाव करने वाले प्रमुख कौन थे? चितरंजन दास। खेड़ा के किसानों का असंतोष किसके विरुद्ध था? सरकार के विरुद्ध। लाल कुर्ती आंदोलन किसके नेतृत्व में चलाया गया था? खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने अंततः किस समय तक भारत से वापस चले जाने की ब्रिटिश सरकार के निर्णय की घोषणा की थी? जून 1948। लेकिन कुछ परिस्थिति ऐसी बनी कि आपने देखा है कि आपका 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही वो चल पड़े। चिटगांव शस्त्रागार पर हमला करने वाले क्रांतिकारी दल का नेता कौन था? सूरसेन।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव कहाँ अंगीकृत किया था? बंबई में। सम्राट पंचम जॉर्ज के भारत के आगमन के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड हार्डिंग। किस एक्ट के अंतर्गत प्रांतीय स्वायत्तता के सिद्धांत लागू हुआ था? भारत सरकार एक्ट 1935। व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? 1940 में। भगत सिंह ने पुलिस कमिश्नर सांडर्स की हत्या क्यों की थी? सांडर्स ने उन उस शांतिपूर्वक प्रदर्शन पर लाठीचार्ज करवाया था जिसमें लाला लाजपत राय घायल हुए थे और उनकी अंततः डेथ हो गई थी, इसका बदला लेने के लिए। भारत भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद किसने यह सुझाव दिया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए? महात्मा गांधी ने कहा था। सेंट्रल असेंबली में बम फेंकने के आरोप में भगत सिंह को क्या सजा मिली थी? आजीवन निर्वासन की सजा। भगत सिंह को फांसी की सजा किस आरोप के अंतर्गत मिली थी? पुलिस अधिकार अधिकारी सांडर्स की हत्या के आरोप में। यदि भगवान अस्पृश्यता को सहन करता है तो मैं उसे भगवान नहीं मानूंगा, यह शब्द किसका था? बाल गंगाधर तिलक साहब का। किस क्रांतिकारी ने कैदियों के लिए अच्छी सुविधाओं की मांग करते हुए चौसठ दिनों का उपवास कर दम तोड़ा था? तो जतिन दास ने। पूना के अंग्रेज अधिकारी रेंड की हत्या के जिम्मेदार कौन थे? चा, चापेकर बंधु। इंडिया हाउस की स्थापना श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी। सूरसेन किस संगठन से जुड़े थे? इंडियन रिपब्लिकन आर्मी से। आजाद हिंद फौज के किन किन नेताओं पर लाल किले में मुकदमा चलाया गया था? तो इसमें शामिल थे शहनवाज शहनवाज खां, गुरदयाल सिंह ढिल्ली और प्रेम सहगल। इन तीन नाम को याद रखिए, कई बार क्वेश्चन आ चुका है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया में किसने समानांतर सरकार बनाई थी? चित्तू पांडे ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के किस नेता को का नाम डोंडू प्रांत था? नाना साहब का। बहादुर शाह द्वितीय को किसने गिरफ्तार किया था? हडसन ने। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किस इतिहासकार ने कहा था? बी डी सावरकर। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज और वेदांत कॉलेज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय। किस मुस्लिम समाज सुधारक को अंग्रेजों ने नाइटहुड की उपाधि दी थी? तो सर सैयद अहमद खान को। भारतीय साम्यवादी पार्टी की स्थापना ताशकंद में। बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन वायसराय के समय हुआ था, लेकिन विभाजन किस काल में रद्द हुआ था? किसके काल में? लॉर्ड हार्डिंग के। गांधी जी ने सहयोग असहयोग आंदोलन वापस क्यों लिया था? चोरी चोरा की जो चोरी चोरा चोरा चोरी की जो भी हिंसक घटना हुई थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने गुजरात के किस आंदोलन में प्रथम बार सक्रिय भूमिका निभाई थी? खेड़ा सत्याग्रह में। लोगों ने लोगों में राष्ट्र प्रेम की भावना जगाने के लिए शिवाजी और गणपति महोत्सव आयोजन किसके द्वारा किया गया था? बाल गंगाधर तिलक। स्वदेशी आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? बंगाल विभाजन के विरुद्ध छेड़े गए आंदोलन के समय। ब्रिटिश सरकार ने किस योजना के द्वारा भारत छोड़ने और भारत के विभाजन की बात की थी? माउंटबेटन योजना। भारत एक खोज खोज नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? पंडित जवाहरलाल नेहरू। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का मुख्य प्रावधान द्वैध शासन प्रणाली लागू करना। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया था? ईश्वरचंद्र विद्यासागर। चंपारण सत्याग्रह कब और किसके इसका मुख्य कारण क्या था? 1917 तीन कठिया प्रणाली। संथाल, ये चंपारण बिहार में पड़ता है। संताल संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? सिद्धू और कानू ने। लाला लाजपत राय किस प्रकार की शिक्षा पर जोर देते थे? तकनीकी और औद्योगिक शिक्षा पर।
बिहार में असहयोग और चंपारण आंदोलन सत्याग्रह में कौन नेता सक्रिय भूमिका उभर कर आया था, आए थे? राजेंद्र प्रसाद, जो आगे चल के आपके राष्ट्रपति बनते हैं। अठारह सौ चौवन का जो वुड डिस्पैच था, ये किस विषय से संबंधित था? एजुकेशन यानी कि शिक्षा। किस अंग्रेज गवर्नर जनरल ने भारतीय स्मारकों के संरक्षण में रुचि दिखाई? लॉर्ड कर्जन। 1916 का लखनऊ समझौता किन किन के बीच हुआ था? अखिल भारतीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के। 1840 ईस्वी के दशक में कूका आंदोलन को किसने आरंभ किया था? गुरु राम सिंह ने। खिलाफत आंदोलन कब? 1909 में, माफ करिए 1919 में। फिर 1920 से आपका असहयोग आंदोलन इसी से जुड़ गया था। चटगांव आर्म्स डकैती के को नेतृत्व प्रदान करने वाले सूरसेन किस संगठन से जुड़े थे? इंडियन रिपब्लिकन आर्मी से। अरविंद घोष ने किस समाचार पत्रिका कई वर्षों तक संपादन किया? वंदे मातरम समाचार पत्र। बेलू थम्बी थम्पी उन प्रारंभिक लोगों में से थे जिन्होंने अंग्रेजों के प्रति विद्रोह किया। वह कहाँ के दीवान थे? टेवनकोर के। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में सिंधिया ने से ग्वालियर छीन लिया था रानी लक्ष्मीबाई ने, और इसीलिए आपने देखा है कि रानी लक्ष्मीबाई को उन्होंने धोखा दिया था। असहयोग आंदोलन प्राप्ति को या एकाएक रोक देने का कारण क्या था? चौरी चौरा कांड में हिंसा का फूट जाना। गांधी जी ने करो या मरो जैसा सशक्त नारा किस आंदोलन के समय दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के समय। 1946 में जवाहरलाल नेहरू द्वारा गठित अंतरिम सरकार में सरदार वल्लभ भाई पटेल को किस विभाग का मंत्री मिला था? बनाया गया था गृह मंत्री, गृह विभाग। रावी के तट पर आयोजित कांग्रेस का अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के किस ऐतिहासिक माना जाता है? इस अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अतिवादियों के प्रभावाधीन कब से आया? 1906 के बाद। गांधी जी के नेतृत्व में सन 1942 में कौन सा आंदोलन चलाया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन। महात्मा गांधी ने कब व किस से तनाव से दुखी होकर 21 दिन तक उपवास किया था? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ कब? चौबीस में, सांप्रदायिक तनाव से दुखी होकर। स्वदेशी आंदोलन क्यों, क्यों प्रारंभ किया गया था? बंगाल विभाजन के विरोध में। दादा भाई नौरोजी द्वारा लिखित उस पुस्तक का नाम बताना है आपको जिसमें अंग्रेजों द्वारा भारत के आर्थिक शोषण के विषय में लिखा था, poverty and unwanted rule in India में। किसकी पुस्तक थी? दादा भाई नौरोजी की। अछूतों व निम्न वर्गों के लोगों को प्रांतीय केंद्रीय विधान परिषदों में स्थान सुरक्षित करने के लिए 1932 में महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच कौन सा समझौता हुआ था? पूना समझौता। कैबिनेट मिशन भारत क्यों भेजा गया था? भारत की सत्ता हस्तांतरण का मार्ग खोजने के लिए। भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री एटली थे। भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में हुआ था? लॉर्ड कैनिंग। बंगाल विभाजन वायसराय के शासनकाल में रद्द हुआ था लॉर्ड हार्डिंग के।
विलियम विवियन कर्जन वायली की हत्या किसने की थी? मदनलाल ढींगरा। आजाद हिंद फौज के किन नेताओं पर लाल किले में मुकदमा चला था? साहिबान खां, गुरुदयाल सिंह ढिल्लो और प्रेम सहगल। अगस्त 1932 में मैकडोनाल्ड अवार्ड की घोषणा के पश्चात यरवदा जेल में आमरण अनशन क्यों प्रारंभ किया था गांधी जी ने? अवार्डों में दलितों को पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था और गांधी जी का मानना था कि इससे और खाई बढ़ जाएगी और भेदभाव बढ़ जाएगा। और अंग्रेजों का इतना उद्देश्य था कि यानी कि बांट दीजिए इन्हें। लाल कुर्ती आंदोलन के नेता खान अब्दुल खान अब्दुल गफ्फार खान। धारा सरंग संगरागा नमक नमक कारखाने में प्रदर्शन के समय गांधी जी की गिरफ्तारी के पश्चात किसने आंदोलन का नेतृत्व किया? सरोजिनी नायडू। 1945 में शिमला सम्मेलन का आयोजन किस वायसराय ने किया था? लॉर्ड वेवल। आजाद हिंद फौज की महिला शाखा का क्या नाम था? रानी झांसी रेजिमेंट। और किसने कहा था कि यदि अस्पृश्यता का कलंक हमारे माथे पर लगा रहता तो स्वराज मिल ही नहीं सकती? महात्मा गांधी ने। कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया था? बेलगांव अधिवेशन। और एकमात्र मतलब एक बार ही गांधी जी ने कांग्रेस का अधिवेशन का अध्यक्ष बने थे, ये था बेलगांव अधिवेशन 1924। तो देखिए ये थे कुछ आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। और इस इस क्लास में आपने देखा होगा कि अधिकतर क्वेश्चंस आपके आधुनिक भारत से ही देखे गए हैं। और आधुनिक भारत से छोड़िए, आप लोगों ने वही क्वेश्चंस देखे होंगे जो या तो पुरानी आपकी जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें पूछे जा चुके हैं या पूछे जाने की पूरी संभावना है। और मैं बार-बार आप लोगों से बोल रहा हूँ कि आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उसके कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा लिया करिएगा। वैसे तो मुझे लगता है कि तैयारी शुरू करते समय ही आपके पास सिलेबस, पुराने क्वेश्चंस पेपर, पैटर्न, इस तरह की एक सामान्य जानकारी तो होनी चाहिए। किताब हो, फिर सामान्य नोट्स हो, जो भी हो। आजकल तो आपके पास स्मार्टफोन है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। तो पढ़ते रहिए, एक नए सब्जेक्ट के साथ हम लोग मिलते हैं आगे। और जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस होंगे, जो परीक्षा में आने की संभावित, मतलब आप सोचिए आने की पूरी संभावना हो, उन्हीं क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे आने वाले समय में।